Very very good morning to all of you. नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का sumit sir academy YouTube channel पर। तो उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, अच्छी तरीके से अपने आने वाले एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे होंगे। तो इस सेशन में ना हम complete profit and loss cover करने वाले हैं, राइट। कंप्लीट क्लास अपने आप में एक टीचर के लिए चैलेंज होता है पढ़ाना। क्यों? क्योंकि जब आप यूट्यूब पर कोई चीज़ पढ़ा रहे हो ना, तो उसमें होता क्या है कि अलग-अलग तरह के स्टूडेंट्स होते हैं। कुछ लोगों के बेसिक्स क्लियर होते हैं, उनको सिर्फ प्रैक्टिस करनी होती है। कुछ लोग बिल्कुल जीरो से शुरू करने वाले होते हैं कि सर हमें कुछ भी नहीं आता है ना, हमें बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, पर ये चैलेंज मैं एक्सेप्ट करता हूँ और कंप्लीट प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ पर मैं आपको पढ़ाऊंगा और हर तरह के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर जो है चैप्टर जो है कवर किया जाएगा, स्टार्टिंग फ्रॉम बेसिक्स। तो बेसिक्स कुछ इस तरीके से कवर करेंगे, बहुत ज़्यादा समय ना लगे आपको। जो लोग पहले से बेसिक पढ़ चुके हैं उनको भी बहुत ज़्यादा बोरियत ना हो, बोरिंग ना हो उनके लिए, है ना। तो कुछ इस तरीके से कॉन्साइज एंड क्रिस्प वे में हम जो है यहाँ पर बेसिक्स कवर करेंगे। देन उसके बाद Questions करेंगे, इसमें सारी चीज़ें कवर की जाएंगी। Dishonest Shopkeeper का कॉन्सेप्ट भी इसमें कवर किया जाएगा कंप्लीट, ठीक है। चलिए, तो सभी लोग तैयार हैं आज के सेशन के लिए? एक बार जितने भी लोग हैं वाई टाइप करें कमेंट बॉक्स में, yes sir we are ready with pen and paper. Pen and paper की रिक्वायरमेंट है और कुछ नहीं है। और जितने भी लोग इस सेशन को देख रहे हैं, इस सेशन को वो शेयर कर दें तो थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। तो शुड वी स्टार्ट नाउ? काफ़ी लंबे समय बाद इस चैनल पर क्लास हो रही है, है ना। एक मरा हुआ चैनल उसको वापस से जिंदा करने की कोशिश हम कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से क्लास नहीं हुई है। तो जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आप अगर उनको शेयर कर दोगे तो उनको ही पता लग जाएगा कि हाँ क्लास स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। चलिए चलो, so let's start with the basics first. देखो, किसी भी शॉपकीपर के पॉइंट ऑफ व्यू से जब आप बात करते हो तो सबसे पहले शॉपकीपर क्या करता है, बिल्कुल प्रैक्टिकली इस चीज को सोचो। देखो, आ, सबसे पहली चीज कि प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ने के लिए आपको रेशियो के थोड़े बेसिक्स आने चाहिए और परसेंटेज के बेसिक्स आने चाहिए, तो आप इसको समझ सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे पहले कोई शॉपकीपर क्या करता है, या तो वो किसी आर्टिकल को जो है मैन्युफैक्चर करेगा, है ना, या फिर कहीं से होलसेलर से परचेज करेगा, है ना। दोनों ही केसेस में उसको कुछ ना कुछ कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी, ये बात एकदम पक्की है। यस, दोनों ही केसेस में उसको कुछ ना कुछ कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी, यस और नो।
तो वो होता है उसका कॉस्ट प्राइस, राइट। दोनों ही केसेस में उसको कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी, जितने प्राइस में उसने खरीदा that is called CP, cost price, ठीक है। फिर अब वो कोई समाज सेवा करने के लिए तो खरीद नहीं रहा है, है ना, कि खरीद लिया और चलो जाके बेच देता हूँ इतनी प्राइस में, है ना, इतने ही प्राइस में बेचना होता है तो इतना एफर्ट क्यों लगाएगा वो, कुछ बढ़ाकर बेचेगा। तो वो उस पर कुछ ना कुछ एमआरपी लगाता है, मतलब इस प्राइस को कुछ बढ़ाता है कुछ परसेंट से, और बढ़ाकर जो प्राइस लगाता है दैट इज मार्क प्राइस, है ना, that is called mark price. Yes, Aanchal कह रही हैं सर आपके मैराथन सेशन बहुत हेल्पफुल होते हैं, please take more sessions on arithmetic. बिल्कुल, उम्मीद करता हूँ ये सेशन भी एक अपने आप में ऐतिहासिक सेशन हो, है ना, और इस क्लास के बाद कभी भी आपको जीवन में प्रॉफिट एंड लॉस में कोई समस्या ना आए, है ना। अब कस्टमर आता है, है ना, स्पेशली जब महिलाएं आती हैं तो वो डिस्काउंट का जो है उनका एक टेंडेंसी होती है ना डिस्काउंट मांगने की कि डिस्काउंट दो भैया, मजा नहीं आ रहा है इसमें, और थोड़ा सा और कम कर लो, है ना, थोड़ा सा भले दस रुपये कम कर लो लेकिन डिस्काउंट होना चाहिए। तो शॉपकीपर क्या करता है, इसमें कुछ प्राइस कम कर देता है और इतने प्राइस में से बेच देता है। तो जितने प्राइस में वो बेचता है उसको बोलते हैं हम selling price, right. Yes, this is called selling price. तो भाई आप ये बात समझिएगा कि कॉस्ट प्राइस से मार्क प्राइस तक जितना उसने बढ़ाया that is called markup percent. Let suppose उसने एम परसेंट बढ़ाया तो this is called markup, ठीक। फिर जब डिस्काउंट दिया तो that is called discount only, तो डी परसेंट का उसने डिस्काउंट दिया, ठीक है, डी परसेंट का उसने क्या दिया, डिस्काउंट दिया। अब बेसिकली होता क्या है, अब सीपी और एसपी के बीच में जो रिलेशन है वो होगा प्रॉफिट या लॉस। अगर selling price, selling price cost price से बड़ा है, ठीक है, सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से बड़ा है, मतलब आपने कम में खरीदा और ज्यादा में बेचा, कम में खरीदा और ज्यादा में बेचा, इसका मतलब आपको क्या होगा, प्रॉफिट होगा। इसका मतलब आपको क्या होगा, प्रॉफिट। और प्रॉफिट कितना होगा, जो इन दोनों का डिफरेंस है, एसपी माइनस सीपी, है ना, एसपी माइनस सीपी। अगर कॉस्ट प्राइस बड़ा है और सेलिंग प्राइस छोटा है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपने ज्यादा में खरीदी कोई चीज और कम में बेच दी, ज्यादा में खरीद के कम में बेच दी, यानी कि आपको क्या होगा, लॉस होगा उस केस में, है ना, इस केस में आपको हानि होगी, लॉस होगा। और उस लॉस की वैल्यू क्या होगी, CP minus SP, cost price minus selling price, right, yes. अच्छा, सो सीपी और एसपी के बीच का जो रिलेशन होता है वो होता है प्रॉफिट और लॉस परसेंट, डिपेंडिंग ऑन कि कौन ज्यादा है, एसपी ज्यादा है सीपी से या सीपी ज्यादा है एसपी से, right. So markup is nothing but, markup को हम कैसे डिफाइन करते हैं, Markup is nothing but difference between mark price and cost price. जो भी लोग पहली बार पढ़ रहे हैं वो नोट्स जरूर बना लें, है ना, ताकि आप कभी भूलो नहीं चीजों को। डिस्काउंट क्या होता है? डिस्काउंट होता है mark price minus selling price, this is called discount, है ना। Mark price minus selling price is nothing but discount, right. And profit और लॉस तो आपको पता ही है, SP minus CP and CP minus SP. जब हम परसेंटेज निकालते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि परसेंटेज हमेशा इनिशियल वैल्यू पर कैलकुलेट होता है। तो अगर मैं मार्कअप परसेंट की बात करूं तो इसके लिए इनिशियल वैल्यू क्या है, बेस क्या है यहां पर, सीपी। तो सीपी को बेस मानकर हम परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे। अगर मैं आपसे ये कहता हूं कि 10% का मार्कअप है, इसका मतलब वो 10% किसमें से आप निकालोगे, सीपी में से, राइट। सो मार्कअप परसेंट का मतलब होगा, जैसे हम परसेंटेज मार्कअप की बात करें तो that is markup upon CP multiplied with 100, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं परसेंटेज डिस्काउंट की बात करूंगा तो परसेंटेज डिस्काउंट क्या होगा, डिस्काउंट अपॉन, अब डिस्काउंट के लिए बेस क्या होना चाहिए, मार्क प्राइस। तो discount upon mark price multiplied with 100, this is percentage discount, right. Discount upon mark price multiplied with 100। प्रणाम भाई राही, प्रणाम गौरव, यस, ठीक है। अच्छा, जब मैं अब यहां पर एक कॉन्सेप्ट आपको समझने की जरूरत है, आप मुझे एक बात बताओ जरा, अगर मैं बोलता हूं कि भाई एक आर्टिकल पर, सभी लोग जवाब देंगे कमेंट्स में, एक आर्टिकल पर 10% का प्रॉफिट होता है, एक आर्टिकल बेचने पर 10% प्रॉफिट हो रहा है, है ना। तो मुझे आप बताइए कि दो आर्टिकल बेचने पर कितना परसेंट का प्रॉफिट होगा, दो आर्टिकल बेचने पर कितना परसेंट प्रॉफिट होगा, टेल मी। अगर एक आर्टिकल बेचने पर 10% का प्रॉफिट हो रहा है तो दो आर्टिकल बेचने पर कितना परसेंट प्रॉफिट होगा, tell me. Sir speed math की क्लास ले लीजिए, बिल्कुल लेंगे भाई, है ना। अगर आप रेगुलर बने रहेंगे तो डेफिनेटली आपकी सारी डिमांड्स पूरी की जाएंगी, है ना। और कुछ बहुत बेहतरीन भी आने वाला है, आप बस कल तक का वेट करो, कुछ बहुत शानदार अनाउंसमेंट मैं आपके लिए करने वाला हूँ। जैसे बैंकिंग एस्पिरेंट्स की एक बहुत बड़ी समस्या है वो सॉल्व होगी। हाँ जी, 10% and that is not a batch और एनीथिंग लाइक that, कुछ भी पेड नहीं है, है ना, सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट। वो अनाउंसमेंट मैं कल करने वाला हूँ। 10% ही होगा, 20% तो नहीं कह रहा कोई, कोई 20% वाला यहाँ पर हो कि कोई कह रहा हो कि भाई 20% होगा सर, नहीं, है ना। देखो एक आर्टिकल पर दस परसेंट प्रॉफिट है, तो अगर आप एक हजार आर्टिकल भी बेचोगे ना सेम टाइप के, तो भी दस परसेंट का ही प्रॉफिट होगा। ऐसा क्यों, इसको आप कैसे जस्टिफाई करेंगे? तो इसका मतलब टेन परसेंट ही प्रॉफिट होगा, ये बात तो पक्की है। अब कैसे होगा, कैसे इसको जस्टिफाई करें, देखो इस बात को आप समझिएगा। परसेंटेज प्रॉफिट की अगर मैं बात करूंगा, परसेंटेज प्रॉफिट क्या होता है? Profit as a percentage of cost price, profit upon CP multiplied with hundred, यही होता है परसेंटेज प्रॉफिट, है ना, ये बात आप मानते हैं। अच्छा, प्रॉफिट क्या होता है? SP minus CP, SP minus CP upon CP into hundred, right, ठीक है, यस। अच्छा, that is nothing but SP upon CP, SP upon CP minus one into hundred, ये कह सकते हैं हम इसको, है ना, SP upon CP minus one into hundred, इस तरीके से भी कह सकते हैं, राइट। Now what is SP upon CP, tell me. SP upon CP एक रेशियो है और कुछ नहीं है। तो अगर सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस का रेशियो एक आर्टिकल के लिए ये है, तो दो आर्टिकल के लिए आप क्या करोगे? इसका भी टू टाइम्स करोगे, इसका भी टू टाइम्स करोगे। दस आर्टिकल के लिए आप क्या करोगे? इसका टेन टाइम्स करोगे, इसका टेन टाइम्स करोगे। तो वो जो कॉमन फैक्टर है टू टू, ये कैंसिल हो जाएगा, टेन टेन कैंसिल हो जाएगा। एक हजार आर्टिकल के लिए भी आप लोगे तो एक हजार यहां मल्टीप्लाई करेंगे, एक हजार यहां मल्टीप्लाई करेंगे, कैंसिल हो जाएगा। अल्टीमेटली प्रॉफिट परसेंट की वैल्यू पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। So profit percent is independent of the number of articles, है ना। एक आर्टिकल पर जितना परसेंट, दस आर्टिकल पर भी उतना ही परसेंट। ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूं, जैसे cost price, mark price and selling price, ठीक है। तो देखिए जरा, मैंने कहा कि भाई मैंने कोई आर्टिकल सौ रुपए में खरीदा, ठीक है, इसको मैंने बीस परसेंट ऊपर मार्क किया, ठीक है, तो ये एक सौ बीस रुपए मार्क किया, है ना। फिर मैंने इसको अट्ठानवे में बेचा, है ना, यानी कि मैंने इसमें बारह रुपए का डिस्काउंट दिया है। भाई इसमें इसमें डिफरेंस कितना, सॉरी सॉरी एक सौ आठ में बेच दो, नाइनटी नहीं, एक सौ आठ में बेचा, यानी मैंने इसमें बारह रुपए का डिस्काउंट दिया, जो कि इसका कितना परसेंट है, दस परसेंट। तो डिस्काउंट की वैल्यू क्या है, टेन परसेंट। तो how much is the profit, can I say profit is eight percent, eight percent, ठीक है। अब इसी पर मैं एक छोटा सा सवाल आपसे पूछता हूं, बहुत बेसिक सी बातें कर रहे हैं अभी, है ना, सवालों पर भी अभी आएंगे हम। देखो, let suppose percentage markup, percentage markup is forty percent and percentage discount is thirty percent. So what is percentage profit? Tell me. Percentage profit या लॉस जो भी आपको कितना होगा?
वैसे मेरे ख्याल से यहाँ पर लॉस होना चाहिए, तो परसेंटेज लॉस बता दो, चलो कितना होगा लॉस, कितना परसेंट होगा, टेल मी, बताओ what is percentage loss here. Two percent, eight भी आ रहा है, टू आ रहा है। सत्यम और इंद्रजीत का आंसर यहाँ पर आ रहा है टू परसेंट, है ना। तो बेसिकली आपको करना क्या है, देखो ये स्ट्रक्चर आप हमेशा याद रखो, सीपी एमपी एसपी, है ना। इसको अलग अलग तरीके से आप कर सकते हो, है ना। कुछ लोग सौ मानकर करेंगे, कुछ फॉर्मूला लगाकर करेंगे, है ना, तो कोई बड़ी बात नहीं है। आप देखो हम ये कह रहे हैं कि यहाँ पर सीपी है, यहाँ पर लिखा मैंने एमपी और यहाँ पर लिखा मैंने एसपी, सेलिंग प्राइस, ठीक है। अब पहला बेसिक तरीका क्या है कि आपको ये पता है मार्कअप परसेंट चालीस परसेंट है, चालीस परसेंट ऊपर मार्क किया कोई भी आर्टिकल और फिर मैंने उस पर डिस्काउंट दिया तीस परसेंट का। क्या मैं ये कह सकता हूं कि यहां पर ये जो वैल्यू है, ये जो इन दोनों में रिलेशन होगा वही प्रॉफिट या लॉस की वैल्यू होगी, प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट की। वो क्या होगा, इन दोनों का नेट सक्सेसिव चेंज, राइट। चालीस और तीस का नेट सक्सेसिव चेंज आप जब निकालोगे तो वही तो नेट आएगा, है ना। तो इन दोनों का नेट सक्सेसिव हम कैसे निकालेंगे, तो सक्सेसिव के लिए आपको पता होगा, बेसिक परसेंटेज में आपने पढ़ा होगा A plus B plus A B by hundred, है ना। बट यहाँ पर यह चीज हमेशा नेगेटिव होती है, डिस्काउंट हमेशा डिक्रीज होता है तो नेगेटिव होता है, तो उसका ध्यान रखें। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं नेट लॉस जो होगा या प्रॉफिट होगा वो इससे आएगा, फोर्टी माइनस थर्टी, है ना, minus forty into thirty by hundred. Minus मैंने क्यों लगाया, because चालीस और तीस का, चालीस और माइनस तीस का जब आप प्रोडक्ट करोगे तो नेगेटिव आएगा, तो माइनस पहले ही लगा लो, है ना, डिवाइड बाई हंड्रेड। तो ये हुआ क्या, ये हुआ दस माइनस बारह यानी कि माइनस दो। तो माइनस दो आ रहा है मतलब क्या है, लॉस है, है ना, नेगेटिव आ रहा है यानी कि लॉस है। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर किसी वैल्यू पर किसी में मार्कअप परसेंट है एम परसेंट और डिस्काउंट परसेंट है डी परसेंट, तो प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, परसेंटेज जो प्रॉफिट होगा वो होगा इन दोनों का net successive change M minus D minus M into D by hundred. Although you never need a formula, है ना, फॉर्मूले की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन अगर वैल्यू आसान आपको दे रखी है जैसे बीस तीस दस इस तरीके की, तो फॉर्मूला लगा के आप करोगे तो बहुत आराम से बन जाएगा, है ना। अब कई बार क्या होता है कि वैल्यू इतनी आसान नहीं दे रखी होती, चालीस परसेंट तीस परसेंट, है ना, कई बार वैल्यूज थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड दे रखी होती हैं, पॉइंट में दे रखी होती हैं, तो हम क्या करें। तो अगर मैंने आपसे पूछा कि भाई परसेंटेज markup is 12.5% है ना, and percentage discount is suppose, uh, कुछ भी मान लेते हैं, क्या माने बताओ, 5% सपोज, ठीक है। तो how much is the percentage profit, percentage profit क्या होगा, है ना। या फिर ऐसा कर लेते हैं, इसको मान लेता हूं मैं 41.66% और इसको मान लेता हूं 12.5%। अब बताओ जरा कितना परसेंटेज प्रॉफिट होगा। स्टडी मटेरियल कह रहे हैं सर आप अपना बैच लॉन्च कर रहे हो sumit sir academy platform पर, मोस्टली मेंस ओरिएंटेड। देखो बैच वैच की बात मत करो, अभी आप पढ़ाई करो आराम से, यूट्यूब पर पढ़ो, है ना। अभी मैं कल कोई बहुत बेहतरीन अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ, तो पहले कल की मेरी बात सुन लो, उसके बाद बैच वैच की बात करेंगे अगर जरूरत होगी तो, है ना। As of now there is no need, सारी चीजें यूट्यूब पर आपको वैसे ही मिल जाएंगी। हाँ जी, तो मार्कअप परसेंट है 41.66%, डिस्काउंट परसेंट है 12.5%, what is percentage profit. अब देखो जैसे ये डेटा आया कमेंट्स की स्पीड हो गई स्लो, है ना, क्योंकि इसमें आप फंस गए, इसमें आप फॉर्मूला नहीं लगा सकते, ये प्रॉब्लम है ना। फॉर्मूला लगाओगे तो चीजें कॉम्प्लिकेटेड हो जाएंगी, कैलकुलेटिव हो जाएंगी। तो हम क्या करें, यहाँ पर रेशियो मेथड का इस्तेमाल करेंगे, है ना। पहले तो वो स्ट्रक्चर आप लिखो ताकि कोई भी गलती ना हो भाई, सीपी, एमपी एंड एसपी। जो मार्कअप परसेंट होता है that is a relation between CP and MP. तो सीपी से एमपी तक जो चेंज हुआ that is 41.66% and discount is a relation between MP and SP, so there is a decrease of 12.5%. ठीक है, so we want to calculate the net change from CP to SP to get profit percent. तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आप ये समझिए कि इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है 41.66% की। तो 41.66% की फ्रैक्शन वैल्यू जिसको याद नहीं है उसके लिए बता दूं कैसे निकालेंगे। इसको हम ऐसे ब्रेक करेंगे, 25% प्लस 16.66%। यस, 25% मींस 1/4 एंड 16.66% मींस 1/6। जब आप इनको ऐड करोगे तो कितना आता है 5/12, right, 5/12। So we can say के सबसे पहले 5/12 का इंक्रीज है, है ना। सीपी से एसपी तक मैं जा रहा हूं, ठीक है, मैं जा रहा हूं सीपी से एसपी तक, तो सीपी और एसपी का रेशियो हम यहां लिखेंगे। Initial value is CP and final value is SP. Initial value क्या है CP, final value, extreme initial is CP, extreme final is SP, we can see. और इन दोनों के बीच में ये जो ट्रांजिशंस हैं इनकी फ्रैक्शन वैल्यू हमको पता है।
तो भाई इसकी फ्रैक्शन वैल्यू क्या है, फाइव बाई ट्वेल्व, यानी कि बारह पर पांच का इंक्रीज है, है ना, क्योंकि मार्कअप परसेंट हमेशा इंक्रीज होता है, तो ट्वेल्व पर फाइव का इंक्रीज है, तो हम ये कह सकते हैं कि वैल्यू जो है ट्वेल्व से फाइव इंक्रीज होकर कितनी हो गई, सेवनटीन हो गई। Twelve, twelve plus five seventeen, initial initially it was twelve and finally it is seventeen, twelve plus five seventeen. Now twelve point five percent की जब बात करते हैं, so you know it is one by eight, यानी कि जो वैल्यू है वो आठ से एक कम होगी, यानी सात हो जाएगी, है ना, क्योंकि डिक्रीज है। तो वन बाई एट का डिक्रीज का मतलब आठ पर एक का डिक्रीज, तो वैल्यू पहले आठ थी, आठ में एक कम होकर कितनी हो गई, सात हो गई। अब नेट सक्सेसिव हम कैसे निकालते हैं, तो ये परसेंटेज का कॉन्सेप्ट है, है ना, कि हम इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं, इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं। अब इसमें कोई लेफ्ट राइट में कुछ कट तो रहा नहीं है, तो सीधे मल्टीप्लाई करेंगे, बारह इंटू आठ छियानवे और सत्रह इंटू सात एक सौ उन्नीस। So how much is the difference, twenty three, twenty three over ninety six multiplied with hundred, है ना। इसको आप सॉल्व करोगे तो लगभग ये, मैं अगर इसका पच्चीस परसेंट निकालूं यानी कि वन फोर्थ, इसका वन फोर्थ कितना होता है, चौबीस, है ना, चौबीस, तो लगभग चौबीस से एक कम है, मतलब ऑलमोस्ट it is twenty three percent हम कह सकते हैं, twenty four, twenty four percent, not twenty three, twenty four percent, लगभग ट्वेंटी फोर परसेंट के आसपास ही आएगा। ठीक है, यस, बताइए बात क्लियर है तो एक बार वाइट टाइप कर देंगे कमेंट बॉक्स में बड़े प्यार से, यस, ठीक। चलिए, तो ये चीज सभी को समझ में आई। अच्छा, मतलब ये मैं बाय डिफॉल्ट मानकर चल रहा हूं कि आप परसेंटेज में सक्सेसिव वगैरह पढ़ चुके हो, है ना, मैं उसमें नहीं जा रहा हूं क्योंकि उसमें अगर मैं जाऊंगा उस डिटेल में तो अपने आप में एक अलग से चैप्टर है परसेंटेज, है ना, सो that's why हम उस डिटेल में नहीं जा रहे हैं, ये मानकर चल रहे हैं कि आपको परसेंटेज के बेसिक्स थोड़े बहुत आते हैं, है ना। चलिए, अच्छा, अब मैं कुछ यहाँ पर एक सवाल में थोड़ा सा चेंज करते हैं और सवाल कुछ इस तरीके से पूछा गया है, सपोज कि हमें दिया गया percentage profit is suppose twenty five percent, है ना, प्रॉफिट है ये बात पहले से ही क्लियर है, लॉस नहीं है, प्रॉफिट की वैल्यू पच्चीस percent and percentage discount, discount is let suppose क्या माने इसको सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स या ट्वेंटी परसेंट मान लो, चलो ठीक है, ठीक ठीक है ना। So what is percentage markup, markup नहीं पता, मार्कअप बताओ, परसेंटेज मार्कअप क्या होगा यहां पर, टेल मी। अब मैंने यहां पर प्रॉफिट परसेंट और डिस्काउंट परसेंट दे दिया आपको, मार्कअप परसेंट बताना है आपको, बताइए क्या होगा जल्दी से। अपने अपने तरीके से सॉल्व करो, तरीका चाहे जो भी हो, आंसर कुछ ना कुछ आना चाहिए।
टेल मी। तो श्वेता ने यहां पर आंसर दिया 25, पक्का? देखो एक तो बिल्कुल बेसिक तरीका, जैसे आपको कुछ भी नहीं पता है ना, कुछ भी नहीं पता तो आपको ये तो पता है कि मैंने ये बताया था कि सबसे पहले सीपी लिखना है, फिर एमपी लिखना है और फिर एसपी लिखना है, है ना। इस तरीके से आप लिख लोगे, है ना। अब इसके बाद आप क्या करोगे, प्रॉफिट है 25% का। 25% का मतलब है कि अगर सीपी चार रुपए है, सीपी अगर चार रुपए है तो चार पर एक का फायदा है, तो पांच रुपए एसपी हो गया, है ना। 25% का मतलब वन बाई फोर होता है ना, मतलब चार रुपए पर एक का फायदा। तो अगर चार रुपए में कोई आर्टिकल खरीदा तो आपने पांच में उसको बेच दिया। अब 20% का डिस्काउंट है, है ना, 20% का डिस्काउंट है, मतलब एमपी से एसपी तक जाने में 20% का डिक्रीज है, राइट। अब आप ये वैल्यू कैसे निकालोगे, तो इसके लिए आप ये सोचो कि इन दोनों का रेशियो कितना होगा। आप ये समझिए कि इन दोनों का रेशियो क्या होगा, इन दोनों का, इन दोनों का। तो 20% का मतलब होता है वन बाई फाइव, यानी कि अगर ये वैल्यू पांच है तो ये वैल्यू क्या होगी, चार होगी, यस राइट। अब चार यूनिट की वैल्यू, चार यूनिट की वैल्यू किसके बराबर है, पांच के बराबर है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, फाइव बाई फोर। तो पांच यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, five into five by four. बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? देखो ये चार रुपए था, ये पांच रुपए था, और मुझे पता है कि यहां पर बीस परसेंट का डिक्रीज होना है। तो बीस परसेंट के डिक्रीज का मतलब है कि इन दोनों का ratio five is to four होना चाहिए। तो चार यूनिट की वैल्यू पांच के बराबर, तो एक यूनिट की वैल्यू फाइव बाई फोर के बराबर, तो पांच यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, इंटू फाइव कर दिया, तो यानी कि this is twenty five by four. ये कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव बाई फोर। अब आप सीपी और एमपी का रेशियो देखो, CP is to MP, CP is to MP, ये रेशियो क्या है, this is four and this is twenty five by four. तो जब ऐसे दिखता है तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो this ratio is as good as sixteen is to twenty five, यानी कि there is a markup of how much, nine rupees का मार्कअप है सिक्सटीन पर, so nine by sixteen into hundred, ठीक है, nine by sixteen into hundred होगा, तो it is nothing but nine hundred by sixteen, सोलह इंटू पांच अस्सी, ठीक है, fifty six point two five percent होता है वैसे, अगर किसी को नहीं पता तो डिवाइड करके निकाल सकते हो। सोलह इंटू पांच अस्सी, दस बचेगा, सोलह इंटू छह छियानवे, चार बचेगा, सोलह इंटू दो बत्तीस, fifty six point two five percent is the markup. कितना है, fifty six point two five percent.
राइट। एक तरीका तो ये है जो आप एकदम बेसिक से चलिए, एकदम बेसिक से। दूसरा रास्ता मेरे पास क्या है, वो थोड़ा मजेदार है, है ना, कि आप एक फॉर्मूला याद कर लें। वैसे फॉर्मूला याद नहीं भी करोगे तो भी मैं तीसरा ही बताऊंगा एक रास्ता, है ना, तीसरा रास्ता ही बताऊंगा। देखो बीच बीच में मूंगफली वाला चाय वाला के ऐड आ रहे हैं। देखो 56.25% आंसर है। अब दूसरा रास्ता समझना, मेरी बात ध्यान से सुनना कि हम देखो प्रॉफिट परसेंट और डिस्काउंट परसेंट में, प्रॉफिट और डिस्काउंट में एक प्राइस कॉमन होता है, वो प्राइस कौन सा होता है आप मुझे बताओ। चाहे हम प्रॉफिट की बात करें या डिस्काउंट की बात करें, उनमें एक प्राइस कॉमन होता है। भाई profit is a relation between CP and SP, right, CP और एसपी के बीच में रिलेशन है, राइट, और discount is a relation between MP and SP, right. अब दोनों ही, दोनों में ही क्या है, सेलिंग प्राइस है, है कि नहीं? दोनों में सेलिंग प्राइस है कि नहीं? अब जब दोनों में सेलिंग प्राइस है, यानी कि सेलिंग प्राइस से हम दोनों को कनेक्ट कर सकते हैं। दोनों में सेलिंग प्राइस है तो सेलिंग प्राइस से आप दोनों को क्या कर सकते हो, कनेक्ट कर सकते हो। कैसे कनेक्ट करोगे? ऐसे करोगे। देखो सेलिंग प्राइस आप लिखोगे, कैसे निकालोगे? अगर 25% का प्रॉफिट है, इसका मतलब कि सीपी में 25% कम करेंगे तभी तो सेलिंग प्राइस आएगा, यानी कि सेलिंग प्राइस is 75% of, 75% का मतलब डायरेक्ट लिख दूं 3/4, selling price is 3/4, 75% of CP. Can I say that? Yes, ये बात सभी लोग समझ पा रहे हैं कि जब 25% का प्रॉफिट, सॉरी कम क्यों करेंगे, बढ़ाएंगे ना, 25% का प्रॉफिट है, मुझे लगा लॉस है, 25% बढ़ाएंगे तो 125% आएगा, है ना, तो ये 125% हो जाएगा किसका, सीपी का, राइट। एंड अगर मैं डिस्काउंट की बात करूं तो 20% डिस्काउंट आपने दिया मार्क प्राइस पर, तो मार्क प्राइस में आपने 20% कम किया तब सेलिंग प्राइस आया, तो 20% जब आप कम करते हो तो बचता कितना है, 100 माइनस 20, 80%, तो 80% ऑफ मतलब सेलिंग प्राइस is 80% of mark price. Yes, हम कह सकते हैं ऐसा, yes, selling price is 80% of mark price. अच्छा, अब यहां पर क्या होगा कि 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, राइट। सीपी और एमपी का रेशियो क्या बनेगा, आप देखो सीपी बाई एमपी, ये रेशियो क्या बनेगा, 80 अपॉन 125। अगर 5 से काटें तो 16 और 5 से काटें तो 25 बार, है ना, यानी कि there is a profit of 9, है ना। अगर सीपी 16 रुपए है तो एमपी 25 रुपए है, तो 9 रुपए का प्रॉफिट है, 9 रुपए का प्रॉफिट है किस पर, सॉरी प्रॉफिट नहीं मार्कअप है, नौ रुपए का मार्कअप है सीपी पर, बिकॉज मार्कअप परसेंट के लिए बेस क्या होता है, सीपी होता है, तो CP sixteen, so nine by sixteen into hundred, this is percentage markup. Yes, that is same as nine hundred by sixteen जो हमें यहां पर मिला था। यस, यही तो है, वही बात है, ठीक। तो इसके लिए ये वाला जो मेथड है मुझे बेस्ट लगता है। तीसरा, अगर किसी बच्चे को फॉर्मूला याद करने का थोड़ा सा शौक है कि सर फॉर्मूला से मैं ज्यादा कंफर्टेबल हूं, तो उसके लिए मैं फॉर्मूला ही बता दूं कि अगर आपको प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट और उसके साथ साथ डिस्काउंट परसेंट दे दिया जाए तो आप मार्कअप परसेंट कैसे निकालेंगे। तो for that you need ratio of CP and MP. तो सीपी एमपी का जो रेशियो होता है वो क्या होता है, देखो सीपी एमपी का जो रेशियो होता है वो होता है hundred, this is hundred minus discount percent upon hundred plus profit percent, ठीक। तो for this question, for this question what you need to do, you need to just put the values of discount percent and profit percent and you get the answer, है ना, आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। कैसे मिलेगा देखो, यहां पर हमें डिस्काउंट परसेंट कितना दिया गया था, डिस्काउंट परसेंट वाज ट्वेंटी परसेंट, तो हम क्या करेंगे हंड्रेड माइनस ट्वेंटी करेंगे, एंड प्रॉफिट परसेंट कितना दिया गया है हमको, प्रॉफिट परसेंट हमको दिया गया है ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव, तो सीधे सीधे आपके पास ये रेशियो आ गया एट्टी बाय वन ट्वेंटी फाइव आ गया सीपी और एमपी का रेशियो, है ना, विच इज सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव, है ना। तो यही तो यहां पर मिला था हमको, सीपी एमपी का रेशियो क्या मिला था सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव, यही इस फॉर्मूले से आया है। अच्छा, कितने लोगों को ये फॉर्मूला पहले से आता था, कितने लोगों को ये फॉर्मूला पहले से पता था, और ये भी बताओ कि कितने लोग इसको प्रूव कर सकते हैं अभी, कितने लोग इसको प्रूव कर सकते हैं। फॉर्मूला कभी भी ऐसा नहीं आता ना कि वेद पुराणों में लिखा हुआ है कि फॉर्मूला है, राइट। ये तो हम ड्राइव करते हैं ना बेसिक से, तो इसको आप ड्राइव भी कर सकते हो बड़े आराम से। किसी कुछ, कुछ लोग क्वेरी करेंगे सर ये कैसे आता है ये भी बता दीजिए, तो बहुत आसान है। देखो हमें दिया गया है profit percent and discount percent, है ना, profit percent and discount percent, ठीक। तो हम ये कह सकते हैं selling price, selling price is nothing but, अगर मुझे प्रॉफिट परसेंट दिया गया है पी, है ना, तो 100 plus P percent of it is 100 plus P percent, P percent increase करेंगे आप, divide by 100 plus P percent of किसका, सीपी का, परसेंट ऑफ सीपी, जैसे हमने अभी बेसिक में किया था ना, अपने आपने देखा यहाँ पर हमने बेसिक में क्या किया था, जैसे 25% का प्रॉफिट था तो मैंने क्या किया, 100 plus 25 upon 100, 100 plus 25 is 125, 125 by 100 of CP and that is selling price. और इसी तरीके से सेलिंग प्राइस को मार्क प्राइस से भी रिलेट कर सकते हैं, कैसे, डिस्काउंट के थ्रू। तो मार्क प्राइस में हम डी परसेंट कम करेंगे तो डी परसेंट आप कम करोगे तो कितना बचेगा, 100 minus D percent of mark price, right. So from this you will get the ratio of CP and MP. तो CP by MP कितना मिलेगा आपको, 100 minus D upon 100 plus P, यही मिलेगा, ठीक है। अगर आप परसेंटेज वैल्यू रख रहे हैं तो यहाँ पर 100 लेकर चलेंगे। अगर आप in discount percent and profit percent की फ्रैक्शन वैल्यू रख रहे हैं, लेट सपोज आप 25% की जगह रख रहे हो 1/4, 20% की जगह रख रहे हो 1/5, so in that case 100 की जगह भी आपको 1 रखना है, बिकॉज 100% की जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है वो 1 होती है, राइट। ये चीज ध्यान रखिएगा। This is clear. चलो एक बहुत आ, बढ़िया सा मैं एक सवाल बनाता हूं, चलो आपके लिए अभी मजा आएगा। ओके, सपोज करो हम्म मुझे दिया गया ratio percentage profit and percentage percentage profit का रेशियो, परसेंटेज मार्कअप का रेशियो मुझे दिया गया है, ठीक है। Percentage profit percentage markup, this ratio is two by three suppose, ये रेशियो मुझे दिया गया टू बाई थ्री, ठीक ठीक। और परसेंटेज डिस्काउंट मुझे दिया गया सपोज ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। तो you you need to tell me what is actual percentage profit, percentage profit क्या होगा बताओ भाई। सवाल मैंने अभी अभी बनाया दिमाग में ताजा ताजा है ना, तो बताइए इसको कैसे करेंगे, ये सवाल है।
देखो भैया लॉजिकली सोचना है, मैंने आपको क्या बताया कि परसेंटेज, परसेंटेज तो छोड़ो, profit and loss या एस आई सी आई पर आपको कमांड बनानी है तो रेशियो एंड परसेंटेज के कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होने चाहिए, उसमें आपको दिमाग लगाना आना चाहिए। चालीस परसेंट यहाँ पर आंसर है सत्यम और इंद्रजीत का। चलिए देखते हैं। देखो आप ये जानते हो कि परसेंटेज प्रॉफिट क्या होता है। परसेंटेज प्रॉफिट होता है कुछ भी नहीं, सिर्फ S P minus C P upon C P into hundred, यही होता है। अच्छा, परसेंटेज मार्कअप क्या होता है? मार्कअप अपॉन सीपी। तो markup is nothing but mark price minus cost price upon cost price, है ना, इंटू हंड्रेड। इंटू हंड्रेड दोनों में से कट जाएगा, लिखने की जरूरत नहीं है। And that is equal to two by three, ये टू बाई थ्री के बराबर। तो आप देखो कि सीपी से सीपी क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो ultimately this is the ratio of this SP minus CP upon MP minus CP, and this ratio is nothing but two by three. ये रेशियो मुझे दिया गया है टू बाई थ्री। यस, अब आप ध्यान से समझें इस, इस चीज को, थोड़ा ध्यान से देखें और अपना दिमाग लगाएं कि भाई ये यहां पर जो है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का जो डिफरेंस है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का डिफरेंस क्या है, एसपी माइनस सीपी। बिकॉज जब आप इसमें से इसको घटाओगे, है ना, एसपी माइनस एमपी या एमपी माइनस एसपी, जब आप इसमें से इसको घटाओगे तो आपको क्या मिलेगा, सीपी से सीपी कट जाएगा ना, दोनों में माइनस सीपी है तो दोनों में क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, राइट। दोनों में क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। एक कोट को उतार देते हैं, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, दोनों में कैंसिल हो जाएगा, सीपी से CP. So ultimately this is the difference, this one part is the difference between MP and SP. MP और एसपी के बीच का डिफरेंस है वन पार्ट, राइट। और यहां पर मुझे डिस्काउंट परसेंटेज जो दिया गया है दैट इज नथिंग बट, देखो डिस्काउंट परसेंट किस किस के बीच में रिलेशन होता है, ये मैप बनाओ दिमाग में, मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस के बीच में। तो यहां से मैं मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो निकाल सकता हूं कि नहीं, मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो कितना होगा भाई, साढ़े बारह परसेंट का मतलब क्या है, साढ़े बारह परसेंट का मतलब है वन बाई एट, यानी कि अगर आठ रुपए मार्क प्राइस था तो मैंने उसमें एक रुपए डिस्काउंट दे दिया और उस आर्टिकल को सात रुपए में बेच दिया, राइट, उस आर्टिकल को सात रुपए में बेच दिया। अब आप ये देखो कि यहां पर एमपीएसपी का डिफरेंस कितना है, वन पार्ट, और ये दोनों का जो डिफरेंस है वो भी तो एमपीएसपी का ही डिफरेंस है, बिकॉज सीपी से सीपी तो वैसे भी कटने वाला है, तो ये भी वन पार्ट, दोनों इक्वल है। अगर इक्वल नहीं होते, सपोज ये होता वन पार्ट और ये होता टू पार्ट, तो मैं इसको ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई करके गैप को इक्वल बना लेता।
समझ रहे हो ना बात को, राइट। ये गैप को हम इक्वल बना लेते हैं जो भी एलसीएम के बराबर लेकर, राइट। लेकिन फॉर्चुनेटली यहाँ पर क्या है कि ये भी वन है और ये भी क्या है, वन है, तो एज इट इज वैल्यू हमको रख देनी है। कैसे रख देनी है कि मार्क प्राइस मेरे पास हो गया आठ रुपए, सेलिंग प्राइस हो गया सात रुपए, है ना। तो कॉस्ट प्राइस में निकाल सकता हूं, एमपी माइनस सीपी तीन रुपए है, मार्क प्राइस मेरे पास आठ रुपए है, आठ माइनस सीपी बराबर तीन, तो सीपी की वैल्यू कितनी हो गई पांच रुपए, आठ माइनस तीन पांच रुपए। आप ऊपर से भी वैल्यू निकाल सकते हो सीपी की, कैसे कि एसपी आप रखोगे सात रुपए, सात माइनस सीपी बराबर दो, राइट, तो सीपी बराबर सात माइनस दो वो भी पांच ही आएगा, कैसे भी कर लो पांच ही आने वाला है, है ना। तो सीपी मेरे पास आ गया पांच यूनिट और एसपी आ गया मेरे पास सात unit. So how much is the profit? CP और एसपी का रेशियो यहां से मिल गया मुझे five is to seven, yes, यानी कि मुझे दो रुपए का प्रॉफिट मिला किस पर, सीपी पर, two by five into hundred, that means it is forty percent. One by five क्या होता है twenty percent, two by five forty percent. Yes, बात समझ रहे हैं सभी लोगों को समझ में आया कॉन्सेप्ट किस तरीके से रेशियो का गेम है? यस, वाई टाइप कर दें एक बार कमेंट बॉक्स में। चलो देखो एंड तक आप बने रहोगे ना तो बहुत मजा आने वाला है, मैं मजाक में नहीं कह रहा हूं, एक्चुअल में कह रहा हूं, मजा बहुत आने वाला है। बेसिक से लेकर हाई लेवल तक की सारी कॉन्सेप्ट आपके बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे बढ़िया तरीके से। अब पहला सवाल हम यहाँ पर लेते हैं, एकदम पहले कुछ कुछ बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, फिर धीरे धीरे लेवल अपने आप बढ़ता जाएगा। Article is sold at fifteen hundred making a profit of forty two point six seven percent. तो चालीस मिनट मैंने आपको बेसिक्स पर थोड़ा सा ज्ञान दिया, अब सवालों की बारी है। और जैसे जैसे बेसिक्स की जरूरत पड़ेगी, जैसे कि Dishonest Shopkeeper है, है ना, उसका एक अलग से कॉन्सेप्ट है, तो फिर बेसिक हम उसका भी अलग से पढ़ेंगे, है ना। पहले जितना पढ़ चुके हैं उस पर बेस्ड सवालों को सॉल्व करते हैं। आर्टिकल इतने में बेचा गया, प्रॉफिट इतने परसेंट हुआ, तो कॉस्ट प्राइस उसका क्या है बताइए। जल्दी जल्दी आंसर आने चाहिए, और जितने भी लोग देख रहे हैं एक बार इस सेशन को शेयर कर दें। हाँ जी, एक हजार पचास सत्यम और सचिन ने यहाँ पर आंसर दिया। देखो जो बड़ा चैलेंज है वो है इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना, है ना। तो forty two point six seven percent होता क्या है बताओ? Forty two point six seven percent क्या होगा भाई? अभी आपने कहा सर 41.67% तो अभी आपने बताया था, बताया था कि नहीं? 41.66% मैंने अभी बताया था, ये रहा, कहां गया, ये रहा, है ना। लेकिन सर यहां तो 42.67% है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। हम क्या करेंगे, इसमें से 1% को अलग निकालेंगे, 1% अलग निकाल लेंगे और 41.67% अलग कर देंगे। अब 1% का मतलब क्या होता है, वन बाई हंड्रेड, और 41.67% अभी हमने पढ़ा है फाइव बाई ट्वेल्व, है ना। ये क्या होता है, फाइव बाई ट्वेल्व होता है। यस, होता है कि नहीं? तो that means अगर हम इनका एलसीएम लें तो कितना आएगा, इन दोनों का एलसीएम कितना हो गया, 300, राइट, 300। ऊपर क्या आएगा, 3, और ये 12 से जाएगा कितनी बार, 25 बार, तो ये आएगा 3, और ये कितना आएगा, 12 से गया 25 बार, 25 इंटू पांच एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस प्लस तीन एक सौ अट्ठाईस। यस, कह सकते हैं इसको, बताइए सही लिखा है ना मैंने? अगर मैं इसको 4 से काट देता हूं, कुछ गलती तो नहीं हो रही, देख लो सभी लोग, सही लिखा है ना, 128 बाई 300, कैलकुलेशन आप चेक करो एक बार, ठीक है। तो हम ये कह रहे हैं कि भाई ये 4 से गया 32 बार और 4 से गया ये 75 बार, है ना। तो सीपी और एसपी का रेशियो क्या बनेगा, इतना प्रॉफिट है, इतना प्रॉफिट है मतलब सीपी और एसपी का रेशियो क्या बना बताओ। सीपी अगर 75 रुपए है तो उस पर 32 रुपए का प्रॉफिट है, मतलब एसपी कितना आना चाहिए, इन दोनों का सम 107, 107, 107 का मल्टीपल तो ये नहीं है 1500, यस 107 का मल्टीपल तो नहीं है ना 1500, कुछ ना कुछ गड़बड़ है इसमें डेटा में, है ना। जल्दी जल्दी में मैंने सवाल टाइप किया और कुछ मिस हो गया। चलो एक काम करते हैं, इसकी जगह इसको थोड़ा चेंज कर लेते हैं। Let suppose ये दिया गया 2140, दो, दो हजार एक सौ चालीस, है ना, 2140 दिया गया है। तो 107 यूनिट की वैल्यू कितनी है, 2140, 107 यूनिट की वैल्यू है 2140, जो कि हमें जो दिखाई दे रहा है कि इसका डबल है, 107 का डबल 214 है, तो इसका 20 गुना कर दिया है ना, तो इसका भी 20 गुना कर देंगे, तो इसका 20 गुना किया तो कितना आएगा, 1500। यस, तो सीपी हो गया मेरे पास 1500, ठीक है, बताइए ठीक है, अब सही है ना। चलो अगला सवाल देखो, find the cost price of an article which is sold at 1750 at a profit of sixteen two by three percent. अब यहां पर भी मुझे सेलिंग प्राइस दिया गया है, प्रॉफिट परसेंट दिया गया है, कॉस्ट प्राइस मुझको निकालना है। निकालो जरा क्या होगा, थ्री बाई सेवन नहीं है सर, वो कहां पर थ्री बाई सेवन नहीं है? नहीं, थ्री बाई सेवन कहाँ है भाई? वन बाई सेवन क्या होता है? वन बाई सेवन होता है फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट होता है कि नहीं? तो थ्री बाई सेवन क्या होगा? इसका तीन गुना होगा, इसका तीन गुना forty two point eight four percent होता है, ना कि फोर्टी टू पॉइंट सिक्स सेवन, है ना? That is forty two point eight four percent. तो इसको थ्री बाई सेवन लिखने की गलती ना करें। अगर forty two point eight four percent इसको कर दिया जाए तो बन जाएगा थ्री बाई सेवन। हाँ जी, तो cost price of an article which is sold at seventeen fifty at a profit of sixteen two by three percent. तो sixteen two by three percent का मतलब आप सभी जानते हो। सिक्सटीन टू बाई थ्री परसेंट का मतलब क्या होता है? Sixteen two by three percent means one by six, right? One by six, यानी कि सीपी और एसपी का जो रेशियो बनेगा वो क्या बनेगा? छह रुपए की चीज को हमने सात रुपए में बेचा, सात रुपए में बेचा, तो सीपी छह रुपए है तो एसपी सात रुपए है। अब सात रुपए की जो वैल्यू है मुझे कितनी दे रखी है? सत्रह सौ पचास। सेलिंग प्राइस ही तो दिया गया है, ये article is sold at this, मतलब दैट इज सेलिंग प्राइस। तो सात की वैल्यू इतनी है तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई? सात इंटू दो चौदह, तीन बचेगा, सात इंटू पांच पैंतीस, two fifty, right? So six into two fifty is what? Fifteen hundred. Yes, this is cost price and this is what the question, this is what the question is asking for, fifteen hundred. Clear है सभी को समझ? जहां भी कोई चीज समझ ना आए तुरंत बता देना, ठीक है ना? चलो अगला सवाल देखो, और स्पीड आपको अगर ऐसा लगे कि फास्ट चल रही है तो भी बता देना। On selling an article for fourteen seventy, a man gets a profit of twenty two point five percent. Find the cost price of the article. बताइए। यस बच्चों, क्या आ रहा है? Twenty two point five percent is the main thing. Twenty two point five percent क्या होता है? ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव परसेंट का मतलब ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव परसेंट को मैं ऐसे ब्रेक कर सकता हूं, twelve point five percent plus ten percent. Yes, twelve point five percent का मतलब वन बाई एट हुआ और टेन परसेंट का मतलब हुआ one by ten. So what is there LCM? LCM is forty, तो five plus four nine, nine by forty, तो इसका मतलब है नाइन बाई फोर्टी, ठीक है। यानी कि सीपी और एसपी का रेशियो मैं यहां से निकाल सकता हूं, क्या होगा बताओ?
देखो सीपी अगर मेरे पास चालीस रुपए है तो ये कितना होगा, चालीस प्लस नौ उनचास रुपए, फोर्टी नाइन रुपीज एसपी हो गया। सेलिंग प्राइस मुझे दिया गया है वन फोर सेवन जीरो, ठीक है। देखो पचास का तीन गुना होता है डेढ़ सौ, तो फोर्टी नाइन इंटू थ्री आप कैसे करोगे, fifty minus one, forty nine is fifty minus one into three, fifty into three one fifty, three into one one three, है ना, वन फिफ्टी माइनस थ्री one forty seven. तो हमें दिखाई दे रहा है ये फोर्टी नाइन का थ्री टाइम्स है वन फोर्टी सेवन, तो इट इज थर्टी टाइम्स, तो इसका भी थर्टी टाइम्स करेंगे तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड। तो सीपी कितना आ गया मेरे पास, बारह सौ रुपए। यस बारह सौ, क्लियर है? Yes, very good Kalpana, very good Prahlad, Preeti, Satyam, Indrajeet, Sachin, सभी का आंसर करेक्ट है, बहुत बढ़िया। आगे देखें, On selling an article for 155, a man bears a loss of 16 2 by 3%. Find the cost price of the article. बताइए, बेसिक बेसिक सवाल है, इनको जल्दी जल्दी खत्म करो। 186, सत्यम, इंद्रजीत, प्रहलाद का आंसर है 186, सचिन 930 आ रहा है आपका। देखो जरा, there is a loss of 16 2 by 3%, मतलब सीपीएसपी का रेशियो क्या बनेगा, 16 2 by 3% means 1 by 6, मतलब अगर ये छह रुपए है तो छह में एक कम किया तो ये कितना होगा, पांच रुपए, है ना। Selling an article for this, यानी कि ये सेलिंग प्राइस दिया गया है मुझे, पांच यूनिट की वैल्यू है 155, तो पांच का कितना गुना है, पांच इंटू तीन पंद्रह, पांच इंटू एक पांच, थर्टी वन टाइम्स, तो इसका भी थर्टी वन टाइम्स कर दो, है ना। लॉस है, ये बात का ध्यान रखना। थर्टी वन इंटू सिक्स कितना हो गया, वन एट्टी सिक्स, तो सीपी इज व्हाट, वन एट्टी सिक्स, ठीक, यस वेरी गुड। आगे बढ़ो, अब mobile phone is sold for 5060 at a gain of 10%, ठीक है, मोबाइल फोन को 5060 रुपए में 10% के गेन पर बेचा। What would have been the gain or loss percent if it had been sold for 4370? Okay भाई, अगर 4370 में इसको बेचा जाता तो गेन क्या होता? सर कमेंट लेट डिलीवर हो रहे हैं, नहीं कमेंट्स लेट डिलीवर नहीं हो रहे, आप करते चलो, सही आ रहे हैं टाइम पर, है ना।
हाँ जी, नहीं बना, पांच परसेंट लॉस, ओके ओके। पांच हजार साठ में बेचने पर दस परसेंट का क्या होता है, गेन होता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि ये जो पांच हजार साठ है ना, वो सीपी का एक सौ दस परसेंट है। भाई कॉस्ट प्राइस पर आपको दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, यानी कि जो कॉस्ट प्राइस का एक सौ दस परसेंट होगा वो सेलिंग प्राइस के बराबर होगा। यानी कि जो पांच हजार साठ है, पांच हजार साठ है वो एक सौ दस परसेंट के बराबर है, that is as good as hundred and ten percent. हम ये कह सकते हैं पांच हजार साठ एक सौ दस परसेंट के बराबर है। तो मुझे ये निकालना है कि फोर थ्री सेवन जीरो कितने परसेंट के बराबर होगा। तो four three seven zero, four three seven zero let suppose CP के एक्स परसेंट के बराबर होगा, है ना, एक्स परसेंट के बराबर होगा, ठीक। तो अगर मैं यहां पर थोड़ा कैंसिल वैंसिल करूंगा तो क्या मिलेगा, देखो जीरो से जीरो काट दो, ग्यारह से काट सकते हैं इसको, यस, ग्यारह से गया चार बार, छह बार, ग्यारह से जाएगा ये दस बार, फोर्टी सिक्स से कैंसिल हो जाएगा क्या, आ, नहीं, ट्वेंटी थ्री से कट जाएगा, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री से गया टू टाइम्स, ट्वेंटी थ्री से गया ट्वेंटी थ्री वन जा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी बचेगा, टू जीरो सेवन ट्वेंटी थ्री से जाएगा नाइन टाइम्स, ठीक है, टू से गया ये फाइव टाइम्स, यानी एक्स परसेंट की वैल्यू नाइन्टी फाइव परसेंट है, है ना। यानी कि जो सेकंड आर्टिकल है वो सीपी के नाइन्टी फाइव परसेंट पर बेचा गया है, यानी कि सीपी से कितने परसेंट कम में बेचा गया है, पांच परसेंट कम में, यानी कि there is a loss of five percent. क्या इससे कि फाइव परसेंट का लॉस है वहां पर, बताइए, टेल मी मैंने कैसे इसको सवाल को सॉल्व किया। आप देखो एक स्टेप में आप इसको कर सकते हो, आपको सीपी निकालने की जरूरत नहीं है, ऑल्दो कुछ लोग सीपी निकाल के भी इसको सॉल्व करेंगे, पर सीपी की जरूरत ही नहीं है हमको। देखो हम ये कह रहे हैं कि पांच हजार साठ में बेचने पर दस परसेंट का प्रॉफिट होता है, है ना, तो पांच हजार साठ जो है वो एक सौ दस परसेंट है सीपी का, तो दस परसेंट बढ़ा दिया मैंने तो सौ प्लस दस एक सौ दस परसेंट हो गया। तो फोर थ्री सेवन जीरो कितना परसेंट है, तो एक्स परसेंट, दोनों को मैंने डिवाइड कर दिया, डिवाइड किया तो यहां से एक्स की वैल्यू आई नाइन्टी फाइव परसेंट, यानी कि ये जो सेकंड वाला प्राइस है वो सीपी का नाइन्टी फाइव परसेंट है, यानी सीपी को पांच परसेंट कम करके एसपी आया है, यानी कि there is a loss of five percent. Yes, चलिए Hopefully this method is clear to all of you. Yes. In selling an article for 76 there is a profit of 52%. छिहत्तर रुपए में बेचने पर बावन परसेंट का फायदा होता है, तो पिचहत्तर रुपए में बेचने पर कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा? आप वही वाला तरीका लगाओ जरा, है ना, वही तरीका लगाओ और इसको सॉल्व करो, बताओ आंसर क्या होगा। हम्म, सर मैंने सीपी निकाला इसलिए टाइम लगा, कोई बात नहीं, आप जो जो आपके तरीके हैं उनको करते रहो उससे, लेकिन उसको आप फिर नए नए तरीके भी अडॉप्ट करते चलो साथ में। देखो पहले केस में सेलिंग प्राइस है 76 और दूसरे केस में क्या है 75, इनका मैंने रेशियो लिया। पहले केस में there is a profit of 52%, तो कैन आई से कि this price is 152% of CP, है ना, this is 152% of CP. And in second case there, there is a profit of something, जो भी प्रॉफिट होगा, so let's suppose this price is equivalent to X percent of CP. बस मैंने दोनों को क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, परसेंट से परसेंटेज कट ही जाएगा। उसके बाद क्या होगा, 76 का डबल 152, यानी x की वैल्यू आ गई मेरे पास 150%, यानी कि जो सेकंड वाला प्राइस है वो सीपी का 150% है, यानी कि प्रॉफिट है वहां पर 50% का। क्या है, 50% का प्रॉफिट हो रहा है सेकंड वाले केस में। खत्म कहानी। चलिए next, an article is sold at a profit of 45, what will be the profit if 10 such articles are sold? अगर ऐसे 10 आर्टिकल बेचे जाएंगे तो कितना प्रॉफिट होगा बताइए। राधे राधे भाई, विवेक भाई। सर हमारे गांव में चीता घुस गया है। चीता देखो ह्यूमन बीइंग के लिए उतना ज्यादा डेंजरस नहीं होता है, है ना, जब तक कि आप उसे जबरदस्ती छेड़े ना। तो कायदे से आपको वन विभाग वालों को कॉल करना चाहिए। आप यहाँ पे कमेंट्स करके मैं चीता चीता भगाने आऊँ आपके गांव में। 450 यहाँ पर आंसर आ रहा है सब, सभी लोगों का। चलो देख लेते हैं।
पैंतालीस रुपए में आप बेच रहे हो, पैंतालीस रुपए प्रॉफिट हो रहा है एक आर्टिकल पर, तो दस आर्टिकल पर प्रॉफिट दस गुना होगा ना, साढ़े चार सौ रुपए, कुछ करना ही नहीं है। एक आर्टिकल पर जितना प्रॉफिट होता है दस आर्टिकल पर प्रॉफिट दस गुना हो गया। It is not asking for profit percent, है ना, ये सिंपल प्रॉफिट की बात हो रही है। तो जितने नंबर ऑफ आर्टिकल्स आप बढ़ाते जाओगे उतना गुना, उतना गुना प्रॉफिट होता जाएगा। Yes sir, class time, class time daily रहेगा दस बजे, ठीक है, बैंकिंग टॉक दस बजे। An article is sold at a profit of 5%. What will be the profit percent if 10 such articles are sold? तो अभी जो कॉन्सेप्ट आपको बताया था कुछ देर पहले शुरुआत में मैंने बताया था ना कि profit percent is independent of the number of articles, है ना। जैसे मैं ये कह रहा हूं कि अगर बीस पांच परसेंट का प्रॉफिट है तो पांच परसेंट का मतलब तो आप सभी जानते हो एक बटा बीस होता है, यानी कि सीपी और एसपी का जो रेशियो बनेगा वो क्या बनेगा, बीस इक्कीस, है ना, यही बनेगा ना ट्वेंटी और ट्वेंटी वन। अब आप कह रहे हो कि सर मैं दस आर्टिकल बेचना चाहता हूं, अब एक आर्टिकल का सीपी दस रुपए बीस रुपए, दस आर्टिकल का कितना होगा, इसका दस गुना हो जाएगा, और यहां पर भी सेलिंग प्राइस भी दस गुना हो जाएगा, राइट, देखो दस आर्टिकल आप बेच रहे हो तो इस दस से दस कैंसिल हो जाएगा, तो अल्टीमेटली इस रेशियो पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, और जब इस रेशियो पर कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा तो प्रॉफिट परसेंट भी हमारा सेम ही रहेगा, profit percent will remain same, five percent only, ठीक है। यस, आगे बढ़ो। Selling price of 25 articles is equal to cost price of 20 articles, find the profit और लॉस परसेंट। यस बताइए। यस बच्चों, 20% लॉस। संगीत मलिक का कहना है सर आज मैं गांव आया हूं, मुझे ही लोग चीता कहते हैं। वाह भाई वाह, बेटा कहीं बहुत पीता तो नहीं है इसलिए लोग चीता कहते हैं कि चीता भी पीता है। 20 यहाँ पर रूपल का आंसर है, 25% कल्पना एंड 20 आ रहा है सत्यम का। कुछ लोग, आधे लोग 25 कह रहे हैं, आधे लोग 20 कह रहे हैं। देखो शॉर्टकट रखने की जरूरत नहीं है, आप ये सोचो कि 25 आर्टिकल का सेलिंग प्राइस 25 गुना हो जाएगा। एक आर्टिकल का सेलिंग प्राइस अगर एसपी है तो 25 आर्टिकल का कितना होगा, 25 गुना, 25 गुना एसपी, है ना, and that is equal to, तो इक्वल का मैंने साइन लगाया, 20 आर्टिकल्स का कॉस्ट प्राइस तो 20 इंटू सीपी, है ना, 20 इंटू सीपी। तो यहां से होगा क्या कि एसपी अपॉन सीपी का रेशियो मुझे मिल जाएगा। एसपी और सीपी का रेशियो क्या मिलेगा, ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव, है ना। तो हम कह सकते हैं this ratio is what, पांच से काटा चार बार, पांच से काटा पांच बार, फोर इज टू फाइव।
तो यानी कि पांच रुपए का आर्टिकल आपने खरीदा था, सीपी पांच रुपए और बेचा कितने में, चार में, so that means there is a loss, एक रुपए का लॉस है ना। ज्यादा में खरीद रहे हो कम में बेच रहे हो तो लॉस है। कितने का लॉस है, वन का लॉस है। किस पर? बिकॉज हमेशा लॉस परसेंटेज सीपी पर निकाला जाता है, वन बाई फाइव, यानी कि ट्वेंटी परसेंट का आपको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। ट्वेंटी परसेंट लॉस जितने लोगों का आया उनका करेक्ट है, ठीक है। अब इस केस में हम देखो डायरेक्ट एक शॉर्टकट भी बता दे रहा हूं, बहुत छोटा सा शॉर्टकट है कि सीपी एसपी का रेशियो हम डायरेक्ट कैसे निकालें, सीपी अपॉन एसपी। तो देखो जो चीज एसपी के साथ दी गई हो उसको सीपी के सामने लिख लो, जितने आर्टिकल्स एसपी के साथ दिए गए हैं उसको सीपी के सामने लिख दो, और जो सीपी के सामने दिए गए हैं उसको एसपी के सामने लिख लो। लॉजिक यही है, है ना। तो एसपी के साथ आपको क्या दिया गया है, पच्चीस, तो इसको सीपी के सामने मैंने लिख दिया पच्चीस, और सीपी के सामने आपको क्या दिया गया है, सीपी के साथ दिया गया है बीस, तो इसको एसपी के सामने लिख देंगे बीस, ठीक है, यानी फाइव इज टू फोर, यानी सीपी आपका पांच रुपए हो गया, एसपी चार रुपए हो गया, मतलब यहाँ पर एक रुपए का लॉस हो गया, किस पर, पांच पर, तो वन बाई फाइव का लॉस है, यानी ट्वेंटी परसेंट का लॉस है। तो एक छोटा सा शॉर्टकट है, चीजों को मेंटली सॉल्व करने में हेल्प करेगी ये चीजें। अगला देखो, selling price of 55 articles is equal to cost price of 44 articles, what is the profit और लॉस परसेंट, टेल मी। हाँ जी बच्चों, सर क्लास कितने बजे तक रहेगी? अब कितने बजे तो नहीं पता, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है ना, सत्रह सत्रहवीं स्लाइड पर पहुंचे हैं, टोटल अस्सी स्लाइड है हमारे पास, है ना। तो यहाँ से आप काउंट करते चलो कहाँ हम पहुंच गए। सेवनटीन बाई एट्टी यहाँ पर लिखा हुआ है, है ना, सेवनटीन बाई एट्टी मतलब out of eighty we have we are on seventeen number. Twenty percent loss, okay. तो देखो हम सीधे सीधे एसपी सीपी का रेशियो निकालेंगे। एसपी के सामने क्या लिखना है, जो सीपी के साथ दिया गया है, सीपी के साथ दिया गया फोर्टी फोर, तो एसपी के सामने लिखा मैंने फोर्टी फोर, और सीपी के सामने क्या लिखना है, जो एसपी के साथ दिया गया है, that is fifty five. So that means this ratio is four by five. तो सीपी अगर पांच रुपए है, एसपी चार रुपए है, मतलब आपने एक रुपए का लॉस बियर किया यहाँ पर, एक रुपए का लॉस है किस पर, सीपी पर, एक बटा पांच, यानी ट्वेंटी परसेंट का क्या हो रहा है आपको लॉस हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट लॉस। अगला देखिए, on selling 24 articles a person gains a profit equal to selling price of three articles, what is the profit percent?
हाँ जी, 12.5 सचिन ने सबसे पहले यहां पर आंसर दिया। देखो 24 आर्टिकल को बेचने पर जो प्रॉफिट हुआ है ना, वो क्या होगा? सेलिंग प्राइस ऑफ 3 आर्टिकल के बराबर। अच्छा, एक आर्टिकल पर प्रॉफिट कितना होता है? एक आर्टिकल पर प्रॉफिट होता है एसपी माइनस सीपी, आप ये जानते हो। एक आर्टिकल के सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस अगर दिए गए हैं तो उन दोनों का जो डिफरेंस होता है वो प्रॉफिट होता है। तो जब हम 24 आर्टिकल बेचेंगे तो प्रॉफिट भी कितना हो जाएगा? 24 गुना हो जाएगा। यस, 24 आर्टिकल पर प्रॉफिट कितना हो जाएगा? 24 गुना हो गया, है ना। एक आर्टिकल पर प्रॉफिट हुआ एसपी माइनस सीपी, तो 24 आर्टिकल पर 24 गुना हो गया। And that is equal to, equal to selling price of 3 article. ये किसके बराबर है? 3 आर्टिकल्स के सेलिंग प्राइस के बराबर है, 3 आर्टिकल के सेलिंग प्राइस के बराबर है। तो यहां से सीपी एसपी का रेशियो मैं निकाल सकता हूं कैसे? देखो 3 से चला जाएगा ये 8 बार, right. So 8 SP minus SP यानी 7 इंटू एसपी हो जाएगा, एंड 8 इंटू सीपी उधर चला जाएगा, 8 इंटू सीपी। तो क्या मैं कह सकता हूं यहां से एसपी और सीपी का रेशियो मुझे मिल गया, कितना मिल गया? SP by CP is eight by seven, यानी कोई भी आर्टिकल आपने 7 रुपए में खरीदा और उसको 8 में बेचा, मतलब आपको 1 रुपए का प्रॉफिट हुआ। 1 रुपए का आपको प्रॉफिट हुआ, हमेशा किस पर निकालते हैं? सीपी पर। तो one by seven into hundred करेंगे, which is nothing but 14.28%। 14.28% का क्या हो रहा है आपको? प्रॉफिट हो रहा है। 14.28% का प्रॉफिट हो रहा है। Yes, is it clear to everyone? Yes. अगला सवाल देखो, if an article is sold at a profit of 250, what will be the profit if the cost price and selling price of both are increased by 10%? Yes, बड़ा ही जटिल सवाल है, है ना। What will be the profit if cost price and selling price both are increased by 10%? इसमें एक ऑप्शन सी एन डी भी है, can not be determined. देखो बच्चों ध्यान से बात को समझना, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। सीपी और एसपी, ठीक है, प्रॉफिट तब कितने का?
250 का। तो मैंने कहा कि भाई सपोज सीपी था हमारे पास एक्स और एसपी था वाई, तो प्रॉफिट क्या होता है वाई माइनस एक्स। तो वाई माइनस एक्स मुझे दिया गया, वाई माइनस एक्स की वैल्यू मुझे दी गई है दो सौ पचास रुपए, राइट, दो सौ पचास रुपए। सी एंड डी कह रहे हैं बहुत सारे लोग यहाँ पर, कैन नॉट बी डिटरमिन्ड। अब ध्यान से समझना, कहानी में ट्विस्ट आने वाला है। दोनों को मैंने दस परसेंट से बढ़ाया। अब आप किसी भी चीज को दस परसेंट से बढ़ाओगे ना तो वो अपने आप की एक सौ दस परसेंट हो जाती है, यानी कि वन पॉइंट वन टाइम्स हो जाती है। एक सौ दस परसेंट का मतलब एक सौ दस बटा सौ, एक सौ दस बटा सौ का मतलब वन पॉइंट वन टाइम्स। इसको भी आपने एक सौ दस परसेंट, इसको भी आपने दस परसेंट से बढ़ाया तो ये भी अपने आप का एक सौ दस परसेंट हो जाएगा, यानी वन पॉइंट वन टाइम्स हो जाएगा। Now what will be the profit? Can I say कि profit now will be one point one Y minus one point one X. तो वन पॉइंट वन इज कॉमन, अंदर बचेगा y माइनस एक्स, जो कि हमें ऑलरेडी पता है कितना है टू फिफ्टी। तो it is eleven into twenty five which is two seventy five. तो निष्कर्ष क्या निकलता है यहां पर, अगर सीपी और एसपी सेम परसेंटेज से इंक्रीज या डिक्रीज किए जाते हैं तो वही परसेंटेज चेंज प्रॉफिट या लॉस में आता है, राइट। तो यहां पर क्या था कि सीपी और एसपी टेन परसेंट से बढ़े, है ना, तो आपको सीधे सीधे क्या करना था कि जो आपका प्रॉफिट है वो भी टेन परसेंट से बढ़ जाएगा। इसमें टेन परसेंट यानी इसमें पच्चीस रुपए आप बढ़ाओगे, इसका टेन परसेंट कितना है पच्चीस, तो कितना आ जाएगा टू सेवेंटी फाइव। आपको डायरेक्टली इस तरीके से आंसर इसका देना था और इसके पीछे का आइडिया क्या है वो मैंने यहां पर लिख दिया है। क्लियर? तो सी एन डी नहीं होगा इसका आंसर, टू सेवेंटी फाइव होगा। Is it clear to everyone? चलिए आगे देखिए। अब यहां पर कहानी थोड़ी अलग है, यहां पर परसेंट की बात हो रही है। पहले तो टू फिफ्टी प्रॉफिट दिया गया था पिछले वाले केस में, यहां पर क्या दिया गया है कि article is sold at twelve point five percent profit, right. What will be the profit और loss percent if CP and SP both are increased by ten percent? Yes, arithmetic questions बन जाता है, लैंग्वेज ओरिएंटेड Questions नहीं बनता है। और सर स्टार्टिंग में मॉक टेस्ट कब दूं, क्योंकि अभी आपसे दो चैप्टर पढ़ा हूँ, ratio proportion and percentage. Aman, आप जब आपका कम से कम आपको ये कॉन्फिडेंस आ जाए ना कि फिफ्टी सिक्सटी परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, तब आप मॉक टेस्ट स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले जैसे आपने दो चैप्टर पढ़ लिए ना, रेशियो प्रोपोर्शन एंड परसेंटेज, उनके जो सेक्शनल मॉक हैं, जैसे रेशियो की क्विज हुई, जो भी आपने प्लेटफॉर्म पर टेस्ट सीरीज वगैरह ले रखी है जो भी है, तो वहां पर क्विजेस दी जाती हैं सेक्शनल मॉक, है ना, चैप्टर वाइज, तो वो चैप्टर वाइज सेक्शनल मॉक आप अटेम्प्ट कर सकते हो, है ना। और जब कम से कम साठ परसेंट सिलेबस कंप्लीट हो जाए आपका, तब आप कंप्लीट मॉक स्टार्ट कर सकते हैं। ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट यस, देखो परसेंटेज प्रॉफिट की जब बात हो रही है ना तो वो डिपेंड करता है सीपीएसपी के रेशियो पर, राइट। तो अगर यहाँ पर साढ़े बारह परसेंट का प्रॉफिट है तो सीपीएसपी का रेशियो कुछ रहा होगा, सीपीएसपी का रेशियो कितना रहा होगा, साढ़े बारह परसेंट मतलब वन बाई एट, मतलब ये अगर आठ रुपए है तो ये नौ रुपए हो गया, है ना, एट इज टू नाइन। अब दोनों को मैंने दस परसेंट से बढ़ाया, आप ये समझना कि मैंने इसको भी टेन परसेंट से बढ़ाया, इसको भी टेन परसेंट से बढ़ाया। टेन परसेंट से बढ़ाने का मतलब है कि दोनों में वन पॉइंट वन से मल्टीप्लाई होगा, तो it is one point one times eight ये हो जाएगा, and this is one point one times nine, right. तो वन पॉइंट वन से वन पॉइंट वन तो कैंसिल हो गया, तो ultimately the ratio remain same. If the ratio remain same the percentage profit will also remain same. आप यहां पर भी देखेंगे तो परसेंटेज प्रॉफिट कितना होगा, वन बाई एटी तो होगा, वन का प्रॉफिट हो रहा है एट पर, दैट इज साढ़े बारह परसेंट। यस और नो? अब इसका मतलब क्या है, आपने दोनों क्वेश्चन से एक एक कॉन्सेप्ट सीखा। क्या सीखा? पहले वाले से सीखा कि अगर आपको प्रॉफिट दिया गया है, सीपी और एसपी में सेम परसेंट से इंक्रीज हुआ है, तो प्रॉफिट परसेंट में भी जो प्रॉफिट है, नॉट प्रॉफिट परसेंट, प्रॉफिट में भी उतने ही परसेंट से इंक्रीज हो जाएगा। जैसे यहाँ पर दोनों में टेन टेन परसेंट से इंक्रीज हुआ था तो प्रॉफिट भी टेन परसेंट से बढ़ गया, टू सेवेंटी फाइव आ गया। लेकिन वहीं पर आपको अगर इनिशियल प्रॉफिट परसेंट दिया गया हो और सीपीएसपी में चेंज दिया गया हो और जो कि सेम हो, तो प्रॉफिट परसेंट में कोई चेंज नहीं आएगा। प्रॉफिट में चेंज आता है, प्रॉफिट परसेंट में चेंज नहीं आता। Yes, is it clear? Yes, चलिए तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। On selling 17 articles for 720, a person incurred a loss equal to cost price of 5 articles. Find the CP of each article. Each article का सीपी क्या होगा बताइए। यस बच्चों, 17 आर्टिकल 720 रुपए में बेचने पर एक पर्सन को 5 आर्टिकल के कॉस्ट प्राइस के बराबर क्या हुआ, लॉस हो गया। एक आर्टिकल का सीपी क्या था? तो मैंने मान लिया कि एक आर्टिकल का सीपी, सीपी एक आर्टिकल का मैंने मान लिया एक्स, ठीक है, एक आर्टिकल का। अब 17 आर्टिकल आप इतने में बेच रहे हो तो लॉस क्या होता है? लॉस होता है सीपी माइनस एसपी। पहले तो ये ध्यान देंगे, लॉस दिया गया है ना, loss is CP minus SP. तो एक आर्टिकल का सीपी अगर एक्स है तो 17 आर्टिकल का कितना हो गया, सेवनटीन एक्स। 17 आर्टिकल का सीपी कितना हो गया, seventeen x, right. Minus SP, SP कितना होगा बताओ?
तो सेलिंग प्राइस हमें दिया गया सात सौ बीस रुपए, तो CP minus SP and that is equal to cost price of five articles. तो पांच आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस कितना होगा? Five x. यस, पांच आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस कितना होगा? Five x. यस और नो? तो seventeen x minus five x यानी कि ट्वेल्व एक्स, ट्वेल्व एक्स की वैल्यू किसके बराबर हो गई? सेवन ट्वेंटी के बराबर हो गई। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई? सिक्सटी हो गई। Value of x is what? Sixty, right. यही हमसे पूछा गया ईच आर्टिकल का सीपी, जो कि मैंने एक्स माना था और इसका आंसर मेरा आ गया साठ रुपए। चलिए आगे बढ़ते हैं, next question. Mohan bought 25 books for 2000 and sold them at a profit equal to selling price of 5 books. What is the selling price of one book? एक बुक का सेलिंग प्राइस क्या होगा? Okay, selling price of one book, ठीक है। तो same procedure you can follow, है ना, सेम प्रोसीजर आप लगा सकते हो। आपको एक बुक का सेलिंग प्राइस पूछा गया तो आपने एक बुक का सेलिंग प्राइस मान लिया एक्स, एक बुक का सेलिंग प्राइस मैंने मान लिया एक्स, ठीक है। पच्चीस बुक उसने दो हजार रुपए में खरीदी और उसको क्या हो रहा है यहाँ पर? प्रॉफिट हो रहा है। प्रॉफिट होता है एसपी माइनस सीपी। एसपी कितना होगा? बात हो रही है पच्चीस बुक की, तो एक बुक का सेलिंग प्राइस अगर एक्स है तो पच्चीस बुक का कितना हो गया? Twenty five x minus CP कितना हुआ? दो हजार रुपए। सीपी तो दो हजार दिया गया है ना मुझे, and this is profit, and the profit is equal to selling price of five books. तो पांच बुक का सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा? Five x. तो twenty five x minus five x मतलब ट्वेंटी एक्स की वैल्यू मुझे दी गई दो हजार, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई? सौ रुपए, and that is the required answer, hundred rupees, option A. Yes, very good Vivek, Ritika, well done, Indrajeet, Satyajit. चलो अगला देखें, अगला सवाल थोड़ा सा बड़ा दिखाई दे रहा है मुझे यहाँ पर। Cost price of sixteen apples is equal to selling price of ten apples. Cost price of twelve oranges is equal to selling price of sixteen oranges. Cost price of six mangoes is equal to selling price of four mangoes. Ratio of the cost price of one apple, one orange, one mango is one is to one is to two. Find the net profit percent on the sale of one apple, one, two orange and two mangoes. Okay, try कीजिए सभी लोग इसको।
हाँ जी, चलो हटाओ इसको, सॉल्व करते हैं साथ में मिलकर। देखो बात हो रही है एप्पल की। सबसे पहले एप्पल्स की अगर हम बात करें तो एप्पल के लिए क्या दिया गया है, cost price of 16 apples is equal to selling price of 10 apples, है ना। 16 का जो कॉस्ट प्राइस है वो 10 के सेलिंग प्राइस के बराबर है। तो मैंने आपको सीपीएसपी का रेशियो निकालना बताया था ना, सीपीएसपी का रेशियो डायरेक्ट कैसे निकालते हैं देखो, 16 एप्पल्स, सीपी के सामने क्या लिखा है 16, तो उसको एसपी के सामने लिख देंगे, और एसपी के साथ क्या लिखा है 10, उसको सीपी के साथ लिख देंगे। तो 10 बाई 16 हो गया ये, that means it is 5 by 8। Yes, this is 5 by 8। अच्छा, cost price of 12 oranges is equal to selling price of 16 oranges. तो हम बात कर रहे हैं ऑरेंजेस की, ठीक है, ऑरेंजेस की बात कर रहे हैं, ठीक है। कॉस्ट प्राइस ऑफ 12 ऑरेंजेस, तो सीपीएसपी का रेशियो आप निकालो इसके लिए भी उसी तरीके से। तो कॉस्ट प्राइस के साथ क्या दिया गया है 12, उसको एसपी के सामने लिख देंगे, ठीक है। और एसपी के साथ क्या दिया गया है 16, उसको सीपी के साथ लिख देंगे। So this is what 4 by 3, this becomes 4 by 3। And तीसरी चीज है यहां पर मैंगोज, ठीक है, मैंगोज। तो मैंगोज की बात करें तो सीपीएसपी का रेशियो आप देखो, एसपी के साथ क्या लिखा गया है, एसपी के साथ लिखा गया है 4, तो उसको सीपी के सामने लिख दिया, और सीपी के साथ क्या लिख दिया गया है 6, तो उसको एसपी के सामने लिख दिया। तो this is 2 by 3। अब आप एक बात पर ध्यान दीजिए, यहां पर दिया गया है cost price of ratio of cost price of one apple one orange one mango is one is to one is to two, है ना। Okay, one is to one is to two का रेशियो है, मतलब कि ये, ये और ये, इन दोनों, इन तीनों का रेशियो, एप्पल, एक एप्पल का सीपी, एक ऑरेंज का सीपी और एक मैंगो का सीपी, इनका ratio one is to one is to two होना चाहिए। तो हाँ okay, one is to one is to two अगर मुझे बनाना है तो मैं कैसे बनाऊंगा बताइए? One is to one is to two कैसे बनाऊंगा? तो सबसे पहले मैं उसके लिए इन दोनों को इक्वल बनाऊंगा। इन तीनों को इक्वल हम कैसे बना सकते हैं? पांच, चार और दो का जो एलसीएम है उसके बराबर बना सकते हैं। पांच, चार, दो का एलसीएम क्या होता है? बीस। तो बीस बनाने के लिए मैं इसको क्या करूंगा, ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई करूंगा? चार से, ठीक है, ऊपर नीचे चार से मल्टीप्लाई किया। इसको बीस बनाने के लिए पांच से मल्टीप्लाई किया ऊपर नीचे, इसको बीस बनाने के लिए ऊपर नीचे दस से मल्टीप्लाई कर दिया। अब मैंने देखा कि ये बीस हो गया, ये भी बीस हो गया और ये भी बीस हो गया, लेकिन मुझे ये नहीं चाहिए था, मुझे one is to one is to two का रेशियो चाहिए था। मतलब ये दोनों तो इक्वल होने चाहिए पर ये डबल होना चाहिए, तो इसको डबल कर दो, ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दो। अब आप देखो कि ये बीस, ये बीस और ये बन जाएगा चालीस। तो one is to one is to two का रेशियो बन गया कि नहीं बन गया? यस। तो इसके लिए सीपी और एसपी कितना आ गया? बीस और बत्तीस। इसके लिए सीपी और एसपी कितना आ गया? बीस और पंद्रह। और इसके लिए सीपी एसपी कितना आ गया? चालीस और साठ। यस, बात क्लियर है? अच्छा, अब इसके आगे मुझे दिया गया है what is the net profit percent on the sale of one apple, two orange and two mangoes. तो देखो सीपी और एसपी देखो, सीपी देखो कितना आएगा, वन एप्पल, वन एप्पल का सीपी कितना है? बीस रुपए प्लस टू ऑरेंज, एक ऑरेंज बीस रुपए का बिकता है तो दो ऑरेंज कितने के बिकेंगे? दो इंटू बीस, एंड टू मैंगोज तो टू इंटू फोर्टी, तो कितना हो गया देखो अस्सी, अस्सी प्लस चालीस एक सौ बीस प्लस बीस एक सौ चालीस। और एसपी कितना आएगा? वन एप्पल, वन एप्पल का एसपी कितना हो गया? बत्तीस रुपए प्लस टू ऑरेंजेस यानी two into fifteen plus two mangoes यानी two into sixty. So we can say it is one twenty plus thirty, one fifty, one fifty plus thirty two is one eighty two, right? So there is a profit, and how much is the profit? forty two का प्रॉफिट है, इन दोनों का डिफरेंस कितना है? forty two। तो परसेंटेज प्रॉफिट अगर मैं निकालूंगा तो कितना आएगा? forty two का प्रॉफिट है किस पर? one forty पर, forty two by one forty into hundred, तो इससे क्या है three times three into ten, thirty percent. कितना आएगा? थर्टी परसेंट। क्लियर है? चलिए आगे देखो, Profit earned when an article is sold for 800 is 20 times the loss incurred when it is sold at 275. ठीक है, at what price should the article be sold if it is desired to make a profit of 25%? ठीक है, चलो हाँ जी, तो सबसे पहले हम यहाँ पर सीपी निकालेंगे और वो कैसे निकाल सकते हैं, इसके दो रास्ते हैं। पहला रास्ता है कि आप बिल्कुल बेसिक से करो, है ना। बेसिक से आप अगर इसको करोगे तो कैसे करोगे बताओ, बेसिक से इसको कैसे करेंगे। देखो सीपी मुझे नहीं पता, लेट सपोज सीपी मैंने मान लिया एक्स, सीपी मैंने एक्स मान लिया, ठीक है। सपोज कर लो कि सीपी जो है एक्स है, तो profit earn when the article is sold for 800, profit is nothing but SP minus CP, है ना। Profit is nothing but SP minus CP. Article is sold for 800, मतलब इतने में बेचा गया, मतलब ये एसपी है, है ना। तो SP is what 800 minus CP is what X, and this profit is 20 times, किसका 20 टाइम्स भाई, 20 times the loss incurred when it is sold for 275। Loss क्या होता है, सीपी माइनस एसपी। सीपी तो मेरे पास एक्स है और एसपी कितना है 275, तो सीपी माइनस एसपी क्या हो गया मेरे पास, लॉस हो गया, राइट। अब 20x प्लस एक्स हो गया 21x, and this is equal to 800 plus 20 into this, इसका डबल कितना होता है 550, uh, तो 5500 प्लस 800 is what 6300। तो x की वैल्यू आ जाती है बच्चों 300, यानी कि मेरे पास सीपी मुझे मिल गया 300 रुपए। और अब मैं चाहता हूं इसको 25% के प्रॉफिट पर बेचना, तो मैं इसमें 25% बढ़ाकर बेचूंगा। तो कितने पर बेचूंगा, इसका 25% हो गया 25 इंटू तीन पचहत्तर, पचहत्तर जोड़ दो यानी 375, ठीक है, 375, राइट। ये चीज। दूसरा रास्ता इसमें क्या हो सकता है वो समझो जरा। एक तो मैंने ये इक्वेशन बना के किया, बिना इक्वेशन के कैसे करूंगा देखो, without equation if you want to go, आप इसको किस तरीके से कर सकते हैं। देखो यहां पर होगा सीपी कहीं ना कहीं, अगर आप 800 रुपए में बेच रहे हो ना तो आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो 800 प्राइस हो गया यहां पर, ये हो गया 800, तो आपको जो प्रॉफिट हो रहा है। और जब आप इसे 275 में बेच रहे हो तो आपको लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है, तो यानी आप सीपी से नीचे बेच रहे हो, है ना। तो 275 में आप बेच रहे हो तो आपको लॉस हो रहा है, यानी 800 रुपए में बेच रहे हो मतलब आपको प्रॉफिट हो रहा है, मतलब जो 800 रुपए वाला प्राइस है वो सीपी से बड़ा है, और 275 में बेचने पर लॉस हो रहा है मतलब 275 सीपी से छोटा है। तो यहाँ पर जो प्रॉफिट हो रहा है ना वो कितना हो रहा है, suppose this profit is, suppose this profit is 20 times this loss, तो ये अगर लॉस है वाई तो ये प्रॉफिट कितना हो जाएगा 20y, है ना। अगर ये यहां पर लॉस हो रहा है वाई तो ये प्रॉफिट कितना हो जाएगा 20y। तो इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस कितनी हो गई 20y प्लस वाई, यानी 21y, जो कि किसके बराबर होना चाहिए, इन दोनों के डिफरेंस के बराबर, क्योंकि इन दोनों पॉइंट्स के बीच में दूरी कितनी है, इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस कितना हो गया 525, 525, यानी इन दोनों का जो, जो डिस्टेंस है वो 21y है, जो किसके बराबर है 525 के बराबर है। इक्कीस इंटू दो बयालीस, इक्कीस इंटू पांच एक सौ पांच, वाई की वैल्यू 25 आ गई, यानी मुझे सीपी मिल जाएगा 275 से वाई ऊपर, यानी 275 से 25 ऊपर, यानी सीपी मेरे पास आ जाएगा 300 रुपये आ जाएगा। और इस पर आप चाहते हो 25% का प्रॉफिट, यानी 25 इंटू तीन पचहत्तर, इसमें बढ़ा दो तो 375 में आप इसको बेचोगे। यस, इस तरीके से भी आप इस सवाल को कर सकते हैं। चलो आगे बढ़ेंगे, तो इस टेक्निक को हम यूज करेंगे और आगे आगे आपको पता चलेगा, मजा आएगा। और सेकंड वाली जो टेक्निक है, loss incurred by selling an article for 800 is 23% more than profit gained by selling the same article for 1246. Okay, find the cost price of this article. इस आर्टिकल का कॉस्ट प्राइस क्या है? यस बच्चों बताइए, सवाल टफ है ना, क्योंकि वहां पर तो 20 टाइम्स दिया गया था, यहां तो 23% मोर दिया गया है। ये तो खतरनाक सवाल है, है ना। पर इस खतरनाक सवाल को भी आसान से आसान तरीके से किस तरीके से किया जाता है, चलिए वो देखते हैं। देखो 800 रुपए में बेचने पर आपको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, यानी कि अगर यहां पर सीपी आपका एग्जिस्ट करता है इस जगह तो 800 रुपया उससे कम होगा, है ना, क्योंकि 800 रुपए में बेचने पर आपको घाटा हो रहा है तो 800 इससे कम होगा ना।
और 1246 में बेचने पर आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो 1246 इससे ऊपर होगा। यस, 1246 क्या हो गया, सीपी से ऊपर होगा, तभी तो प्रॉफिट हो रहा है, सीपी से ज्यादा है 1246 वाला पॉइंट। तो यहाँ पर जो प्रॉफिट हो रहा है आपको, लेट सपोज कि यहाँ जो लॉस हो रहा है वो 100 रुपए का हो रहा है, सपोज आपको 100 रुपए का घाटा हो रहा है, इन दोनों के बीच का अंतर सौ, सौ रुपए है, तो यहाँ जो प्रॉफिट होगा वो इससे 23% ज्यादा है, मतलब ये 123 रुपए होगा। यस, तो हम ये कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच की दूरी जो है वो 223 यूनिट है, इन दोनों का सम, और वो किसके बराबर होगी, इन दोनों के डिफरेंस के बराबर। और इन दोनों का डिफरेंस कितना है, 446। इन दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 446, यानी हमारे लिए 223 यूनिट की वैल्यू किसके बराबर, 446 के बराबर। तो एक यूनिट की वैल्यू किसके बराबर, 2 के बराबर। एक यूनिट किसके बराबर हो गया, 2 के बराबर। एक यूनिट 2 के बराबर हो गया तो 100 यूनिट किसके बराबर हो गया, 200 के बराबर हो गया क्या नहीं हो गया भाई? जब एक यूनिट 2 के बराबर हो गया तो 100 यूनिट की वैल्यू 200 बराबर हो गई, तो 800 प्लस 200 सीपी कितना हो गया, 1000 रुपए। खत्म कहानी। बताइए आप वैसे करके देखो। अच्छा मैंने उल्टा कर दिया क्या इसको, क्या मैंने उल्टा कर दिया इसको? अच्छा लॉस इज 23% मोर। अच्छा भाई ठीक है, तो मैं इसको दोबारा कर देता हूं एक बार, उल्टा कर दिया मैंने। सीपी पहले केस में जो है लॉस हो रहा है कितने पे, कितने पे बेचने पर, 800 रुपए में बेचने पर, और दूसरे केस में आप बेच रहे हो 1246 पर, so there is some profit you are gaining. So हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो लॉस हो रहा है वो इससे 23% ज्यादा है, तो प्रॉफिट इज सपोज 100 रुपए, सो ये कितना हो गया 123 रुपए। तो हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो डिफरेंस है वो 223 यूनिट का है, 223 units, and that is equal to इन दोनों का डिफरेंस 446। तो 223 यूनिट की वैल्यू 446 के बराबर है, 223 इज इक्विवेलेंट टू 446, तो 1 यूनिट इज इक्विवेलेंट टू 2। एक यूनिट किसके बराबर हो गई, 2 के बराबर हो गई। जब एक यूनिट 2 के बराबर हो गई तो ये कितना हो गया, 200 यूनिट, 100 की वैल्यू 200 हो गई, यानी कि सीपी जो है 1246 से 200 रुपए कम होगा, तो 1046 हो जाएगा। ये मेरा आंसर हो गया, ठीक है, यस 1046। तो ये वाला मेथड क्लियर है सभी को, लाइन बनाकर इस तरीके से करने वाला बिना इक्वेशन, क्योंकि ये वाला सवाल इक्वेशन से काफी मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर 2 टाइम्स 20 टाइम्स ऐसी कंडीशन ना देकर एक परसेंटेज दिया गया है, है ना। तो बेसिक से आप करोगे तो आप खुद ट्राई करके देख लेना, काफी टफ लगेगा आपको। अगला देखो, ratio of loss incurred by selling an article for 820 and profit gained by selling the article for 957 is to 6. Find the cost price of this article. बताइए, Yes, what is the cost price of this article? 890 विवेक का आंसर है यहां पर 890। देखो loss incurred by selling an article for 820, that means 820 में बेचने पर आपको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। 820 रुपए में बेचने पर लॉस हो रहा है, मतलब ये 820 वाला प्राइस पॉइंट है ना, वो सीपी से नीचे है। और 950 में बेचने पर आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो 950 जो है इससे ऊपर है। तो ये जो लॉस हो रहा है और जो प्रॉफिट हो रहा है, इनका रेशियो मुझे दिया गया है सेवन इज टू सिक्स। मतलब यहां पर सपोज लॉस हो रहा है सेवन एक्स का, तो यहां पर लॉस या सात यूनिट का, तो ये छह यूनिट का प्रॉफिट होगा यहां पर, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना हो गया, सात और छह तेरह यूनिट, जो किसके बराबर हो गया, इन दोनों के डिफरेंस के बराबर। What is the difference, 130। तो भाई तेरह यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, 130 के बराबर। तेरह यूनिट 130 के बराबर हो गया, तो एक यूनिट 10 के बराबर हो गया। जब एक यूनिट 10 के बराबर हो गया तो सात यूनिट 70 के बराबर हो गया। सात यूनिट 70 के बराबर हो गया, मतलब सीपी कितना हो गया, इससे 70 रुपए ऊपर, तो सीपी कितना हो गया, 820 प्लस 70 यानी 890 रुपए। Yes, 890 is right answer. Clear है सभी को, 890। भाई अभी कहानी शुरू हुई है, अभी आपको एंड तक बने रहना है सेशन में, है ना। और अभी भी आप जितने भी लोग देख रहे हैं इस सेशन को एक बार शेयर कर दें, क्योंकि अभी तो शुरुआत है सिर्फ, मेन कहानी तो अभी आगे आएगी। अगला देखो, A dealer sold a bicycle at a profit of 10%. Had he bought the bicycle at 10% less price and sold it at a price of 60 more, 10% कम में खरीदता और 60 रुपए ज्यादा में बेचता तो उसको 25% का गेन होता, ठीक है। तो what is the cost price of this bicycle? Okay, ये क्या हो रहा है, कट रहा है सवाल थोड़ा सा, है ना। हाँ जी, देखो पहले केस में क्या हो रहा है, टेन परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है और दूसरे केस में पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। परसेंटेज वैल्यूज पर नजर रखिए बस। शिव ठाकुर जी, एक्चुअली राजस्थान पुलिस के लिए मैं तैयारी कराता नहीं हूँ, तो मुझे इतना उसका आइडिया नहीं है कि पेपर का पैटर्न चेंज होना चाहिए, क्या होना चाहिए, पैटर्न करंटली क्या है, तो मैं उसके बारे में क्या ही बोलूँ, है ना। फिलहाल तो सबसे ज़्यादा चेंज जो होता है वो बैंकिंग के पैटर्न में ही होता है, हर साल कुछ ना कुछ नया आ जाता है। तो यहाँ तो लोग चेंज से परेशान हैं और आप ये कह रहे हो कि चेंज करें पैटर्न को, है ना। बैंकिंग वाले बेचारे चेंज से परेशान हैं। परसेंटेज प्रॉफिट पहले केस में टेन परसेंट का है, तो आप देखो सीपी और एसपी का रेशियो क्या बनेगा, सीपी इज टू एसपी। अगर टेन परसेंट का प्रॉफिट है that means ten is to eleven का रेशियो बनेगा फर्स्ट केस में, और सेकंड केस में उसे गेन हो रहा है पच्चीस परसेंट का, that means one by four का गेन है, मतलब चार रुपए की चीज को वो एक रुपए बढ़ाकर बेच रहा है, पांच में बेच रहा है, फोर इज टू फाइव का रेशियो बनेगा। यस, सेकंड केस में फोर इज टू फाइव का रेशियो बनेगा। अब कंडीशन ये है कि जो कॉस्ट प्राइस है, had he bought the bicycle at ten percent less price, मतलब सीपी में दस परसेंट का डिक्रीज होना चाहिए, राइट। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि इन दोनों का जो रेशियो होना चाहिए ना, वो क्या होना चाहिए, टेन बाई नाइन होना चाहिए, दस रुपए में एक का। पर मुझे तो टेन बाई नाइन दिखता नहीं है, टेन बाई नाइन दिया गया होता तो कितनी बढ़िया कंडीशन होती, सब कुछ दिया गया उसी तरीके से सारी चीजें सही होती हैं, लेकिन टेन बाई नाइन अगर नहीं दिया गया है तो मैं इसको टेन इज टू नाइन बना सकता हूं। कैसे? देखो कोई भी रेशियो आप बनाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको चीजों को इक्वल बनाना पड़ेगा। तो इन दोनों को इक्वल कैसे बनाएंगे, दोनों का एलसीएम है बीस, तो बीस बनाने के लिए यहाँ दो से मल्टीप्लाई कर दिया या पांच से मल्टीप्लाई कर दिया, तो अभी हमने देखा कि ये कितना हो गया बीस और ये पांच इंटू चार बीस। अब मुझे टेन इज टू नाइन का रेशियो चाहिए तो टेन का मल्टीप्लाई यहाँ कर देता हूँ, नाइन का मल्टीप्लाई यहाँ कर देता हूँ, राइट। तो ये हो गया twenty, twenty into ten two hundred, twenty into eleven two twenty, ये forty five into four one eighty और ये फोर्टी फाइव इंटू फाइव कितना हो गया टू ट्वेंटी फाइव, राइट। तो ये जो टेन परसेंट वाली कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो जाती है। और सेलिंग प्राइस में उसने कितने का चेंज किया है, साठ रुपए का, है ना। He sold it at sixty more, मतलब ये जो पांच यूनिट की वैल्यू है ना वो साठ के बराबर है, तो एक यूनिट की वैल्यू बारह के बराबर हो गई। जब एक यूनिट की वैल्यू बारह के बराबर हो गई तो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस कितना था, दो सौ रुपए। दो सौ यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो सौ इंटू बारह यानी कि चौबीस सौ रुपए। यस, बात समझ में आ रही है कि नहीं? पूरा खेल रेशियो का है, कोई एक्स वैक्स मानने की जरूरत नहीं है अगर आपके रेशियो के कॉन्सेप्ट क्लियर है तो।
अगला देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखिए जरा। शिव ठाकुर जी, आप अपनी बात किसी ऐसे चैनल पर जाकर कहेंगे जहाँ पर राजस्थान एग्जाम्स की तैयारी हो रही है, तो थोड़ा ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। हाँ जी, अगला सवाल देखें। A person bought some articles at 23 for rupees 20 and sold them at the rate of 20 for rupees 23. Find his profit or loss percent. तो ध्यान से बात को समझना, 23 फॉर रुपीज 20 मतलब 20 रुपए में आपको मिलने वाले हैं 23 आर्टिकल, यानी एक आर्टिकल की जो कीमत है, देखो अल्टीमेटली मुझे प्रॉफिट या लॉस परसेंट निकालना है तो वो सीपीएसपी के रेशियो पर डिपेंड करता है, तो सीपीएसपी का रेशियो मैं निकालूँगा। तो देखो सबसे पहले 23 आर्टिकल आप 20 रुपए में खरीदते हो, यानी एक आर्टिकल कितने में खरीदोगे भाई? बचपन में आप खरीदते थे ना, आपके बचपन तो पता नहीं अभी आया होगा, हम तो अपने बचपन में खरीदते थे एक रुपए की चार टॉफी, एक रुपए की चार टॉफी मतलब एक टॉफी की कीमत कितनी हो गई, एक बटा चार, यानी पच्चीस पैसे हो गई। तो इसी तरीके से आप तेईस आर्टिकल जब बीस में खरीद रहे हो तो एक आर्टिकल की कीमत कितनी हो गई, बीस अपॉन तेईस, एक आर्टिकल इतने का हो गया ना, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी थ्री का। भाई तेईस आर्टिकल बीस रुपए के, तो एक आर्टिकल कितने का, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी थ्री का। और जब आप बेच रहे हो तो उल्टा कर दे रहे हो, यहाँ पर तेईस रुपए में बीस आर्टिकल बेच रहे हो आप, है ना, तेईस रुपए में सिर्फ बीस आर्टिकल आप बेच रहे हो, तो एक आर्टिकल का सेलिंग प्राइस कितना हो गया, ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी, एक आर्टिकल का ये हो गया सेलिंग प्राइस, राइट। सो अगर मैं इनका रेशियो निकालूं तो इन दोनों क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूं, ये हो जाएगा चार सौ और twenty three into twenty three five क्या होता है, ट्वेंटी नाइन, फाइव ट्वेंटी नाइन। चार से देखो परसेंटेज निकालना है तो सौ पर निकालना बहुत आसान होता है, तो सौ बनाने के लिए इसको चार, चार से कैंसिल किया सौ बार, इस ये कैंसिल ना हो तो भी काट दो, चार इंटू एक चार, चार इंटू तीन बारह, चार इंटू दो आठ, पॉइंट टू फाइव। तो कहना इससे कि सौ पर सौ रुपए की चीज को इतने में बेच रहे हो तो कितने का प्रॉफिट है, thirty two point two five percent का। There is a profit of thirty two point two five percent, यानी option D is correct. Clear है? यस। अगला सवाल देखो, a person bought some articles at the rate of 3 for rupees 10 and double the number of articles at the rate of 4 for rupees 13. He sold all the articles at this rate 12 for rupees 59. Find the profit or loss percent.
उसने कुछ आर्टिकल खरीदे at the rate of three for rupees ten. मैंने कहा कि एक ही आर्टिकल मान लेता हूं, कुछ का मतलब क्या, एक मान लो, है ना। तो हमने कहा कि एक आर्टिकल की कीमत कितनी हो गई, टेन बाय थ्री। एक आर्टिकल की कीमत क्या हो जाती है, टेन बाई थ्री। भाई तीन आर्टिकल आप खरीद रहे हो दस रुपए में, तो एक आर्टिकल कितने में खरीद रहे हो, टेन बाई थ्री में। And double the number of articles at this rate, यानी एक आर्टिकल की कीमत कितनी हो जाती है, थर्टीन बाई फोर। और आपने डबल आर्टिकल खरीदे यहां पर, है ना, डबल आर्टिकल खरीदे यानी कि दो आर्टिकल खरीदे, तो दो आर्टिकल की कीमत इतनी हो गई। तो this is your overall CP, ये टोटल सीपी आ गया आपका। मुझे सीपी एसपी के रेशियो से मतलब है तो मैं डायरेक्ट वही निकालता हूं, है ना, क्यों इस कैलकुलेशन के चक्कर में पड़ूंगा। ठीक है, यस और नो, ये बात क्लियर है सभी को। एक आर्टिकल उसने यहां खरीदा, दो यहां पर खरीदे, यानी टोटल उसके पास आर्टिकल कितने, तीन, तो वो बेचेगा तीन। किस रेट पर बेचेगा, फिफ्टी नाइन बाई ट्वेल्व की रेट से, फिफ्टी नाइन बाई ट्वेल्व की रेट से। और कितने आर्टिकल बेच रहा है, तीन आर्टिकल, तो तीन आर्टिकल का सेलिंग प्राइस इतना हो गया। भाई एक का कितना हो गया, फिफ्टी नाइन बाई ट्वेल्व, और उसके पास तीन आर्टिकल हैं तो तीन का निकाल दिया इंटू थ्री करके। यस, तो बस अब कुछ नहीं करना आपको, थोड़ा सा सॉल्व करना है और कुछ नहीं। देखो दो से काट दो इसको दो बार, तीन से काट दो इसको चार बार। इनका एलसीएम मैंने लिया तीन और दो का एलसीएम हो गया छह, ठीक है, तो ये बीस और ये उनतालीस यानी फिफ्टी नाइन, और ये कितना हो गया फिफ्टी नाइन बाई फोर। तो can I say this is fifty nine, fifty nine cancel, cross multiply किया तो फोर इज टू सिक्स आ गया रेशियो, यानी टू इज टू थ्री आ गया। टू इज टू थ्री का मतलब there is a profit of one over two, one by two, यानी फिफ्टी परसेंट का आपको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। Fifty percent profit, that means option B is correct. ठीक है ना, यस।
अगला सवाल देखो, A man purchases some toffees at the rate of 11 for rupees 10 and same quantity, same quantity, पिछले वाले में था डबल, यहां पर है same quantity at the rate of 9 for rupees 10. He sells all the toffees at the rate of 1 for rupees 1. एक रुपए में एक टॉफी बेच रहा है। So find the profit और लॉस परसेंट इन होल ट्रांजैक्शन। तो जैसे आपने पिछला वाला किया, इसको भी सॉल्व करो फटाफट और इसका आंसर बताओ। हम्म, तो अल्टीमेटली मुझे मतलब किससे है, सीपी और एसपी के रेशियो से, ठीक है। सीपी एसपी का रेशियो मैं कैसे निकालूंगा, तो सबसे पहले 11 फॉर रुपीज 10, यानी एक टॉफी की कीमत कितनी हो गई, 10 बाई 11। तो सपोज उसने एक ही टॉफी खरीदी यहाँ पर, और एक ही टॉफी उसने इस रेट पर खरीदी, मतलब इसका एक टॉफी की कीमत कितनी हो गई, 10 बाई 9। अब उसके पास कितनी टॉफी है, दो टॉफी है उसके पास, दो टॉफी है, वो एक टॉफी एक रुपए में बेचता है, तो दो टॉफी कितने में बेचेगा, दो रुपए में बेचेगा, मतलब सेलिंग प्राइस कितना हो गया, दो रुपए, सेलिंग प्राइस हो गया दो रुपए। इनका रेशियो निकाल लो कितना हो गया, नाइनटी वन टेन, यानी two hundred upon ninety nine is to two, cross multiply कर देंगे, कितना होगा, two hundred is to one ninety. रे मल्टीप्लाई क्या करना, पहले काट दो इसको, दो से काट दिया एक बार, दो से काट दिया सौ बार, सो this is hundred is to ninety nine, यानी आपको एक परसेंट का लॉस हुआ, तो one percent loss, option A is correct answer. Clear है, वन परसेंट लॉस। अगला सवाल, A sold to B certain number of items at 3 for rupees 1. Later on, B sold all the items back to A at 4 for rupees 1, thereby losing rupees 12. Find the number of items bought by B. Yes. अरे राहुल भैया इतनी बड़ी उपाधि मत दो, किंग ऑफ मैथ्स क्या होता है, तो हम क्वांट पढ़ा रहे हैं, मैथ्स तो भी पढ़ भी नहीं रहे हम। हाँ जी, A sold to B certain number of items at 3 for rupees 1. अच्छा, उसके बाद बी ने all the items back to A बेच दिए 4 for rupees 1, यानी वन बाई फोर के रेट पर, thereby losing rupees 12. Find the number of items bought by B. तो देखो बी को क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। मैं अगर बी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूंगा, बी को लॉस हो रहा है 12 रुपए का, है ना। बी ने आर्टिकल कितने में खरीदे थे, बी के लिए कॉस्ट प्राइस था कितना, एक आर्टिकल की कीमत थी वन बाई थ्री, है ना, एक आर्टिकल की कीमत थी वन बाई थ्री। तो अगर उसने एन आर्टिकल्स खरीदे तो one by three into N हो जाएगा सीपी, है ना। एक आर्टिकल की कीमत थी वन बाई थ्री, मतलब बी ने ए से खरीदे ना, ए ने उसको कितने बेचे हैं वन बाई थ्री के रेट पर, एन आर्टिकल बेचे तो एन आर्टिकल की कीमत लिख दो one by three into N. Selling price कितना होगा, सेलिंग प्राइस होगा जब बी ए को वापस बेचता है तो वन बाई फोर के रेट पर बेचता है, कितने आर्टिकल्स, एन आर्टिकल्स, है ना। इसको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है तो लॉस क्या होगा, सीपी माइनस एसपी। तो CP is one by three N and SP is one by four N, and this loss is equal to what, बारह रुपए, ट्वेल्व रुपीज। तो भाई ये कितना हो जाएगा, N by twelve and this is equal to twelve, so N must be twelve into twelve which is what, one forty four. So the answer for this is what, one forty four, option B. Clear है? चलिए आगे बढ़ेंगे, next question. A person bought some articles at 5 for rupees 1 and triple the previous number of, uh, previous amount at 4 for rupees 1. While selling 25% of the total articles are found damaged and unfit for selling. 25% article तो बेकार हुए भाई, है ना, बेचे ही नहीं जा सकते। How many articles per 28.5 should he sell or should be sold so that there is an overall profit of 20%? Person चाहता है कि ओवरऑल प्रॉफिट 20% का हो, तो 28.5 में उसे कितने आर्टिकल बेचने चाहिए? अच्छा भाई, ओके। तो देखो एक आर्टिकल सपोज उसने यहां खरीदा और तीन आर्टिकल यहां पर खरीदे, मतलब टोटल उसने चार आर्टिकल खरीद लिए। एक बटा पांच के रेट से, एक बटा पांच के रेट से उसने खरीदा एक article and triple the previous amount, मतलब तीन आर्टिकल खरीदे एक बटा चार के रेट से, एक बटा चार के रेट से उसने कितने आर्टिकल खरीदे, तीन आर्टिकल खरीदे, ठीक है, यस। तो ये हो गया उसका CP, right, CP, this is CP, ऐसे लिख दूं, और यहां लिखूंगा मैं एसपी।
तो एसपी क्या होगा, देखो एक आर्टिकल 25% आर्टिकल डैमेज हो गए and they are unfit for selling, तो उसके पास आर्टिकल कितने बचे? वो उसके पास चार आर्टिकल थे ना, एक यहाँ खरीदा था, तीन यहाँ खरीदे, तो उसके पास चार आर्टिकल थे। अब 25% डैमेज भी हो गए तो उसके पास कितने बचे? चार में से एक डैमेज हो गया, मतलब तीन आर्टिकल वो बेच पाएगा, ठीक है, तीन आर्टिकल वो बेच पाएगा, ठीक। अब how many articles पर 28.5 must be sold so that there is an overall profit of 20%. Overall profit 20% का हो। अब वो तीन आर्टिकल बेच रहा है, तो लेट सपोज जो रेट है, rate of the article, let suppose how many, how many को आप रिप्लेस कर दो एन से, हाउ मेनी को रिप्लेस किया मैंने एन से सपोज, है ना, तो एन आर्टिकल्स पर 28.5 मतलब एक आर्टिकल की कीमत कितनी हो गई 28.5 बाई एन, एक आर्टिकल की कीमत कितनी हो गई 28.5 बाई एन, और उसको कितने बेचने हैं तीन आर्टिकल, तो तीन आर्टिकल की सेलिंग प्राइस इतनी हो गई इंटू थ्री, है ना। हाउ मेनी, हाउ मेनी मतलब एन, सपोज एन है, एन की वैल्यू आपको निकालनी है, तो पर 28.5 मतलब एक आर्टिकल की कीमत हो गई 28.5 बाई एन, और आप बेच रहे हैं तीन आर्टिकल, तो इंटू थ्री आपने कर दिया, तो that becomes selling price of three articles. And overall profit must be 20%। 20% profit का मतलब वन बाई फाइव का प्रॉफिट, मतलब ये पांच रुपए है तो सेलिंग प्राइस छह रुपए होना चाहिए, ठीक है। इसको सॉल्व कर लो थोड़ा सा, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, चार प्लस पंद्रह उन्नीस, है ना, उन्नीस अपॉन बीस, नाइनटीन बाई ट्वेंटी, अपॉन में क्या होगा 28.5 का डबल क्या होता है भाई 57, 57 बाई टू लिख दूं मैं इसको, 57 बाई टू एन इंटू क्या three, and that is equal to five by six, right. तो टू एन ऊपर पहुंच गया, nineteen into two n upon twenty into fifty seven into three and that is equal to five by six. तो नाइनटीन से गया ये थ्री टाइम्स, थ्री से चला गया टू टाइम्स, टू से चला गया टेन टाइम्स, ठीक, टू से चला गया five times, five into three fifteen, fifteen into five seventy five, तो एन की वैल्यू मेरे पास आ गई सेवेंटी फाइव, वही मेरा आंसर है, ठीक है। So the answer for this question is seventy five, option C, ठीक है। पेशेंस का काम था थोड़ा सा सवाल सॉल्व करने में। यस, चलिए आगे बढ़ते हैं। SP of a book is eleven by two times to the discount offer, okay, of the discount offer, not to, and discount percentage is equal to profit percent. It is given that discount is 240. Find the CP of the book. Okay भाई, बताइए जरा।
हाँ जी, हाँ खराब हुआ ना सत्यम, यहाँ पर एक आर्टिकल खराब हो गया। देखो उसके पास टोटल कितने आर्टिकल थे, एक प्लस तीन टोटल चार आर्टिकल थे कि नहीं थे उसके पास। तो उसमें से अगर एक खराब हो गया, बिकॉज पच्चीस परसेंट खराब हुआ मतलब एक खराब हो गया चार में से, तो आप कितने बेच पाओगे, तीन। तो इसलिए तो मैंने यहाँ पर तीन आर्टिकल का सेलिंग प्राइस निकाला है, है ना। You are selling only three out of four. SP of the book is eleven by two times the discount offered, ठीक है, and discount percentage is equal to profit percent, ठीक है। Discount is given to you, CP हमें बताना है। तो लेट सपोज देखो तीन चीजें होती हैं, सीपी, एमपी, एसपी, इसके अलावा और कोई चीज होती नहीं, इन तीनों के अलावा और कोई प्राइस नहीं होता। ये तीन प्राइस मैंने लिखे। Selling price is eleven by two times the discount offer. तो मैंने कहा कि भाई सेलिंग प्राइस, जैसे सपोज डिस्काउंट है ग्यारह रुपए का, तो सेलिंग प्राइस इसका eleven by two times, eleven by two इसका आप निकालोगे, सॉरी दो रुपए का, इसको मैंने माना दो रुपए का, दो रुपए का अगर डिस्काउंट है तो इसका इलेवन बाई टू कितना हो गया, ग्यारह रुपए। तो दैट इज सेलिंग प्राइस। इस तरीके से मैं लिख सकता हूं, यस और नो। भाई जो भी डिस्काउंट है उसका इलेवन बाई टू टाइम्स है सेलिंग प्राइस, तो अगर डिस्काउंट दो रुपए है तो सेलिंग प्राइस ग्यारह रुपए होगा, है ना। तो यानी कि यहां पर कितना आएगा, तेरह रुपए आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो तेरह में से दो घटाएंगे तभी तो ग्यारह आएगा। अच्छा, डिस्काउंट इज टू फोर्टी, उसकी बात तो बाद में करेंगे। आ, आगे क्या दिया, discount percentage is equal to profit percent. Discount percentage क्या होता है भाई? डिस्काउंट परसेंटेज होता है डिस्काउंट अपॉन मार्क प्राइस, और प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, प्रॉफिट अपॉन कॉस्ट प्राइस। तो लेट सपोज सीपी मैंने मान लिया कुछ समय के लिए एक्स, ठीक है, तो प्रॉफिट कितना हो गया, इलेवन माइनस एक्स। तो मैं अगर इसको एक्स मान लेता हूं, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, profit is eleven minus x, SP minus CP, and profit percent क्या होगा, SP minus CP upon CP, right. तो यहां से ये एक्स की वैल्यू मैं निकाल सकता हूं कि नहीं, मतलब यहां से मैं सीपी निकाल सकता हूं। तो सीपी कितना आ जाएगा, तो सीपी आ जाएगा, देखो ये हो गया टू एक्स, टू एक्स बराबर thirteen into eleven one forty three minus thirteen x, yes.
So two x plus thirteen x मिलकर कितना हो गया fifteen x, and that is equal to one forty three. So x की वैल्यू आ गई one forty three by fifteen units, है ना। अब मुझे यहां पर क्या दिया गया है, डिस्काउंट इज टू फोर्टी, यानी ये जो है दो रुपए है, तो दो रुपए की वैल्यू कितनी है टू फोर्टी के बराबर, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई एक सौ बीस के बराबर। और मुझे क्या निकालना है सीपी। सीपी मेरे पास कितना यूनिट है एक सौ तैंतालीस अपॉन पंद्रह यूनिट, तो एक सौ तैंतालीस अपॉन पंद्रह यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी एक सौ तैंतालीस अपॉन पंद्रह, और एक यूनिट की वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो वन ट्वेंटी से, पंद्रह इंटू आठ एक सौ बीस, आठ इंटू तीन चौबीस, कैरी हो गया दो, एक सौ बारह प्लस दो एक सौ चौदह, ये आ रहा है वन वन फोर फोर है ऑप्शन, यस ऑप्शन ए, ठीक है, yes. Mark price of an article is 744. After allowing X percent discount, a shopkeeper still gains X percent. X percent discount देने के बाद भी शॉपकीपर को X percent का क्या होता है, फायदा होता है। मतलब discount percent and profit percent क्या है, इक्वल है यहाँ पर, ठीक है। If no discount is allowed then the gain is fourteen two by seven percent, ठीक है। फाइंड सीपी ऑफ आर्टिकल, बताइए भाई। सर क्या मैथ्स में पैंतीस बटा पैंतीस लाना पॉसिबल है? क्यों लाने हैं आपको मैथ्स में पैंतीस बटा पैंतीस? भाई प्री तो वैसे भी क्वालिफाइंग होता है ना, आप कोशिश करो लाने की, पर जरूरी नहीं है पैंतीस बाई पैंतीस लाने पर ही आपका सिलेक्शन हो, है ना। कट ऑफ तो कम जाती है ना पीओ में, तो उतनी जरूरत नहीं है आपको। अननेसेसरी होगा क्या कि आप पैंतीस बटा पैंतीस मैथ्स में लाने के चक्कर में मैथ्स पे पूरा ध्यान लगा दोगे, जिसकी वजह से आपके अदर सब्जेक्ट्स वीक रह जाएंगे, तो उतना ध्यान मत दो। मतलब ध्यान दो इसका मतलब ये नहीं कि पैंतीस ही लाने हैं मुझको, depends on level of paper. तो ये सवाल बन पा रहा है, देखो गेन है फोर्टीन टू बाई सेवन परसेंट का, फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट जिसको हम बोलते हैं, इसका मतलब होता है वन बाई सेवन। फ्रैक्शन में इसकी वैल्यू क्या होती है, वन बाई सेवन होती है। यस, फ्रैक्शन वैल्यू इसकी वन बाई सेवन होती है।
ठीक है। तो अच्छा, अगर कोई डिस्काउंट नहीं हो रहा, डिस्काउंट आप नहीं दोगे तो आप उसे मार्क प्राइस पर ही बेचोगे ना आर्टिकल को। भाई डिस्काउंट अगर आप नहीं दोगे तो आप मार्क प्राइस पर ही बेचोगे, तो जो भी मार्कअप परसेंट है वही आपका प्रॉफिट परसेंट हो जाएगा, क्योंकि डिस्काउंट तो पिक्चर में आया ही नहीं, डिस्काउंट इज जीरो। तो यानी कि मार्कअप परसेंट आपका कितना है, one by seven. One by seven का मतलब अगर ये सात रुपए है तो ये आठ रुपए होगा, क्योंकि जब आप कोई डिस्काउंट नहीं दोगे तो मार्क प्राइस ही आपका सेलिंग प्राइस हो जाएगा, यानी कि आपको प्रॉफिट उस केस में क्या होगा, वन बाई सेवन का होगा, है ना। अब आपको मार्क प्राइस तो दिया गया है सेवन फोर्टी फोर, तो कॉस्ट प्राइस आप यहां से निकाल सकते हो कि नहीं। तो आठ यूनिट की वैल्यू सेवन फोर्टी फोर है, तो एक यूनिट की वैल्यू seven forty four by eight हो गई, ठीक है। आठ से गया नौ बार, तीन बार, नाइनटी थ्री। तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, ninety three into seven, seven three जा ट्वेंटी वन, कैरी हो गया two, sixty three plus two sixty five, तो इट इज सिक्स फिफ्टी वन, ठीक है, राइट। तो बस यही तो चाहिए, और तो कुछ चाहिए नहीं था ये ना। तो ये जो कंडीशन दे रखी थी कि discount is X percent, gain is X percent, that is unnecessary condition, that is not required at all. Option B is correct answer. अगला सवाल देखो, if an article is sold at four x percent discount, देखो वेरिएबल वाले सवाल आने लगे ना आजकल, तो उसी वेरिएबल वाले ही सवाल है। देखो, article is sold on four x percent discount, then it is sold at twenty percent loss, and if only x percent discount is given, it is sold at twenty five percent profit. Find the value of x. Okay, thank you so much Mamta. चलिए, फोर एक्स परसेंट डिस्काउंट अगर देता है तो बीस परसेंट का उसे लॉस होता है। तो आप ये बात जानते हैं कि सीपी और एमपी का जो रेशियो बनता है ना, वो आप देखो, सीपी बाई एमपी, ये रेशियो क्या होता है, हंड्रेड हंड्रेड Minus discount percent upon hundred plus profit percent, यही होता है कि नहीं होता? Hundred minus discount percent upon hundred plus profit percent. अगर लॉस है तो लॉस आ जाएगा, इसकी जगह नेगेटिव आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर पहले वाले केस में सीपी और एमपी का रेशियो क्या बनेगा आप देखो, फर्स्ट वाले केस में, केस वन में सीपी और एमपी का रेशियो क्या बनेगा, सीपी बाई एमपी फर्स्ट वाले केस में क्या बनेगा, hundred minus discount percent, discount is hundred minus four x, discount कितना दे रहे हो फोर एक्स, एंड ट्वेंटी परसेंट आपको लॉस हो रहा है तो इसकी जगह आप क्या रखोगे, माइनस बीस रखोगे। ट्वेंटी परसेंट लॉस यानी कि माइनस बीस परसेंट प्रॉफिट हम कह सकते हैं, माइनस रखेंगे तो हंड्रेड माइनस एट्टी यानी कितना आ जाएगा, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी यानी कितना आ जाएगा एट्टी परसेंट। एंड अगर मैं सेकंड केस की बात करूं तो सेकंड केस में क्या हो रहा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है और डिस्काउंट है एक्स परसेंट का, तो यानी hundred minus x upon twenty five percent का प्रॉफिट है, तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव यहां पर आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव बस। मतलब दोनों केस में सीपीएमपी का रेशियो आएगा तो दोनों को मैंने इक्वेट कर दिया, है ना, दोनों को मैंने इक्वेट कर दिया, ठीक। अब अगर मैं इसको कैंसिल करता हूं तो मैं इसको पांच से काट सकता हूं सोलह बार, पांच से काट सकता हूं पच्चीस बार। क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो पच्चीस इंटू सौ पच्चीस सौ माइनस पच्चीस इंटू चार सौ hundred x and this is sixteen hundred minus sixteen x, सोलह सौ माइनस सोलह एट्टी फोर, एक्स की वैल्यू कितनी हो गई नौ सौ, ठीक है। तो x की वैल्यू तो निकालनी है मुझे, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी नौ सौ अपॉन चौरासी, चार से काट दो इक्कीस बार, चार से काट दिया इसको टू ट्वेंटी फाइव टाइम्स, इक्कीस इंटू एक इक्कीस बचेगा एक, देन जीरो, इक्कीस इंटू सात एक सौ सैतालीस, टेन पॉइंट सेवन परसेंट लगभग आ रहा है मेरा, यानी कि option A is correct. Clear? Yes Praveen, very good, ten point seven is correct. The mark price and cost price of a watch are in the ratio of four is to three. Discount percent is offered before it is sold and the profit percent made are in the ratio of three to four. What is the profit percent? Yes. Okay, profit percent क्या होगा? Tell me.
डन? हाँ जी, बना किसी से? यस, नहीं बन पा रहा यार, आसान तो है सवाल। देखो percentage discount and percentage profit are in the ratio of three to four. तो मैंने परसेंटेज डिस्काउंट मान लिया, let suppose three x percent, and percentage profit मान लिया मैंने फोर एक्स परसेंट। ठीक है, थ्री टू फोर का रेशियो था ना, इसलिए। तो हम ये जानते हैं कि एमपी बाई सीपी क्या होता है, अभी बताया था आपको। MP by CP hundred minus hundred plus profit percent upon hundred minus discount percent, यही होता है। So this will be equal to what? hundred plus profit percent, profit percent is 4x and hundred minus discount percent, discount percent is what? 3x, and this ratio is equal to what? MP और सीपी का रेशियो मुझे दिया गया है क्या? फोर बाई थ्री। ये रेशियो क्या दिया गया है? फोर बाई थ्री दिया गया। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, कितना हो गया? तीन सौ माइनस तीन सौ प्लस बारह एक्स बराबर चार सौ माइनस बारह एक्स। तो बारह प्लस बारह कितना हो गया? चौबीस एक्स की वैल्यू कितनी हो गई? सौ। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी? हंड्रेड बाई ट्वेंटी फोर। चार से काटेंगे छह बार, चार से काटेंगे पच्चीस बार, छह इंटू चार चौबीस, बचेगा कितना? एक, four one by six percent. So the right answer is none of these, है ना, four one by six percent, none of these.
Is it clear to everyone? चलिए, हाँ, अब ये जो केसेस आते हैं buy one get one free, buy two get two free, ये क्या होता है, इसमें डिस्काउंट कैसे निकालें? जैसे पहला केस है buy one get one free, इसमें परसेंटेज डिस्काउंट क्या है बताओ मुझे, पचास परसेंट है, सौ परसेंट है, आपके अकॉर्डिंग क्या है, है ना? पहले आप अपनी कहानी बता दो फिर मैं अपनी बताता हूँ। Buy one get one free का ऑफर चल रहा है कहीं पर, है ना, buy one get one free मतलब एक आप खरीदेंगे, एक का पैसा पे करेंगे और आपको दो आर्टिकल मिल जाएंगे उसके बदले, है ना। तो आप ये समझो कि यहां पर डिस्काउंट आपको क्या मिला, बेसिकली यहां पर डिस्काउंट परसेंटेज मुझे निकालना है ना, तो जो फ्री आपको मिल रहा है वही तो आपका डिस्काउंट है, जो आपको फ्री मिल रहा है वही आपका डिस्काउंट है, है ना। डिस्काउंट आपका हो गया एक रुपए का। लेट सपोज एक आर्टिकल का मार्क प्राइस एक रुपए है, मतलब एक रुपए की चीज आपको फ्री मिल गई, है ना। और आप डिस्काउंट परसेंटेज जब निकालते हो तो आप नीचे रखते हो मार्क प्राइस, और मार्क प्राइस कितने आर्टिकल का आप रखोगे, जितने आर्टिकल आपके पास आए हैं। आपके पास आर्टिकल कितने आए हैं टोटल दो, मतलब दो रुपए की चीज पर आपको एक रुपए डिस्काउंट मिल गया, एक तरीके से बात ये है। मतलब एक आर्टिकल जो है एक रुपए का था तो आपको दो रुपए का जो आर्टिकल पड़ता वो एक ही रुपए में पड़ गया, मतलब वन बाई टू का डिस्काउंट आपको मिल गया, यानी कि फिफ्टी परसेंट। तो इस चीज को अगर मैं जनरलाइज करूं तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर buy X and get Y free का ऑफर है, गेट वाई फ्री का ऑफर है, तो परसेंटेज डिस्काउंट क्या होता है इन this case, जो आपका फ्री वाला पार्ट है वो आपका डिस्काउंट है, और नीचे क्या रखेंगे आप, इन दोनों का सम, है ना, टोटल। जैसे यहां पर वन प्लस वन टू रखा ना नीचे, यहां पर एक्स प्लस वाई रखेंगे इंटू हंड्रेड परसेंट, ठीक है, this is percentage discount. तो पहले वाले केस का आंसर तो मेरे पास हो गया फिफ्टी परसेंट, यस। अगर मैं दूसरे केस की बात करूंगा तो buy two get one free, buy two get one free, ठीक, buy two get one free, तो बताइए जो फ्री है वो आपका डिस्काउंट है, नहीं वन अपॉन टोटल कितना है टू प्लस वन यानी कि थ्री, तो वन बाई थ्री यानी thirty three point three three percent second case में। थर्ड केस की अगर मैं बात करूं तो buy three get two free, तो जो फ्री है उसको ऊपर लिखना है और नीचे क्या लिखेंगे थ्री प्लस टू फाइव यानी two by five which is what forty percent का डिस्काउंट है। और लास्ट वाला case Buy four get three free, तो ऊपर रखेंगे हम थ्री और नीचे रखेंगे थ्री, फोर प्लस थ्री यानी सेवन। अच्छा, वन बाई सेवन क्या होता है? फोर्टीन पॉइंट टू एट परसेंट। तो थ्री बाई सेवन उसका कितना होगा? तीन गुना हो जाएगा, forty two point eight four percent. So it is forty two point eight four percent. तो बताइए ये कॉन्सेप्ट क्लियर है सभी को? एक बार वाइट टाइप करेंगे कमेंट बॉक्स में, ये चीज सभी को क्लियर है ना? Okay. A shopkeeper gives discount of 4% and gives one article free on purchasing 15 articles. If he earns a profit of 35%, then find the ratio of cost price and mark price. ठीक है, तो 4% का डिस्काउंट भी देता है और उसके साथ साथ 15 खरीदने पर एक आर्टिकल फ्री भी देता है। ये उसका ऑफर है, बहुत बढ़िया ऑफर है, है ना। डबल डबल डिस्काउंट आपको मिल रहा है, तो 4% का तो मिल ही रहा है और उसके साथ 15 के साथ आप एक फ्री मिल रहा है आपको, और उसको प्रॉफिट हो रहा है 35% का। ठीक है, so ratio of cost price and mark price. देखो जब भी आपको दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए जाएं, एक है D1 और दूसरा है D2, सो नेट डिस्काउंट कैसे निकालते हैं मैं आपको बता देता हूं। A B rule, A plus B plus A B by hundred से आता है। पहला है D1, दूसरा है D2, D1 plus D2 minus D1 into D2 by hundred. ठीक है, नेट डिस्काउंट निकालने में आप याद रखिए यहां पर माइनस आएगा बीच में, नेट डिस्काउंट। ठीक है, तो आपका पहला डिस्काउंट जो यहां पर है वो है 4% का, यानी आपके लिए पहला जो D1 है, पहला डिस्काउंट दैट इज 4%, और दूसरा जो डिस्काउंट है वो आपको मिल रहा है फ्री मिलने की वजह से, तो एक आर्टिकल फ्री मिल रहा है पंद्रह के पंद्रह पर, तो D2 कितना हो गया, जो फ्री मिल रहा है वो आपका डिस्काउंट है। और एमपी हम कितना लेते हैं, टोटल आर्टिकल जो आपके हाथ में आए हैं कितने आए हैं, 15 के साथ एक फ्री भी तो आया, टोटल आए हैं 16, one by sixteen into hundred which is nothing but six point two five percent. ठीक है, 6.25%। अब इन दोनों का जो नेट डिस्काउंट है वो आप रेशियो से भी निकाल सकते हो, है ना, या फिर आप इससे भी निकाल सकते हो। तो नेट डिस्काउंट कितना होगा, net discount D is equal to four plus six point two five minus four into six point two five by hundred, right. ठीक है, this is quite easy. 6.6 into 4 24 and 0.25 into 4 is what, 1. 24 plus 1 25, 25 से ये चीज कैंसिल हो जाएगी कितने बार, 4 बार, तो इट इज 1 बाई 4 यानी 0.25। तो 4 प्लस 6.25 minus point two five, point two five से पॉइंट टू फाइव कट गया, छह प्लस चार, नेट डिस्काउंट मेरे पास दस परसेंट आ गया। नेट डिस्काउंट मेरे पास अगर दस परसेंट आ गया तो सीपी और एमपी का अगर मुझे रेशियो निकालना है तो मेरे पास तरीका क्या है, CP by MP is nothing but hundred minus discount percent upon hundred plus profit percent. So it is hundred minus discount percent, discount is ten upon hundred plus profit percent. What is profit percent here? Profit percent is thirty five percent, directly given to you thirty five percent. तो ये कितना होगा नाइंटी और ये होगा वन थर्टी फाइव, पैंतालीस से काट दो, दो बार पैंतालीस से कट गया तीन बार। So the ratio is two is to three, two by three is right answer. Clear है सभी को? Two by three. Yes, is it clear to everyone? चलिए next, a person purchased 3500 books for three lakh fifty thousand. He gives 500 books free while selling. 500 book उसने फ्री दे दी इनमें से, है ना। चलो 3500 बुक उसके पास थी, 500 उसने फ्री दे दी। He still gives 25% discount on mark price and he further gives one book free on every 29 books sold. Find the profit or loss if the MP of one book is 160. एक बुक का मार्क प्राइस एक सौ साठ रुपए है, तो हमें बताना है उस पर्सन को कितना प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ, है ना। तो हमें यह तो पता है कि उसका सीपी कितना है, तीन लाख पचास हजार। सीपी कितना है, तीन लाख पचास हजार, ठीक है। पांच सौ बुक तो उसने फ्री में बांट दी, तो अब बची उसके पास तीन हजार, ठीक है। He still gives 25% discount on mark price and he further gives one book free on every 29 books sold, है ना, ठीक है। सो नेट डिस्काउंट में रेशियो से भी निकाल सकता हूं, है ना, या तो D1 plus D2 से निकाल दूं या ratio D1 plus D2 minus D1 D2 by hundred से निकाल सकता हूं। नेट डिस्काउंट में रेशियो से भी निकाल सकता हूं। कैसे कि एक तो 25% का वो फ्लैट डिस्काउंट दे रहा है, मतलब चार रुपए की चीज पर एक का डिस्काउंट दे रहा है, यानी फोर इज टू थ्री का रेशियो बना। चार रुपए की चीज पर एक का डिस्काउंट दिया तो चार की चीज तीन रुपए में वो बेच रहा है, है ना। चार के रेट में जो चीज उसने एमआरपी लगाया था वो तीन के रेट में उसको बेच रहा है। अच्छा, और 29 बुक्स पर एक बुक फ्री दे रहा है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो 30 बुक वो दे रहा है कितने का चार्ज कर रहा है? केवल उनतीस का, है ना। तीस पर एक फ्री दे रहा है, बेसिकली ये है बात। मतलब तीस बुक कस्टमर के पास आई जिनमें से कि एक बुक फ्री है, यानी कस्टमर ने उनतीस का प्राइस पे किया तीन के रेट से, और उसके पास तीस बुक आई जो कि चार के रेट पर मार्क थी। टोटल एमआरपी तीस बुक का कितना था? तीस इंटू चार एक सौ बीस। वैसे तो मैं पहले कैंसिल मल्टीप्लाई करूंगा, नेट नेट सक्सेसिव निकालने के लिए इनका मल्टीप्लाई करते हैं, उससे पहले हम कॉमन चीजों को काट भी सकते हैं। तो ये हो गया चालीस और ये हो गया उनतीस, फोर्टी टू ट्वेंटी नाइन, ये रेशियो मेरे पास बन गया, है ना। ठीक है, mark price of one book is one sixty. अब हम ये जानते हैं कि एक बुक का मार्क प्राइस एक सौ साठ रुपए है। एक सौ साठ रुपए का मतलब ये चालीस की जगह मैं एक सौ साठ रखूंगा, इसका चार गुना, तो इसकी जगह भी इसका चार गुना कर दो, एक सौ सोलह रुपए, है ना। इसका चार गुना एक सौ सोलह, मतलब वो किस रेट पर बेचेगा? एक सौ सोलह के रेट पर बेचेगा। अब एक सौ सोलह के रेट पर अगर एक बुक को बेच रहा है और उसके पास बुक कितनी बेचेगा वो पांच सौ तो उसने वैसे ही फ्री दे दी थी, है ना, तो बेचेगा कितनी? तीन हजार बुक। तो जो सेलिंग प्राइस उसके पास बनेगा वो तीन हजार बुक का एक सौ सोलह के अकॉर्डिंग कितना बनेगा? तीन हजार इंटू एक सौ सोलह, तो ये कितना हो गया? Three four eight followed by three zero, तीन लाख अड़तालीस हजार। तो जो चीज उसने तीन लाख पचास हजार में खरीदी वो उसने तीन लाख अड़तालीस हजार में बेच दी, मतलब उसको दो हजार रुपए का क्या हो रहा है? लॉस हो रहा है। So two thousand rupees loss, option C is correct answer. बात समझ में आ रही है सभी को? एक बार वाइट टाइप करें कमेंट बॉक्स में। राधे राधे भाई संजू, यस। चलिए अगला सवाल देखें। A shopkeeper gives two shirts free with the purchase of every five trousers and three trousers free with the purchase of every eight shirts. Ram purchased 16 shirts and Shyam purchased 25 trousers. The percentage discount obtained by Ram on the entire purchase was 20% and then what was the percentage discount obtained by Shyam on the entire purchase? Assume that all shirts, the price of all shirts are same and the price of all trousers is also same. ठीक है, मतलब सारी शर्ट्स एक ही तरह की हैं और सारे ट्राउजर भी एक ही तरह के हैं। यस, क्या करेंगे, कैसे करेंगे, ट्राई करो एक बार सभी लोग, है ना, बनाने की कोशिश करो इसको।
हाँ जी, तो देखो, he gives two shirts free with the purchase of every five trousers. पांच ट्राउजर्स के साथ दो शर्ट उसको फ्री मिलती हैं, ठीक है। तो अगर राम की मैं बात करूं तो राम ने सोलह शर्ट खरीदी, ठीक है। राम की बात करूं तो राम ने कितनी शर्ट खरीदी है? सोलह, ठीक है। और अगर श्याम की बात करेंगे तो श्याम ने क्या खरीदा है? ट्राउजर्स खरीदे हैं। श्याम ने खरीदे हैं ट्राउजर्स। तो राम के लिए ऑफर क्या है? देखो, राम ने खरीदे हैं सोलह शर्ट्स, तो देखो आठ शर्ट खरीदने पर तीन ट्राउजर फ्री मिलते हैं। राम ने खरीद ली सोलह, तो आठ के साथ जब तीन ट्राउजर फ्री मिल रहे हैं तो सोलह के साथ छह ट्राउजर फ्री मिल जाएंगे, है ना। तो बाय, इसने क्या किया, बाय किया कितना, sixteen shirts and he got six trousers free. Yes, six trousers free. वहीं पर अगर मैं श्याम की बात करूं तो श्याम ने क्या परचेज किया, ट्वेंटी फाइव ट्राउजर्स, तो इसने बाय किया twenty five trousers. So buy twenty five trousers and get, अब देखो पांच ट्राउजर के साथ दो शर्ट फ्री मिल रही हैं, आपने खरीदे पच्चीस, तो पच्चीस के साथ कितनी फ्री मिलेंगी, इसका पांच गुना कर दिया ना आपने, तो यहां पर भी पांच गुना हो जाएगा, टेन शर्ट्स फ्री। पहले तो इनके ऑफर लिख दिए मैंने, टेन शर्ट्स फ्री, ठीक है। तो इसका जो डिस्काउंट हुआ, राम के लिए जो डिस्काउंट हुआ वो बच्चों कितना हुआ, जो चीज डिस्काउंट होती है वो जो आपको फ्री मिलता है वही तो डिस्काउंट है। आपको फ्री क्या मिल रहा है यहाँ पर, आपको छह ट्राउजर फ्री मिल रहे हैं, तो डिस्काउंट हो गया छह ट्राउजर का अपॉन एमआरपी। एमआरपी किसका लेंगे, टोटल प्रोडक्ट्स जो आपके हाथ में आए हैं, sixteen shirts plus six trousers. तो राम के लिए जो डिस्काउंट परसेंट है ना वो हमें दिया गया ट्वेंटी परसेंट। तो ट्वेंटी परसेंट का मतलब है कि discount percent is one by five.
ट्वेंटी परसेंट का मतलब वन बाई फाइव। पांच से मल्टीप्लाई किया तो छह इंटू पांच थर्टी, तीस T equal to sixteen S plus sixty, right. So we can say twenty four T equals to sixteen S. So हम कह सकते हैं आठ से गए तीन बार, आठ से गए दो बार। So T upon S equals to two by three, T upon S is equal to two by three, मतलब ट्राउजर और शर्ट्स के मार्क प्राइस का रेशियो मुझे मिल गया टू बाई थ्री। मुझसे पूछा क्या गया है, मुझसे पूछा गया what is the percentage discount obtained by Shyam. तो श्याम को कितना परसेंट डिस्काउंट मिला, तो परसेंटेज डिस्काउंट श्याम के लिए भी वैसे निकालेंगे, ten shirts upon ten shirts upon twenty five trousers plus ten shirts, ठीक है। अब एस और टी, टी, टी की जगह, बिकॉज रेशियो ही है ना अल्टीमेटली, तो टी की जगह टू रख दो और एस की जगह थ्री रख दो, तो you get this value, है ना, इंटू हंड्रेड जरूर कर देंगे, परसेंटेज निकालना है तो, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा टेन इंटू एस, एस की जगह मैंने रखा था यहाँ पर थ्री और टी की जगह रख देंगे टू, तो twenty five into two plus ten into three and this into hundred, right. So it is thirty upon eighty, thirty upon eighty into hundred which is three by eight. Three by eight क्या होता है, thirty seven point five percent. Three by eight into hundred आप करोगे कितना आएगा, thirty seven point five percent is the required answer, fourth option, ठीक है। Yes Indrajeet, yes Satyajit, thirty seven point five percent is correct. अगला देखो, if a seller gives a discount of fifteen percent on the retail price और the mark price, she still makes a profit of two percent. Which of the following ensures she makes a profit of twenty percent? इनमें से कौन सी स्ट्रेटेजी से उसको बीस परसेंट का प्रॉफिट होना सुनिश्चित हो जाएगा, बताइए। Seller gives a discount of fifteen percent and makes a profit of two percent. तो फ्रॉम, देखो जब भी आपको डिस्काउंट परसेंट और प्रॉफिट परसेंट दिए जाएंगे आप रेशियो किसका निकाल सकते हो, सीपी और एमपी का, राइट। तो सीपी और एमपी का रेशियो क्या होगा बताओ, सीपी बाई एमपी क्या बनेगा रेशियो, तो अब CP upon MP is hundred minus discount percent upon hundred plus profit percent. तो hundred minus discount percent, discount कितना है पंद्रह, upon hundred plus profit percent, profit कितना हो रहा है यहाँ पर दो का, ठीक है। So this is how much eighty five and this is one zero two. सत्रह से अगर मैं काटूंगा तो पांच बार जाएगा, सत्रह से जाएगा छह बार, फाइव इज टू सिक्स का रेशियो यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, फाइव इज टू सिक्स। तो ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, तो आप ये देखो कि ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट चाहिए। लेट सपोज आपके पास सीपी है, एमपी है और एसपी है। तो सीपी है सपोज आपके पास पांच रुपए, तो एमपी कितना है छह रुपए। तो आप ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट चाह रहे हैं तो आपका सेलिंग प्राइस कितना होना चाहिए, पांच का बीस परसेंट कितना होता है एक, एक बढ़ा दोगे तो ये छह होगा, मतलब आपको कोई डिस्काउंट नहीं देना। Sell at the retail price, जितना भी एमआरपी है उसी पर आपको बेचना है, both should be equal. Option D is correct, ठीक है, यस और नो, बात समझ में आ रही सभी को? यस। अगला सवाल देखो, in a market the price of medium quality mangoes is half the good mangoes, है ना। तो गुड क्वालिटी का जो प्राइस है वो डबल है मीडियम वालों से। A shopkeeper buys 80 kg good mangoes and 40 kg medium mangoes from the market and then sell all of these at a common price which is 10% less than the price at which he bought the good ones. ठीक है, so what is his overall profit? So this is this is an easy question, आप इसको आराम से कर सकते हो, है ना। हाँ जी, so in a market the price of medium quality mangoes is half the good quality mangoes. Let's suppose good quality mangoes का प्राइस और मीडियम क्वालिटी मैंगोज का जो प्राइस है, ठीक है, गुड क्वालिटी में आपको दस परसेंट कम करना है ना, तो हम इसको दस रुपए मान लेते हैं, है ना। इसको मैंने मान लिया कि ये टेन रुपीज पर केजी है इसका प्राइस, तो ये इसका हाफ हो जाएगा, यानी फाइव रुपीज पर केजी हो जाएगा, है ना। तो उसने क्या किया कि अस्सी किलो गुड वाले खरीदे और चालीस किलो मीडियम वाले खरीदे, तो उसका जो सीपी हो गया वो कितना हो गया, अस्सी किलो गुड वाले खरीदेगा यानी अस्सी इंटू दस, और चालीस किलो मीडियम वाले खरीदेगा यानी चालीस इंटू पांच, यानी आठ सौ प्लस दो सौ एक हजार रुपये हो गया सीपी। एसपी कितना होगा? सारे के सारे मैंगोज को वो इससे दस परसेंट कम प्राइस में बेचेगा, तो इसका दस परसेंट कम करोगे तो नौ रुपए के प्राइस में बेचेगा। मैंगोज कितने हैं उसके पास? अस्सी प्लस चालीस एक सौ बीस, तो एक सौ बीस को आप नौ के प्राइस पर बेचोगे मतलब एक हजार अस्सी में बेच रहे हो। तो that means इसको प्रॉफिट हो रहा है अस्सी का, अस्सी का प्रॉफिट हो रहा है एक हजार पर, यानी आठ परसेंट है, ऑप्शन बी। अगला देखें, a person calculates thirty three one by three percent profit at selling price, find his profit percent at the cost price. ठीक है, सेलिंग प्राइस पर उसको thirty three one by three percent profit होता है, तो कॉस्ट प्राइस पर कितना परसेंट प्रॉफिट होगा बताइए। यानी देखो सीपीएसपी, सीपीएसपी, तो अगर मैं प्रॉफिट परसेंट की बात करूं तो it is one third of selling price. इसका मतलब क्या होता है? वन थर्ड। किसका वन थर्ड? सेलिंग प्राइस का। यानी कि अगर मैंने सेलिंग प्राइस माना तीन रुपए, तो वहां पर एक रुपए का प्रॉफिट है, यानी कि कॉस्ट प्राइस कितना होना चाहिए? दो रुपए, इससे एक रुपए का। तो अगर आप प्रॉफिट परसेंट सीपी पर निकालोगे तो आपका प्रॉफिट तो एक ही रुपए रहेगा, लेकिन आप किस पर निकालोगे? दो पर, तो एक बटा दो यानी पचास परसेंट। तो आंसर क्या हो गया मेरे पास? Fifty percent. क्लियर है? यस। आगे बढ़ेंगे। अब person calculate thirty three one by three percent loss at the selling price, find his loss percent at CP. तो सीपी पर उसको कितना परसेंट लॉस होगा? ठीक है, सेलिंग प्राइस पर लॉस कैलकुलेट करें तो वन थर्ड का लॉस है, तो सीपी पर कितना परसेंट लॉस होगा बताइए। यस, ट्वेंटी फाइव परसेंट, twenty five percent. देखो इसका मतलब है वन थर्ड का लॉस है। किसका वन थर्ड भाई? एसपी का। तो सीपी एसपी का रेशियो आप देखो, है ना, मतलब अगर मैंने सेलिंग प्राइस तीन रुपए माना तो उसका वन थर्ड लॉस है, तो इसका वन थर्ड एक रुपए हो गया, तो एक रुपए लॉस होना चाहिए, मतलब ये चार रुपए होना चाहिए। तो अगर मैं सीपी पर इसको निकालूंगा तो कितना होगा? एक बटा चार यानी पच्चीस परसेंट। तो सीपी का ये कितना है? पच्चीस परसेंट। ठीक है, यस। आगे बढ़े, अब देखो थोड़ा सा आगे इसमें नेक्स्ट लेवल पर चलते हैं। One shopkeeper calculates his profit at the cost price, second one calculates at the selling price and both gain 20%, है ना। दोनों को 20% का ही प्रॉफिट होता है, लेकिन कैलकुलेशन दोनों की अलग अलग है। पहला वाला सीपी पर कैलकुलेट करता है प्रॉफिट परसेंट और दूसरा वाला एसपी पर, है ना। If the selling price of both is same, दोनों के सेलिंग प्राइस सेम है, and difference of their profits is 85, what is their selling price? दोनों के सेलिंग प्राइस है क्या जो कि सेम है, पर है कितने ये बताना है। तो सचिन का आंसर है यहाँ पर 2550। ओके, एनीवन एल्स? चलो, सो लेट्स सॉल्व this. देखो, पहला शॉपकीपर है, this is first shopkeeper and this is second shopkeeper. दोनों के लिए अगर मैं सीपीएसपी का रेशियो देखूं तो वो क्या आएगा? पहला वाला कैलकुलेट करता है किस पर? कॉस्ट प्राइस पर, तो उसका जो प्रॉफिट परसेंट है वो कितना है? 20%। लेकिन वो 20% किसका है? सीपी का, क्योंकि वो कैलकुलेट कर रहा है सीपी पर। तो सीपी को अगर मैं 5 रुपए मानता हूं तो 1 रुपए का प्रॉफिट होगा, यानी कि ये 6 रुपए हो जाएगा, है ना। नॉर्मल जैसे कैलकुलेशन करते हैं उसी तरीके से फाइव इज टू सिक्स। दूसरा पर्सन कैलकुलेट करता है एसपी पर और उसका जो प्रॉफिट है वो एसपी का 20% है, यानी कि एसपी अगर मैंने इसका 5 रुपए माना तो 1 रुपए का प्रॉफिट है उसको, यानी कि 4 रुपए में उसने आर्टिकल खरीदा था, 1 रुपए कम में खरीदा था और 5 में बेचा, है ना। लेकिन दिया क्या गया, दोनों के सेलिंग प्राइस क्या है? सेम है, लेकिन मुझे तो सेम दिखते नहीं, ये 6 और ये 5 दिख रहा है, तो इनको सेम बनाऊंगा मैं। कैसे बनाऊंगा? 6 और 5 को सेम बनाने के लिए 5 का मल्टीप्लाई यहां कर दो और 6 का यहां कर दो, दोनों सेम हो जाएंगे। यस, तो ये कितना हो जाएगा, देखो twenty five is to thirty और ये कितना हो गया twenty four is to thirty, तो दोनों के सेलिंग प्राइस सेम हो गए। अच्छा, difference between their profits is 85, तो यहाँ इसको कितने का प्रॉफिट हो रहा है? 5 रुपए का, और इसको कितना हो रहा है? 6 रुपए का। इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है? 1 रुपए, जो कि 85 के बराबर है। तो दोनों के सेलिंग प्राइस क्या है? सेलिंग प्राइस इसका भी और इसका भी, दोनों का 30 है, तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया? 30 यूनिट। तो एक यूनिट की वैल्यू 85 है, तो 30 यूनिट की वैल्यू 30 इंटू पचासी हो गई, विच इज व्हाट 2550। ठीक है, सो 2550 is correct answer.
चलो अगला सवाल देखो। If I sell a horse for 6200, है ना, and a cow for 2600, I will earn 10% profit. If I sell a horse for 6000 and a cow at its cost price and earn twelve one by two percent profit, find the cost price of each. Okay, तो हॉर्स और काउ का कॉस्ट प्राइस आपको बताना है, बताइए जरा। हाँ जी, बना नहीं बना? नहीं बना। If I sell a horse for 6000 and cow at its cost price, then I will earn twelve one by two percent profit. ठीक है, तो हॉर्स को अगर 6000 रुपए में बेचा जाए और काउ को बेचा जाए अपने कॉस्ट प्राइस पर ही, मतलब काउ पर कोई प्रॉफिट नहीं कमाया, तो नेट जो प्रॉफिट हुआ वो 12.5% का प्रॉफिट हुआ। ठीक है, ओके, तो पहले केस में 10% का प्रॉफिट हो रहा है और दूसरे केस में 12.5% का प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, बताओ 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 क्या करें इसमें, कैसे करें, सोचो, दिमाग लगाओ। एक तो आंसर दो कम से कम, एक आंसर कमेंट्स में आए तब तो मैं आगे बढ़ूं।
तो देखो मैं एक बात करता हूं यहाँ पे, मैं मान लेता हूं कि हॉर्स एंड काउ दो चीजें यहाँ पर, एक तो हॉर्स है और एक काउ है, ठीक है। तो हॉर्स का जो सीपी है वो मैंने मान लिया, सीपी मान लिया एक्स, और काउ का सीपी मैंने मान लिया वाई, ठीक है। तो हॉर्स को अगर मैं छह हजार रुपए में बेचता हूं, ठीक है, हॉर्स को छह हजार रुपए में बेचता हूं और काउ को मैं बेचता हूं सेम प्राइस पर वाई पर, तो जो भी प्रॉफिट होगा वो आपको हॉर्स की वजह से ही होगा, बिकॉज काउ पर तो आपने कोई प्रॉफिट ही नहीं कमाया है ना, काउ पर आपने कोई प्रॉफिट नहीं कमाया, राइट, काउ पर आपने कोई प्रॉफिट नहीं कमाया, जो प्रॉफिट हुआ वो हॉर्स पर हुआ। और आपने प्रॉफिट कितना कमाया, साढ़े बारह परसेंट। तो प्रॉफिट जो हो रहा है वो this minus this SP minus CP होगा, मतलब दिस माइनस दिस छह हजार माइनस एक्स, छह हजार माइनस एक्स, यही तो होगा भाई। इन दोनों का डिफरेंस क्या आएगा, वाई से वाई तो वैसे भी कट जाएगा, छह हजार माइनस एक्स, ये प्रॉफिट आएगा, एंड दैट इज 12.5%, यानी it is one by eight of CP. CP कितना है, एक्स प्लस वाई, 12.5% का मतलब one by eight, one by eight of CP, तो one by eight of X plus Y हो गया ये, right. So if you cross multiply you will get an equation between x and y, तो ये हो गया अड़तालीस हजार, ये eight x, eight x plus x हो जाएगा nine x plus y equals to forty eight thousand. एक चीज तो ये आ गई, ठीक है, एक चीज तो आ गई ये, ठीक। अच्छा, if I sell a horse at sixty two hundred, तो पहला वाला केस अगर मैं कंसीडर करूं तो होता क्या है कि सिक्सटी टू हंड्रेड में आप इसको बेच रहे हो और इसको बेच रहे हो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड में काउ को। So in that case I earn ten percent profit. यहां पर टेन परसेंट का क्या होता है, प्रॉफिट होता है। टेन परसेंट का प्रॉफिट का मतलब ये है कि भाई जो प्रॉफिट है वो कितना है, टेन परसेंट। तो सीपी और एसपी का रेशियो आप निकालोगे तो SP is what, SP is इन दोनों का सम कितना हो गया, eighty eight hundred, this is eighty eight hundred, and CP is what, X plus Y. और टेन परसेंट के प्रॉफिट का मतलब कि अगर सीपी दस रुपए है तो एसपी ग्यारह रुपए होना चाहिए, तो SP by CP is eleven by ten, तो यहां से हो गया ये एट हंड्रेड, तो यहां से हो गया एक्स प्लस वाई बराबर एट हंड्रेड इंटू टेन यानी एट थाउजेंड, ठीक है, राइट।
तो अब मैं क्या करूंगा, इस वाली इक्वेशन में से इसको सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, तो nine x minus x eight x हो जाएगा। एट एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चालीस हजार। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पांच हजार। और एक्स की वैल्यू अगर पांच हजार आ गई तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तीन हजार। ठीक है, तो हॉर्स का जो सीपी है वो पांच हजार है और काउ का जो है तीन हजार है। यही मेरा आंसर है, पांच हजार और तीन हजार। यस, आराम से सभी को समझ आया, कोई समस्या तो नहीं है? Yes yes Sachin and Satyajit, आप दोनों का आंसर करेक्ट है। A shopkeeper sells TV for 17,940 after giving discounts of 8% and earns a profit of 19.6%. If he had not given any discount, find his profit percent. तो हमेशा आप याद रखिए कि जब भी आपको discount percent and profit percent दिया जाता है तो आप क्या निकाल सकते हो, सीपी और एमपी का रेशियो निकाल सकते हो। तो सीपी एमपी का रेशियो निकाल लो यहाँ पर। सीपी बाई एमपी क्या बनेगा, देखो CP by MP 100 minus discount percent upon 100 plus profit percent. तो 100 minus discount percent upon 100 plus profit percent, तो 100 plus profit percent, profit is 19.6, right. So we can say this is 92 and this is 119.6। ठीक है, पॉइंट लगा दो यहाँ पर, पॉइंट से पॉइंट काट दो और फिर 23 से इसको कैंसिल कर सकता हूं मैं। 23 से 4 बार गया 40 और 23 से गया 23 इंटू पांच एक सौ पंद्रह, चार बचेगा 23 इंटू दो छियालीस, चार से काट दिया 10 बार, चार से काट दिया मैंने 13 बार। तो I can say this is hundred is to one thirty. आप ये देख पा रहे हो, अब सवाल में पूछा क्या है कि अगर वो कोई भी डिस्काउंट ना दे तो उसका प्रॉफिट परसेंट क्या होगा। तो अगर कोई डिस्काउंट नहीं देते तो जो मार्कअप परसेंट है वही आपका प्रॉफिट परसेंट बन जाता है, बिकॉज डिस्काउंट हो जाता है जीरो। अगर आप कोई डिस्काउंट नहीं दोगे तो आपको सौ रुपए की चीज को एक सौ तीस में ही बेचोगे ना, एमआरपी पर बेच रहे हो आप, है ना। तो आपका जो प्रॉफिट होगा वो कितना होगा, जो यहां पर मार्कअप परसेंट है वही तो होगा, तीस परसेंट। ठीक है, thirty percent is correct answer. आगे बढ़ेंगे। Medicine manufacturer gives one dozen extra medicine on the order of every 12 dozen. A discount of 25% is offered on the mark price. If the mark price of a bottle is 117 rupees, then find the lowest price at which a bottle can be sold without any loss. Okay. बिना कोई घाटा झेले अगर वो बेचना चाहता है तो कम से कम किस प्राइस पर उसको एक बॉटल बेचनी पड़ेगी। एक बॉटल का सेलिंग प्राइस मुझे बताना है, एक बॉटल का, बिना किसी घाटे के, बिना किसी नुकसान के। You have to make sure कि उसको कोई नुकसान नहीं होना चाहिए और फिर भी जो प्राइस है वो कम से कम होना चाहिए।
तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो निकालेंगे बाय यूजिंग रेशियो मेथड। कैसे निकालेंगे देखो, अभी बताया था, अभी एक सवाल में हमने इसको यूज भी किया था इस तरीके से, है ना, नेट डिस्काउंट निकालने वाले सवाल में। उसी तरीके से आप करो। एक दर्जन मेडिसिन फ्री मिलती है बारह पर, है ना, बारह पर एक फ्री मिल रही है, मतलब एमआरपी आप कितने का कंसीडर करोगे, बारह प्लस एक तेरह का, जितना आपके पास आया है। और तेरह डजन आपको कितने प्राइस पर मिल रही है, बारह के प्राइस पर, ठीक है, बारह के प्राइस पर। सेलिंग प्राइस कितना होगा, बारह का लेंगे, क्योंकि तेरह पर एक डजन आपको फ्री मिल गई, तो प्राइस जो पे करेगा कस्टमर वो बारह का ही पे करेगा। पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट भी ऑफर किया गया है ना, यानी चार के रेट पर अगर कोई चीज बेची जा रही थी, सपोज एक बोतल का प्राइस था चार रुपए, एक दर्जन का प्राइस चार रुपए था, तो तीन पर उसको बेच रहा है, राइट। तो सबसे पहले मैंने इसको इससे काटा, यानी कि एमपी और एसपी का रेशियो कितना बन गया, तेरह इस टू नौ, थर्टीन इस टू नाइन, ठीक है, यस। तो mark price of a bottle is one one seven, तो तेरह से कितना है ये, एक सौ सत्रह, ठीक है, एक सौ सत्रह, तो नौ गुना है इसका, तो इसका भी नौ गुना करेंगे तो सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा, इक्यासी, है ना, इक्यासी। तो इक्यासी में इसको बेचना चाहिए इसको, है ना। चलिए अगला सवाल देखो। Cost price of 12 oranges is equal to selling price of 9 oranges and discount on 10 oranges is equal to profit on 5 oranges. Find the difference between profit percent and discount percent offered. Profit percent जो हुआ और डिस्काउंट परसेंट जो हुआ वहां पर जो ऑफर किया उसने, दोनों का डिफरेंस हमें बताना है। यस, देखो cost price, mark price, selling price, ये तीन चीजें तो होती हैं, है ना। अगर मैं एक ऑरेंज की बात करूं, मैं यहां बात करूं एक ऑरेंज की, तो एक ऑरेंज का कॉस्ट प्राइस मैंने मान लिया सपोज एक्स या ए, मार्क प्राइस मान लिया बी और सेलिंग प्राइस मान लिया सी। अब एज पर द क्वेश्चन चलते हैं। ट्वेल्व ऑरेंजेस का कॉस्ट प्राइस क्या है, twelve into A is equal to selling price of nine oranges, यानी कि नाइन इंटू सी, यानी ए अपॉन सी कितना आ गया थ्री बाई फोर, है ना। ए अपॉन सी कितना आ गया three by four, this is A upon C, A upon C is three by four. मतलब अगर मैं इसकी जगह तीन रुपए रखूंगा, इसकी जगह रखूंगा तीन रुपए, तो इसकी जगह मैं क्या रखूंगा, चार रुपए। यस, आगे बोला है डिस्काउंट ऑन टेन ऑरेंजेस। भाई एक ऑरेंज पर आप डिस्काउंट कितना दोगे, बी माइनस सी, यानी कि बी माइनस फोर। तो दस ऑरेंज पर डिस्काउंट कितना हो गया, टेन टाइम्स बी माइनस फोर। भाई डिस्काउंट दस गुना हो जाएगा ना दस ऑरेंज पर, is equal to profit on five oranges. तो एक ऑरेंज पर आपको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, एक रुपए का, तो पांच ऑरेंज पर कितना हो गया, पांच इंटू एक, इतना, इससे कट गया दो बार, तो बी माइनस फोर बराबर कितना हो गया वन बाई टू, यानी कि पॉइंट फाइव। तो B must be four plus point five यानी फोर पॉइंट फाइव। सो बी की वैल्यू कितनी आ जाती है, फोर पॉइंट फाइव आ जाती है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, difference between profit percent discount percent is offered. ये अल्टीमेटली एक रेशियो ही तो है इनका, है ना। तो इसका रेशियो को थोड़ा आसान बना लेते हैं, कैसे, मल्टीप्लाई करके, किससे, टू से, ताकि पॉइंट फाइव हट जाए यहाँ से, राइट। पॉइंट फाइव को हटाने के लिए मैंने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो I can write this ratio as six is to nine is to eight, ऐसे लिख सकते हैं इस रेशियो को, ठीक है। तो प्रॉफिट परसेंट कितना हो गया मेरे पास, हम कह सकते हैं कि प्रॉफिट हो रहा है भाई दो रुपए का प्रॉफिट हो रहा है छह पर, यानी परसेंटेज प्रॉफिट हो गया मेरे पास thirty three point three three percent, one third, यानी thirty three point three three percent. And what is the discount percent? Can I say discount is one over nine, one by nine, which is what eleven point one one percent. So what is the difference? इन दोनों के बीच का डिफरेंस हमें चाहिए, तो डिफरेंस क्या होगा, thirty three point three three percent minus eleven point one one percent, which is what twenty two point two two percent. This is the difference between profit percent and discount percent. ठीक है, yes yes Preeti, yes Satyam, दोनों आप दोनों का आंसर करेक्ट है, वेरी गुड। चलो आगे बढ़ते हैं, next question. The ratio of the selling prices of three articles A, B, C is eight is to nine is to five and ratio of percentage profits is eight is to seven is to fourteen. If the profit percentage of A is fourteen point two eight percent and the cost price of B is four hundred, what is the overall percentage gain?
ओवरऑल गेन परसेंट क्या होगा बताइए। डन। चलो देखो जरा बात को ध्यान से समझना। प्रॉफिट परसेंटेज के रेशियो पर थोड़ा ध्यान देते हैं। ए बी सी का, A B C percentage profit किस रेशियो में, देखो परसेंटेज प्रॉफिट का रेशियो है eight is to seven is to fourteen, है ना। इन तीनों के परसेंटेज प्रॉफिट का रेशियो है eight is to seven is to fourteen, जबकि मुझे ए पर प्रॉफिट परसेंटेज दिया गया है वो कितना है 14.28%, जिसका मतलब क्या होता है हम जानते हैं 14.28% का मतलब होता है वन बाई सेवन। यस, यानी यहाँ पर मुझे ए के सामने क्या चाहिए, वन बाई सेवन चाहिए। अब एट को मैं वन बाई सेवन कैसे बनाऊँगा आप मुझे बताओ, एट से मैं वन बाई सेवन कैसे लाऊँगा, फिफ्टी सिक्स से डिवाइड करके ना, एट सेवन का फिफ्टी सिक्स होता है ना, तो मैं इस पूरे रेशो को क्या करता हूँ वन बाई सेवन से मल्टीप्लाई करता हूँ, वन बाई फिफ्टी सिक्स से सॉरी। तो ए बन जाएगा eight into one by fifty six यानी कि वन बाई सेवन। बी कितना बनेगा, सेवन से गया वन बाई एट टाइम्स, और सी क्या बनेगा फोर्टीन से गया फोर टाइम्स, वन बाई फोर। ठीक है, तो तीनों के मुझे प्रॉफिट परसेंटेज मिल गए। तो एबीसी की अगर मैं बात करूँगा तो प्रॉफिट परसेंट मतलब सीपीएसपी का रेशियो निकाल सकता हूँ। तो ए के लिए सीपीएसपी का रेशियो क्या बनेगा आप देखो, सेवन वन बाई सेवन का रेशियो है, मतलब सात रुपए अगर सीपी है तो आठ रुपए एसपी होना चाहिए।
आठ रुपए अगर बी के लिए आठ रुपए सीपी है तो आठ प्लस एक नौ रुपए एसपी होना चाहिए, और चार रुपए अगर इसका सीपी है तो चार और एक पांच रुपए एसपी होना चाहिए। तो दोनों के जो सेलिंग प्राइसेस हैं उनका रेशियो क्या दिया, दिया गया है मुझको, eight is to nine is to five. और मेरे अकॉर्डिंग भी क्या आ रहा है, eight is to nine is to five. अगर नहीं आता तो मैं बनाता रेशियो में कुछ मल्टीप्लाई वगैरह करके, लेकिन ये तो बहुत फेवरेबल सिचुएशन है। फॉर्चुनेटली हमारा रेशियो भी वही आ रहा है जो यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो बस अब कुछ नहीं करना, बोला क्या है, what is the overall profit percentage gain. तो इस चार सौ का तो कोई लेना देना नहीं है, ओवरऑल आपको निकालना है तो टोटल ऐड कर दो, है ना। यहाँ सक्सेसिव नहीं लगेगा, एक चीज आपने सात में खरीदी, एक आठ रुपए में, एक चार रुपए में, तो टोटल आपका खर्चा कितना हुआ है, उन्नीस रुपए। और यहाँ पर आठ नौ सत्रह पांच तेईस रुपए, सॉरी बाईस रुपए में आपने इसको बेच दिया, तो आपको तीन रुपए का प्रॉफिट हो रहा है उन्नीस पर। तो three by nineteen into hundred, which is nothing but, तो अच्छा वन बाई नाइनटीन क्या होता है, five point two six percent, three by nineteen उसका तीन गुना है ना, तो fifteen point seven eight percent है ना, fifteen point seven eight percent, that means none of these, ठीक है, fifteen point seven eight percent. All right, yes. चलिए आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत शानदार क्वेश्चन है, देखो जरा इसको। The three varieties of rice with cost price 28, 36 and 45 are mixed in the ratio of A is to B is to C, है ना। A B C के रेशियो में मैंने इनको मिक्स किया। It is known that A B C are in geometric progression, यानी A B C J P में है, सॉरी जे पी जी पी में है, where A is less than B less than C, सबसे छोटा A फिर उसके बाद B फिर उसके बाद C, in that order. Now the cost price of the mixture becomes forty rupees. जब हम तीनों को मिक्स कर देते हैं ना, तीनों टाइप की वेराइटीज को, तो मिक्सचर का जो कॉस्ट प्राइस है वो चालीस रुपए बन जाता है। So what would have been the cost price of the mixture had the three varieties been mixed in the ratio of C is to A is to B? अगर तीनों को हम C A B के रेशियो में मिलाएं तो मिक्सचर का कॉस्ट प्राइस क्या आएगा बताइए। हाँ जी, ट्राई कीजिए सभी लोग।
हाँ जी बच्चों, वन बाई फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई प्रीति इसलिए मैंने किया क्योंकि देखो मेरे पास यहाँ पर मुझे आठ रुपए दिखाई दे रहा था, है ना, ये आठ रुपए, आठ का दिखाई दे रहा था, आठ, है ना, लेकिन मुझे जो प्रॉफिट दिया गया था वो वन बाई सेवन दिया गया, fourteen point two eight percent का मतलब वन बाई सेवन। अगर मुझे आठ को वन बाई सेवन बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वन बाई फिफ्टी सिक्स से ही तो करोगे ना भाई। एट को मुझे बनाना है, एक्स से मल्टीप्लाई करूंगा और सेवन बन जाए ये, तो एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए, सॉरी वन बाई सेवन बन जाए, है ना, वन बाई सेवन बन जाए ये। मैं ये चाहता हूं कि एट से वन बाई सेवन में कन्वर्ट हो जाए एक्स से मल्टीप्लाई करके, तो एक्स की वैल्यू क्या होनी चाहिए, वन बाई फिफ्टी सिक्स होनी चाहिए, सेवन एट ज़ fifty six, so that's why multiplied it one by fifty six. Next देखिए, तो ये वाला सवाल किसी से बना नहीं बना, चलिए इसको बनाते हैं। Three varieties of rice with the cost price twenty eight, thirty six and forty five. तो इनके जो कॉस्ट प्राइस हैं वो twenty eight, thirty six and forty five मुझे दिए गए हैं, ठीक है। They are mixed in the ratio of A to B to C, है ना, इनकी जो क्वांटिटीज हैं वो किस रेशियो में है, A to B to C. तो A B C are in GP, तो A B C are in GP, तो ए की वैल्यू को अगर मैं ए ही रहने देता हूं और सपोज कॉमन रेशियो आर है तो ये B is A into R, है ना। जीपी में क्या होता है, रेशियो कांस्टेंट होता है, एवरी टर्म जो नेक्स्ट टर्म है वो आर से मल्टीप्लाई होकर आता है, R is a common ratio, है ना। सो पहला टर्म अगर ए है तो दूसरा क्या हो गया, ए इंटू are, और तीसरा क्या होगा, ए इंटू, फिर से आर से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा ए आर स्क्वायर, है ना। तो हम इनको अल्टीमेटली किस रेशियो में मिला रहे हैं, A is to B is to C के रेशियो में। तो A is to B is to C का जो रेशियो बनेगा वो क्या बनेगा, जब आप रेशियो निकालोगे तो ए से ए कट जाएगा तीनों में, क्या बनेगा, one is to R is to R square, है ना। इस रेशियो में आपने इनको मिलाया, तो जब मिलाया तो प्राइस कितना आएगा, that you can find out by using weighted average, है ना। N one into A one plus N two into A two plus N three into A three divide by N one plus N two plus N three. तो that will be one into twenty eight यानी कि twenty eight plus thirty six into R plus forty five into R square upon N one plus N two plus N three, one plus R plus R square. So that is the net price which is equal to what, ये किसके बराबर होगा? तो इनको मिलाने के बाद बोला गया कि मिक्सचर का जो प्राइस है वो चालीस रुपए बन जाता है। कितना बन जाता है? चालीस रुपए। So this is equal to forty rupees. ठीक है, तो अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो it will be twenty eight plus thirty six R plus forty five R square equals to forty plus forty into R plus forty into R square. ठीक है, so we can say this is five R square, five R square minus four R minus twelve equals to zero, है ना। तो बारह इंटू पांच हो गया माइनस साठ, माइनस साठ को दो पार्ट्स में ब्रेक करना है, क्वाड्रेटिक सॉल्व करना सभी को आता है, माइनस चार आना चाहिए, तो कैसे करेंगे, दस और छह, है ना। So minus ten and plus six, तो आर की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, ten and minus six divide by this five. अब ये माइनस वाली वैल्यू तो लेनी नहीं है because these are the quantities, वो नेगेटिव तो हो नहीं सकती क्वांटिटीज, सो माइनस वाली इग्नोर करेंगे तो आर की वैल्यू टेन बाई फाइव यानी कि आ गई मेरे पास टू, आर की वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई, राइट। ठीक है, आर की वैल्यू टू आ गई। अब आगे देखो, अगर मैं इन्हीं क्वांटिटीज को, इन्हीं वेराइटीज को C is to A is to B के रेशियो में मिक्स करूं तो आप देखो जरा C is to A is to B का मतलब क्या होगा, C is to A is to B. तो C is what A R square, B is A R and A is what, sorry A is A and B is A R. तो जब आप C is to A is to B का रेशियो निकालोगे तो यहाँ पर ए से ए तो कट ही जाएगा, इसकी जगह क्या आएगा आर स्क्वायर, ए की जगह आएगा वन और बी की जगह क्या आ जाएगा आर। तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो गई चार, बिकॉज आर की वैल्यू तो दो आ चुकी है मेरे पास। तो four is to one is to two के रेशियो में आप इन्हें मिक्स कर रहे हो। ठीक है, अब इनकी कीमतें क्या थी, इनकी इनकी जो कॉस्ट थी वो क्या थी, twenty eight, thirty six and forty five, twenty eight, thirty six and forty five. तो इनको मिलाने के बाद क्या कॉस्ट आएगी वो again you can calculate by using weighted average, right. Weighted average से आप निकाल सकते हो इस चीज को। So N one into A one, twenty eight into four is what one one two, plus thirty six into one is what thirty six, forty five into two is what ninety, divided by N one plus N two plus N three, मतलब इट इज सेवन। तो कितना हो गया एक सौ अड़तालीस प्लस नब्बे दो सौ अड़तीस, two thirty eight by seven, seven three ज़ा ट्वेंटी वन बचेगा टू, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, चौंतीस रुपए आएगी मिक्सचर की कॉस्ट, यानी कि option C thirty four. Clear? Yes, बात समझ में आ रही सभी को? यस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Rohan a shopkeeper went to a wholesale market. Rohan एक दुकानदार था जो कि होलसेल मार्केट में गया।
ठीक है, to purchase apples. Apple purchase करने वो गया। Apples were being sold at a wholesale price of forty rupees per KG. ठीक है, चालीस के प्राइस पर एप्पल बेचे जा रहे थे। उसने क्या किया, कुछ बार्गेनिंग की, कुछ नेगोशिएशन किया, भैया थोड़ा बहुत महँगा दे रहे हो आप, थोड़ा सस्ता दे दो। तो उसने क्या किया, पचास किलो एप्पल चालीस परसेंट डिस्काउंट शॉपकीपर ने दिया। उसने कहा कि मैं थोक के भाव में खरीदूँगा, पूरे पचास किलो खरीदूँगा। तो शॉपकीपर ने बोला ठीक है, आप चालीस परसेंट डिस्काउंट ले लो। रोहन ने सारे एप्पल्स को परचेज किया, चालीस मतलब पचास के जी एप्पल्स को, और सभी को पचास परसेंट ऊपर मार्क किया, है ना। And used a balance that measured one KG for every eight hundred gram of apple sold. तो यहाँ पर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यूज होगा Dishonest Shopkeeper का, जो कि हम अभी हम आगे पढ़ने वाले हैं, लेकिन थोड़ा सा ही यूज हो रहा है, बहुत ज्यादा हाई फाई नहीं है, आप आराम से इसको समझ सकते हो। When he had x kg of apples left unsold, जब उसके पास एक्स केजी एप्पल्स अनसोल्ड बचे हुए थे, मतलब एक्स केजी जब तक नहीं बिके थे, he noticed that he had recovered 50% of the amount he had he paid to purchase whole lot of apples. तो तब तक वो 50% अमाउंट जो है, जो उसने जो उसने पे किया था, 50% कॉस्ट वो रिकवर कर चुका था, राइट। सो हमें बताना है वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स की वैल्यू हमें बतानी है क्या होगी। हम्म, बताइए भाई। वाह भाई वाह, शरद ने आंसर दिया है वन टेन बाई थ्री। चलिए देखो, चालीस परसेंट उसको डिस्काउंट मिला, मतलब चालीस रुपए की जो चीज थी जिसका प्राइस चालीस रुपए था, उसने चालीस परसेंट डिस्काउंट पर खरीद, है ना, चालीस परसेंट डिस्काउंट पर खरीदा, मतलब चार इंटू चार सोलह रुपए का इसका डिस्काउंट मिला, मतलब वो कितने प्राइस पर खरीदेगा, चौबीस के प्राइस पर, ठीक है। तो उसके, उसको जो कॉस्ट बियर करनी पड़ेगी, जो उसके लिए सीपी होगा, चौबीस के प्राइस पर उसने पचास के जी एप्पल खरीदे, यानी उसने बारह सौ रुपए पे किया, ठीक है, बारह सौ रुपए पे किया। और उसने क्या किया कि मार्कअप कर दिया पचास परसेंट से, मतलब जिस प्राइस पर उसने खरीदा था ना उसको पचास परसेंट बढ़ाकर बेच रहा है, पचास परसेंट बढ़ाकर बेच रहा है, मतलब कितने पर बेच रहा है, इसका पचास परसेंट कितना होगा, बारह रुपए। तो बारह रुपए आप इसमें बढ़ा दीजिए, यानी कि चौबीस प्लस बारह छत्तीस के प्राइस पर ये बेचेगा, ठीक है, छत्तीस के प्राइस पर बेचेगा। अच्छा, जब उसके पास एक्स के जी एप्पल बचे थे, है ना, तब तक वो फिफ्टी परसेंट कॉस्ट रिकवर कर चुका था। फिफ्टी परसेंट कॉस्ट रिकवर करने का मतलब है कि वो कितना रेवेन्यू कर चुका था अब तक, पचास परसेंट इसका, मतलब जो कॉस्ट उसने पे की थी उसका पचास परसेंट, नहीं छह सौ रुपए वो कमा चुका है अभी तक, छह सौ रुपए कमा चुका है ना। अच्छा, अब छह सौ रुपए कमाने के लिए उसको कितने एप्पल बेचने पड़ेंगे? तो मैं ये कह रहा हूं कि भाई छह सौ रुपए कमाने के लिए छत्तीस के रेट पर वो एप्पल बेच रहा है। सपोज एप्पल की कीमत बाजार में चल रही है बीस रुपए प्रति किलोग्राम, जो कि अभी आज के हिसाब से वो काफी कम है, लेकिन मान लेते हैं। तो आपने सौ रुपए खर्चा किया एप्पल पर, तो आपने कितनी क्वांटिटी खरीदी? तो आप दिमाग लगाओ, पांच केजी खरीदी ना, हंड्रेड बाई ट्वेंटी। टोटल आपने जो खर्चा किया, टोटल जो रेवेन्यू है उसको आप डिवाइड करोगे पर केजी प्राइस से, तो you get the quantity. तो कस्टमर को कितनी क्वांटिटी लगेगी भाई? कस्टमर को, कस्टमर इसके लिए छह सौ रुपए देगा, है ना, और छत्तीस के प्राइस के हिसाब से देगा। लेकिन सवाल मेरा यह है, इतनी क्वांटिटी आइडली रोहन को कस्टमर को हैंडओवर करनी चाहिए, चाहिए थी, लेकिन रोहन एक बेईमान दुकानदार था, तो आइडली उसने यहां पर कितनी बेची है बताओ क्वांटिटी? तो मैं ये कह रहा हूं कि वो वन केजी एप्पल की जगह एट हंड्रेड ग्राम देता है, मतलब बीस परसेंट की वो चीटिंग करता है कि नहीं करता, बताइए। तो जो क्वांटिटी एक्चुअल में उसको देनी चाहिए थी उससे उसने बीस परसेंट कम दी होगी, यस और नो? ये बात आप मेरी बात समझ पा रहे हो कि नहीं? तारे मैच हो रही है कि नहीं हो रही? ये समझो कि भाई मैं ये कह रहा हूं कि आइडली उसे सब कुछ भूल जाओ, अगर ये बेईमानी वाली बात ना होती तो मैं कहता कि छह सौ रुपए का उसे रेवेन्यू करना है और छत्तीस के रेट पर बेच रहा है, तो आइडली क्वांटिटी उसे कस्टमर को इतनी देनी चाहिए थी, लेकिन इतनी ना देकर वो हजार की जगह आठ सौ देता है, मतलब बीस परसेंट की चीटिंग करता है, तो इसमें बीस परसेंट कम देगा, यानी इसका अस्सी परसेंट की क्वांटिटी उसने दी है। Actual quantity sold, we can say this is the actual quantity sold, actual quantity sold is this, yes और नो? ये एक्चुअल क्वांटिटी इसने बेची है, राइट? तो एक्चुअल क्वांटिटी इसने बेची है इतनी, तो ये कितना हो गया आप देखो, पॉइंट से जीरो कट गया, आठ इंटू चार अड़तालीस, चार सौ अस्सी अपॉन छत्तीस, बारह से अगर मैं काट दूंगा तो बारह से गया तीन बार, बारह से गया चालीस बार, फोर्टी बाई थ्री सोल्ड है, तो अनसोल्ड कितनी हो जाएगी? Unsold is equal to what, x, यही तो बोला एक्स के जी अनसोल्ड, ठीक है। सो टोटल क्वांटिटी उसके पास थी फिफ्टी के जी, उसमें से सोल्ड हो गई फोर्टी बाई थ्री, तो अनसोल्ड कितनी हो गई, डेढ़ सौ माइनस चालीस, एक सौ दस अपॉन तीन के, ये हो गई unsold, and that is the value of x, यानी कि option B is right answer. Clear? Option B is correct. Clear है सभी को? यस और नो? यस। अगला सवाल देखो, A milkman purchases 10 liters of milk at rupees 7 per liter and forms a mixture by adding freely available water which constitutes 16.66% of the mixture. Later on, he replaced the mixture by some freely available water and thus the ratio of milk to water becomes two is to one. He then sold the new mixture at the cost price of milk and replaced amount of mixture at twice the cost price of milk. Then what is the प्रॉफिट परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंट क्या होगा? Thank you so much Rajat, many many congratulations IBPS SO के लिए, है ना। डेफिनेटली इतनी मेहनत आपने की है तो रिजल्ट भी पॉजिटिव आएगा, चिंता मत करो। हाँ जी, जितने भी लोग सेशन को देख रहे हैं एक बार लाइक अगर आप कर देंगे तो ये थोड़ा बेटर रहेगा हमारे वीडियो के लिए। हाँ जी, लर्निंग कैप्सूल वाले हर्षल सर का यहाँ पर कमेंट है, नमस्ते जी। हाँ जी हाँ, अरे भैया ऐसे ही है, देखो बच्चों को पढ़ाना है तो को-, कोई भी ये मैटर नहीं करता कौन सा चैनल क्या है ना। जब आप यूट्यूब पर क्लास ओपन करते हो तो आप किसी भी चैनल पर जा सकते हो, अब मैं यहाँ पढ़ाऊँ या कहीं पढ़ाऊँ वो मैटर नहीं करता, है ना, वो फ़र्क नहीं पड़ता। बस ये जो है पढ़ाई होनी चाहिए, पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए, राइट। और मेरी भी जो है चीज़ें चलती रहनी चाहिए, अदरवाइज अगर मैं लंबे समय तक नहीं पढ़ाऊँगा तो मैं भी चीज़ों को भूल जाऊँगा। एज अ ह्यूमन बीइंग आपकी एक टेंडेंसी होती है कि जब लंबे समय तक आप किसी चीज़ से डिटैच होते हो, दूर होते हो, तो आप उसे भूल जाते हो। जैसे कि आप अगर सपोज आपको बीटेक करे हुए चार साल हो गए और सपोज आपने इलेक्ट्रॉनिक्स में बीटेक की है, तो आपको ये भी अब याद नहीं होगा कि डायोड कैसे काम करता है, नहीं होगा ना, अगर आप उससे टच में नहीं हो। ऑल्दो आपने वो चीज़ उस समय बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ी थी, सब कुछ आपको आता था, लेकिन अब कुछ भी नहीं आता होगा, है ना। तो इसीलिए ये ज़रूरी है। तो लर्निंग कैप्सूल वाले हर्षल सर हैं, बहुत ही बेहतरीन पढ़ाते हैं। और आपको पता है कि सबसे ज़्यादा अच्छी बात मुझे इनकी ये लगती है कि कोई भी मेमोरी बेस्ड पेपर होता है सबसे पहले सॉल्व कराते हैं, है ना। एक दिन पूछूंगा सर से कि इस चीज़ का राज क्या है, है ना, क्या राज है कि आप मेंस का भी पेपर इतनी जल्दी करा देते हैं, आज तक मुझे समझ नहीं आया।
चलिए अच्छी चीज़ है, हमें भी काफी कुछ सीखने को मिलता है। अब milkman purchases 10 litres of milk at 7 rupees per litre, तो कर लेते हैं। देखो मतलब उसने जो खर्चा किया वो तो मिल्क पर किया ना, पानी तो फ्री होता है, बोला है ना फ्रीली अवेलेबल वाटर। सो मतलब जो उसके लिए कॉस्ट प्राइस हुआ वो तो मेरे पास हो गया 70 रुपए, कॉस्ट प्राइस तो 70 रुपए हो गया। आगे बोला है forms a mixture by adding some freely available water which constitute 16.66% of the mixture. मतलब जो मिक्सचर है उसमें 16.66% पानी है, यानी 1/6 पानी है। मतलब मैं बोलता हूँ कि अगर 6 लीटर मिक्सचर है तो उसमें 1 लीटर पानी है, तो मतलब रिमेनिंग 5 लीटर मिल्क है, मतलब फाइव इज टू वन होगा रेशियो मिल्क और वाटर का। तो हम ये कह रहे हैं कि भाई 10 लीटर अगर मिल्क है तो मिल्क तो हमें दिया गया था ना 10 लीटर, सो 10 लीटर मिल्क है तो 2 लीटर पानी होगा, हम ये कह सकते हैं। अच्छा आगे देखो, इसने कुछ क्वांटिटी रिप्लेस कर दी। अच्छा ओके, कुछ क्वांटिटी रिप्लेस करने का मतलब है कि मिक्सचर की कुछ क्वांटिटी इसने निकाली और उसमें उतना ही पानी मिला दिया, तो रेशियो बिकम्स टू इज टू वन। ठीक है, तो फाइव इज टू वन रेशियो था, अब उसने कुछ क्वांटिटी निकाली है, है ना, और रेशियो बन जाता है टू इज टू वन। तो बहुत आसानी से देखो, अगर वैसे तो हम इसको मिक्सचर वाले कॉन्सेप्ट से कर सकते हैं, है ना, थोड़ा और आसानी से कर सकते हैं, बट अभी बाय डिफॉल्ट मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि सपोज आपने मिक्सचर वाला चैप्टर उतनी डेप्थ में नहीं पढ़ा है, है ना, तो मैं एकदम आराम से बेसिक से इसको कराता हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि सपोज मिल्क यहाँ से जो भी क्वांटिटी आपने निकाली उसमें मिल्क निकला फाइव एक्स, तो वाटर कितना निकलेगा टू एक्स, है ना। मिल्क निकला फाइव एक्स और वाटर निकला टू एक्स, क्योंकि जो क्वांटिटी आप निकालोगे, सॉरी फाइव एक्स और एक्स, फाइव इज टू वन का रेशियो है ना, जो भी क्वांटिटी आप निकालोगे वो इसी रेशियो में निकलेंगी ना, जो रेशियो यहाँ पर है। तो जो मिल्क आपके पास बचा वो बचा टेन माइनस फाइव एक्स और वाटर आपके बचा पास बचा टू माइनस एक्स, राइट। और उतना ही आपने क्या मिला दिया पानी, तो आपने क्वांटिटी निकाली थी सिक्स एक्स और उतना आपने पानी मिला दिया तो सिक्स एक्स यहाँ पर ऐड हो गया, ठीक है। तो ratio of milk to water becomes two is to one, तो मिल्क और वाटर का रेशियो टू इज टू वन हो जाता है। इस चीज को हम और आसानी से, काफी आसानी से, और इनफैक्ट मेंटली आप कर सकते थे, लेकिन मैं अभी उस चीज में जाना नहीं चाहता कि फिर आपके दिमाग में कंफ्यूजन आ जाएगा कि सर ये कैसे हुआ वो कैसे हुआ, तो फिर हमें मिक्सचर का ही कॉन्सेप्ट पढ़ना पड़ेगा, तो इसलिए मैंने इसको बेसिक से किया है। So we can say this is what two plus five x and this is equal to, this ratio becomes two is to one. तो यहाँ से बड़े आराम से मेरे पास x की वैल्यू आ जाएगी कितनी, four plus ten x equals to ten minus five x, तो फिफ्टीन एक्स बराबर सिक्स, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, x की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई फाइव, x की वैल्यू थ्री बाई फाइव आ गई। यस, चलिए x की वैल्यू थ्री बाई फाइव आ गई। समझ गए बात को? तो हमने कितनी क्वांटिटी रिप्लेस की थी बताइए, हमने कितनी क्वांटिटी रिप्लेस की थी ये हम निकाल सकते हैं। तो quantity replaced was six x, है ना। तो he then sold the new mixture at the cost price. तो न्यू मिक्सचर उसके पास कितना होगा? न्यू मिक्सचर तो उतना ही होगा ना जितना पहले था, राइट? क्योंकि जितनी हमने क्वांटिटी निकाली उतना ही पानी मिला दिया, मतलब मिक्सचर वही रहेगा हमारे पास। कितना? बारह लीटर। तो अगर मैं ओवरऑल सेलिंग प्राइस की बात करूं तो सेलिंग प्राइस कितना होगा? देखो न्यू मिक्सचर जो है बारह लीटर उसके पास है और उसने उसको कॉस्ट प्राइस पर ही बेचा, ठीक है। मिल्क का कॉस्ट प्राइस है सात, सेवन रुपीज पर लीटर, मतलब सात के रेट पर बेचा। And the replaced amount of mixture, तो कितना रिप्लेस किया था उसने? Five x plus x, six x उसने निकाल लिया था। तो सिक्स एक्स का मतलब कितना हो गया? सिक्स एक्स का मतलब हो गया eighteen by five. Eighteen by five उसने बेचा at twice the cost of the milk, twice of the cost of the milk मतलब चौदह के रेट पर बेचा, है ना। सही लिखा है ना मैंने, कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक। टू बाई फाइव होगा सर, कहां पर, कहां पर टू बाई फाइव होगा? कुछ मिस्टेक की शायद। Okay, this is two by five, तीन से अगर काटेंगे तो टू बाई फाइव आएगा, ठीक है। So it is what, twelve by five, twelve by five. तो अब मुझे क्या चाहिए? प्रॉफिट परसेंट चाहिए। तो प्रॉफिट परसेंट के लिए मुझे सीपीएसपी का रेशियो चाहिए। इसको सॉल्व करने से पहले सीपीएसपी का रेशियो निकाल लो ना, क्योंकि सेवन का फैक्टर मुझे कॉमन दिखाई दे रहा है। तो सीपी इज टू एसपी देखो क्या बनेगा, सीपी इज टू एसपी क्या बनेगा देखो। तो CP is what seventy and SP is how much, twelve into seven plus twelve by five into fourteen. तो होगा क्या, यहाँ पर सेवन का फैक्टर कैंसिल हुआ टेन टाइम्स, सेवन से कैंसिल, सेवन से टू टाइम्स। तो हम कह सकते हैं कि this is ten is to, this is twenty four by five which is four point eight, four point eight plus twelve is what, sixteen point eight. So this is as good as hundred is to one sixty eight. So we can say कि यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है कितना, अड़सठ परसेंट का, सिक्सटी एट परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। That means option A is correct. ठीक है, यस, इज इट क्लियर? तो अल्टीमेटली आपका टारगेट क्या होना चाहिए, जब भी आपको प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट पूछा जाए तो आपको पहुंचना सीपीएसपी के रेशियो तक है। वो कैसे पहुंचेंगे वो आपको सोचना है। अगला सवाल देखो, Okay, a certain manufacturer sells a product to a distributor. तो देखो सप्लाई चेन मुझे दी गई है, मैन्युफैक्चरर डिस्ट्रीब्यूटर को देता है दस परसेंट के प्रॉफिट पर, डिस्ट्रीब्यूटर डीलर को बेचता है, डीलर रिटेलर को बेचता है, रिटेलर फाइनली कस्टमर को बेचता है। अब सवाल यह है कि if the customer had bought it from the distributor directly at distributor selling price, है ना, कस्टमर जो है डिस्ट्रीब्यूटर से डायरेक्टली खरीदता, so how much reduction in the price would he have got with respect to buying it from the retailer. तो उसको कितना परसेंट रिडक्शन प्राइस में मिल जाता है ना, कितना उसका फायदा हो जाता है, वी कैन से एक तरीके से ये भी कह सकते हैं। डेफिनेटली प्रतीक आपने अगर मेहनत की है तो सिलेक्शन पक्का ही है, है ना, क्योंकि अगर आप ऊपर वाले में मानते हो तो ये भी मानते होगे कि मेहनत आपने की है तो कहीं ना कहीं उसका फल भी मिलता है, है ना। या तो मानो ही मत कि आप ये कहते हो कि भगवान ही नहीं है, भगवान अगर है तो मेहनत का फल मिलेगा। करते रहिए, अपने रास्ते पर चलते रहिए, कभी ना कभी तो मंजिल मिलेगी, है ना। और रास्ते को एंजॉय करते हुए चलिए, ऐसा नहीं है कि बस हाँ इंतजार में बैठे हैं, कुछ फायदा हो तब तो फायदा है, अदरवाइज छोड़ ही देता हूँ बैंकिंग की प्रिपरेशन, ऐसा मत करो, है ना। जब आपने इतनी मेहनत की है, मैं प्रतीक आपको आई थिंक कई दो एक साल से देख रहा हूँ जहाँ तक मेरा अंदाजा है, तो जब आपने दो साल अपने जीवन के लगाए हैं तो एक आध महीना और सही, है ना, थोड़ा सा इंतजार करो। एग्जाम अच्छा गया है क्लर्क मेंस का तो सिलेक्शन भी होगा, है ना। तो ये सवाल मुश्किल लग रहा है आपको, है ना, उतना मुश्किल तो है नहीं, शायद सारी चीजें परसेंटेज का ही खेल है। देखो मैन्युफैक्चर, पहले सप्लाई चेन बनाता हूं मैं, मैन्युफैक्चरर बेचता है किसको, डिस्ट्रीब्यूटर को। मैन्युफैक्चरर बेचता है किसको, डिस्ट्रीब्यूटर को, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटर को। डिस्ट्रीब्यूटर से ये कहां जाता है, डीलर के पास। Distributor sells it to dealer, dealer sells it to retailer, and retailer finally sells it to customer, right. ये है चेन। तो होता क्या है यहां पर कि सबसे पहले टेन परसेंट प्रॉफिट पर इसको बेचता है, देन डिस्ट्रीब्यूटर डीलर को बेचता है और डीलर रिटेलर को बेचता है एट बीस परसेंट प्रॉफिट्स और markup we can say ten percent and twenty percent. तो ये टेन परसेंट एंड ट्वेंटी परसेंट के मार्कअप पर बेचते हैं। एंड फिर रिटेलर क्या करता है, क्योंकि रिटेलर को तो कस्टमर से डील करना है जो कि डिस्काउंट मांगेगा, तो वो पहले मार्कअप कर देता है, बीस परसेंट बढ़ा देता है और फिर दस परसेंट का डिस्काउंट दे देता है, है ना, बीस परसेंट बढ़ा देता है और फिर दस परसेंट का डिस्काउंट दे देता है, ठीक है, कस्टमर को। ये पूरी चेन है। तो अगर रीट जो कस्टमर है वो डायरेक्ट डिस्ट्रीब्यूटर से खरीदता है इस प्राइस पर, भाई डिस्ट्रीब्यूटर का सेलिंग प्राइस कहां पर आएगा, यहां पर आएगा, और कस्टमर के लिए जो करंट सेलिंग प्राइस है वो यहां पर आ रहा है, तो इसको कितना फायदा होता है। इसका मतलब ये वाली चेन तो मेरे किसी काम की नहीं है, right. Manufacturer to distributor and distributor to dealer, ये जो भी हो रहा है वो मेरे किसी काम का नहीं है, है ना। मेरे लिए यूजफुल क्या है, डीलर एंड कस्टमर का जो प्राइस है वो। तो मैं शुरुआत यहीं से करूंगा ना, उसको अननेसेसरी सौ वगैरह मान के करने से फायदा क्या, आप शुरुआत यहीं से करो। तो मैं ये कह रहा हूं कि भाई डीलर ने सबसे पहले, अब देखो आप सौ मान के भी कर सकते हो या रेशियो मेथड भी लगा सकते हो, this is up to you, क्योंकि वैल्यूज आसान है तो सौ मान के भी हम कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने कहा कि भाई सौ रुपये ये प्राइस है, ठीक है, ये प्राइस है सपोज सौ रुपये, ठीक है, यहाँ पर प्राइस है सौ रुपये, तो ये कितना होगा एक सौ बीस। अब एक सौ बीस पर बीस परसेंट बढ़ाओगे तो कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, है ना। इसका बीस परसेंट हो गया कितना चौबीस, चौबीस जोड़ोगे तो एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर पर टेन परसेंट आप डिस्काउंट दोगे, है ना, तो वन फोर्टी फोर पर टेन परसेंट डिस्काउंट दोगे तो कितना बनेगा, तो फोर्टीन पॉइंट फोर को कम कर दोगे तो वन फोर्टी फोर में फोर्टीन पॉइंट फोर कम किया तो वन ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्स आएगा यहाँ पर, ठीक है। ये कैलकुलेशन यू कैन डू, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि अगर कस्टमर डायरेक्टली इस प्राइस पर खरीदता तो कितना परसेंट रिडक्शन हो जाता है इसके प्राइस में, तो मैं कह सकता हूं ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्स का रिडक्शन हो जाता है, किस पर, इस पर, राइट। तो ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्स जो है ना वो वन ट्वेंटी नाइन पॉइंट सिक्स का कितना परसेंट है ये मुझे निकालना है, है ना, बेसिकली ये मुझे कैलकुलेट करना है। तो आप देख लो इसको मैं लगभग क्या लिख सकता हूं तीस, और इसको लगभग एक सौ तीस लिख देता हूं, तीस अपॉन एक सौ तीस इंटू सौ, राइट। तो तीन सौ अपॉन तेरह, तेरह इंटू दो छब्बीस, बचेगा कितना चार, तेरह इंटू तीन उनतालीस, लगभग ट्वेंटी थ्री परसेंट आएगा। तो ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास कौन सा ऑप्शन है, ट्वेंटी टू पॉइंट एट परसेंट, ठीक है, ट्वेंटी टू पॉइंट एट परसेंट हम डेफिनेटली लगा सकते हैं यहाँ पर। Yes, battery saver in mobile, sorry sir, just wanted to thank you, बहुत दिनों बाद आपका सेशन आया है, if some day I get a chance to, अरे कोई नहीं, आप रजत डेफिनेटली इंटरव्यू रिजल्ट भी अच्छा आएगा, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। इतनी मेहनत आपने की, दो हज़ार उन्नीस से आप लगातार लगे हुए, तो अब समय आ चुका है कुछ अच्छा होने का।
ठीक है, डन है। चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत ही प्यारा सवाल है अगला। Virendra and Gurendra purchased one camera each at the same price, ठीक है। लेटर ऑन अमरेंद्र, तो वीरेंद्र एंड गुरेंद्र ने सेम प्राइस पर एक कैमरा खरीदा, उसके बाद इन दोनों ने अमरेंद्र को कैमरा बेच दिया इक्वल प्राइस पर, ठीक है। अच्छा, दोनों ने इक्वल प्राइस में खरीदा और इक्वल प्राइस में बेचा, यानी दोनों के सीपी भी सेम है, एसपी भी सेम है, okay. But the profit percent of Virendra was P while the same for Gurendra was Q. अच्छा, आप कहोगे तो दोनों के सीपी सेम है, एसपी भी सेम है, तो प्रॉफिट परसेंट अलग अलग क्यों है, ये तो नहीं होना चाहिए, है ना। एंड ऐसा इसलिए हो रहा है, आगे दिया गया Gurendra calculated the profit percent on selling price. तो गुरेंद्र क्या करता है, सेलिंग प्राइस पर प्रॉफिट परसेंट कैलकुलेट करता है, इस वजह से दोनों के प्रॉफिट परसेंट अलग अलग आते हैं, P and Q. And Q and P में रिलेशन भी दिया गया है, Q is forty one two by three percent of P. अच्छा, if Amarendra sells one of the camera to Dholakia at P percent profit, तो पहले पी की वैल्यू तो पता होनी चाहिए। Then what is the cost price for Dholakia while Amarendra purchase each camera at 240, ठीक है। चलिए तो एक बार ट्राई कीजिए इसको, कैसे करें इसको बताइए। यस, तो शरद ने आंसर दिया है पांच सौ छिहत्तर, फाइव सेवेंटी सिक्स, ओके। हम्म, देखो आपको, देखो ये पूरा खेल लैंग्वेज का है। अगर आप लैंग्वेज को ढंग से समझ गए तो आपके नंबर ऑफ स्टेप्स बचेंगे, कैलकुलेशन बचेगी। लैंग्वेज नहीं समझे तो हर किसी के लिए आप अलग अलग वेरिएबल मानोगे और फिर दिक्कत आएंगी, है ना। पहले आपने पूरा क्वेश्चन पढ़ लिया तो पूरी कहानी आपको क्लियर हो गई कि किसने किसको खरीदा, किसने किसको बेचा, ठीक है। तो हम ये कह रहे हैं कि वीरेंद्र एंड गुरेंद्र की बात कर रहे हैं यहाँ पर, वीरेंद्र एंड गुरेंद्र, ठीक है। यहाँ पर लिख रहे हैं इनका सीपी और यहाँ लिख रहे हैं हम इनका एसपी, ठीक है। सीपी और एसपी की बात कर रहे हैं। तो आप देखिए कि दोनों ने इक्वल प्राइस पर खरीदा था, तो लेट्स सपोज दोनों के लिए कॉस्ट प्राइस है एक्स, इसके लिए भी एक्स है और इसके लिए भी एक्स है, और दोनों के लिए जो सेलिंग प्राइस है, दोनों ने अमरेंद्र को बेचा किस प्राइस पर, 240 पर, ये चीज दी गई है इनमें। दोनों के लिए जो सेलिंग प्राइस है 240 है।
ठीक है, अगर मैं प्रॉफिट परसेंट की बात करूं तो प्रॉफिट तो दोनों के सेम ही होंगे ना भाई, प्रॉफिट दोनों के सेम होंगे। लेट सपोज प्रॉफिट इसको y का हो रहा है, जो भी हो रहा है, मतलब y मान लो, और इसको ही प्रॉफिट हो रहा है y, तो दोनों का डिफरेंस सेम होगा। लेकिन जब हम प्रॉफिट परसेंट की बात करते हैं तो गुरेंद्र कैलकुलेट करता है सेलिंग प्राइस पर, ठीक है। तो Q is 41 2 by 3 percent of P. Now what is 41 2 by 3 percent? इसका मतलब हो गया 25% प्लस 16 2 बाई 3 परसेंट, 25% मतलब 1 by 4 and that is 1 by 6, तो 1 by 4 plus 1 by 6 5 by 12। अब सेशन के शुरुआत में आप देखोगे तो ये चीज हमने डिस्कस की थी एक क्वेश्चन में और, है ना। तो 41.66% की वैल्यू क्या होती है, जो लोग शुरुआत से जुड़े हैं उनको याद हो गई होगी, 5 बाई 12, है ना। तो हमें दिया गया Q is 5 by 12 of P। सवाल कहता है कि Q is 5 by 12 of P। Now Q किसका प्रॉफिट परसेंट है, गुरेंद्र का, है ना। तो गुरेंद्र का प्रॉफिट परसेंट क्या होगा, profit upon CP into hundred. Yes, तो गुरेंद्र का प्रॉफिट तो Y है और इसके लिए सीपी क्या है, X। नहीं, not profit upon CP. Gurendra calculated the profit percent on selling price, तो profit upon selling price into hundred, यही तो आएगा। और इसके लिए क्या आएगा, this is five by twelve times. अच्छा, वीरेंद्र की बात करेंगे तो वीरेंद्र के लिए क्या आएगा, profit percent, profit upon CP into hundred, तो प्रॉफिट बाई सीपी यानी पी बाई एक्स, ये आएगा। यस, पी बाई एक्स आएगा। तो profit, sorry not profit is Y, profit क्या है इसके लिए Y, yes, Y upon X. तो इसने प्रॉफिट निकाला एसपी पर और इसने प्रॉफिट निकाला सीपी पर, बस इतना ही अंतर है। इंटू हंड्रेड दोनों में आएगा, वो कैंसिल हो जाएगा, उसको लिखने की क्या जरूरत है, ठीक है। तो यहां से होगा क्या कि वाई से वाई कैंसिल हो गया, ठीक है, बारह से गया ये बीस बार, एक्स की वैल्यू बीस इंटू पांच कितनी आ गई, सौ। यानी कि दोनों के लिए जो सीपी था वो सौ रुपए था। दोनों के लिए अगर सीपी सौ रुपए था तो पी परसेंट की वैल्यू क्या आएगी, यानी पी परसेंट की वैल्यू जो है वो क्या है, y upon x into hundred, यानी प्रॉफिट। इसके लिए प्रॉफिट कितना है, अगर ये सौ रुपए हो गया तो सौ रुपए और इसमें कितना फर्क आ गया, सौ से दो सौ चालीस जाने में एक सौ चालीस परसेंट का चेंज है। लेकिन पी जो है, हाँ, सौ से दो सौ चालीस जाने में एक सौ चालीस परसेंट का चेंज है, ठीक है, यस। तो P की वैल्यू 140% आ जाएगी भाई। अरे भाई कैसे आएगी P की वैल्यू 140%, X की वैल्यू 100 आ चुकी है और वीरेंद्र का प्रॉफिट P परसेंट है और वीरेंद्र सीपी पर ही कैलकुलेट करता है, तो 100 से 240 जाने में 140% का चेंज है कि नहीं, तो P is 140%। अब सवाल कहता है कि अमरिंद ने कैमरा ढोलक ढोलकिया को भेज दिया P परसेंट प्रॉफिट पर, तो अमरिंद ने कितने में खरीदा था दोनों से, 240 रुपए में।
और ढोलकिया को ये पी परसेंट प्रॉफिट पर बेचेगा, मतलब 140% के प्रॉफिट पर बेचेगा। तो 140% अगर मैं इसका निकालूंगा तो कितना आएगा आप देखो, चौदह इंटू चौबीस कर दो, चौदह इंटू चार छप्पन, कैरी हो गया पाँच, अट्ठाईस प्लस पाँच तैंतीस हो गया, थ्री थर्टी सिक्स ऐड कर दिया, कितना हो गया ये फाइव सेवेंटी सिक्स। यानी ढोलकिया को ये कैमरा कितने का पड़ेगा, पाँच सौ छिहत्तर रुपए का है ऑप्शन में, यस ऑप्शन सी। यस और नो। अरे भैया विराज, कोई रिकॉर्ड वगैरह थोड़ी बनाना है हमको, कोई रिकॉर्ड बना के कोई मेडल मिलने वाला है, ग्यारह घंटे बारह घंटे का रिकॉर्ड। ये मैराथन लेने का कोई मतलब ये नहीं कि रिकॉर्ड बनाऊं, इसका मतलब ये है कि एक वीडियो में सभी को जीवन भर के लिए आजीवन एक प्रॉफिट लॉस का ऐसा वीडियो मिल जाए जिसमें दोबारा कुछ पढ़ने की जरूरत ही ना पड़े, है ना। फिर पार्ट वन पढ़ लेते हो, फिर आप पार्ट टू का वेट करते हो, थ्री का वेट करते हो, एक ही वीडियो में सब कुछ मिल जाए, है ना। बाकी इस वीडियो का कोई, कोई रिकॉर्ड तोड़ना या इस, ये सब मोटिव ही नहीं है, है ना। अगला सवाल देखो, A merchant earns 25% profit in general. Once his 25% consignment was abducted, है ना, उसको कंसाइनमेंट चोरी हो गया, अगवा कर लिया गया forever by some gundas. Trying to compensate his loss, he sold the rest amount by increasing the selling price by 20%. What is the new profit percentage or loss? बताइए। हाँ जी, तो यूजुअली मर्चेंट को 25% का प्रॉफिट होता है, मतलब हम ये कह रहे हैं कि चार रुपए की चीज है तो उसे पांच रुपए में ये बेचता है, है ना। तो मैं सीपी और एसपी की बात करता हूँ, ठीक है। चार रुपए रेट है और पांच रुपए के रेट पर ये बेचता है, लेकिन कंसाइनमेंट कितना है, लेट सपोज यहाँ पर जो भी है फोर केजी मान लेते हैं, तो बेचेगा भी कितना, फोर केजी, ठीक है। लेकिन अब होता क्या है कि फोर केजी था उसके पास कंसाइनमेंट, तो उसकी कीमत कितनी हो गई, सोलह रुपए, ठीक है। अब इसमें से पच्चीस परसेंट एबडक्ट हो गया, मतलब तीस परसेंट, मतलब पच्चीस परसेंट कम कर दोगे इसमें तो थ्री केजी इसके पास बचा आप केवल, कितना बचा, थ्री केजी।
पच्चीस परसेंट कम हो गया तो थ्री के जी बचा। तो अब जब इसे बेचेगा, सेलिंग प्राइस को बीस परसेंट बढ़ाकर बेचेगा, तो सेलिंग प्राइस जो पांच रुपए था इसको आप बीस परसेंट बढ़ा दोगे, बीस परसेंट बढ़ा दोगे मतलब इस छह रुपए हो जाएगा। तो जब आप बेचोगे तो छह इंटू तीन अट्ठारह रुपए के बेचोगे ना, इसको अट्ठारह में बेचोगे। तो अब उसका जो प्रॉफिट या लॉस होगा वो कितना होगा, तो पहले मतलब जो उसका ओरिजिनल सीपी था, वो जो चीज उसने सोलह रुपए में खरीदी है वो अट्ठारह रुपए में उसको बेच रहा है, तो हम कह सकते हैं कि दो रुपए का उसको प्रॉफिट हो रहा है सोलह पर। दो बटा सोलह मतलब एक बटा आठ, एक बटा आठ इंटू सौ करोगे तो कितना आएगा, साढ़े बारह percent, twelve point five percent. Yes, twelve point five percent profit, option C is correct. Clear है सभी? यस। अगला सवाल देखो, Profit on selling 10 candles equals to selling price of 3 bulbs, while loss on selling 10 bulbs equals to selling price of 4 candles. Also, profit percent equals to loss percentage and cost of candle is half of the cost of a bulb. What is the ratio of selling price of candle to the selling price of a bulb? Okay. सवाल पढ़ के लग रहा है कि बहुत ही प्यारा सवाल है, बहुत मजेदार है ना, डिफिकल्ट भी हो सकता है थोड़ा। अब डिफिकल्ट है आसान है वो तो पहला स्टेप लिखने के बाद पता लगेगा, है ना। कैसे करेंगे इसको बताओ। शरद का आंसर है यहाँ पर थ्री टू टू, ऋषिकेश का आंसर है वन इज टू वन। चलिए देखते हैं। देखो एक काम करते हैं, यहाँ पर दो चीजें हैं, कैंडल एंड बल्ब, इतना तो समझ आ गया।
candle and bulb, ठीक है। अब इनका मैं लिखता हूं सीपी और SP, cost price selling price, each candle each bulb का। मुझसे कहा गया है, सवाल ये कहता है कि cost of candle is half of the cost of bulb. तो बल्ब की कॉस्ट मैंने मान ली दो सौ रुपये, तो कैंडल की कॉस्ट मैं मानूँगा सौ रुपये, है ना। दो सौ रुपये और सौ रुपये मानकर चल सकता हूं, यस। अच्छा, बोला है also the profit percentage equal to loss percentage. Profit किस पर हो रहा है? कैंडल पर। तो कैंडल पर सपोज आपको पी परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, है ना, या एक्स परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, तो यहां पर क्या होगा, एक्स परसेंट का आपको लॉस होगा, होगा कि नहीं होगा, है ना। इसका एक्स परसेंट कितना होगा, सौ का एक्स परसेंट एक्स रुपीज ही होगा, और इसका एक्स परसेंट कितना होगा, टू एक्स रुपीज। यानी आपको यहां पर ईच बल्ब पर टू एक्स का क्या होगा, लॉस होगा। ईच बल्ब पर टू एक्स का लॉस होगा, राइट। ईच बल्ब पर टू एक्स का क्या होगा, लॉस होगा, ठीक है। सवाल यह कहता है selling profit on selling ten candles equal to selling price of three bulbs. अच्छा, एक कैंडल पर प्रॉफिट है एक्स, तो टेन कैंडल्स पर कितना होगा, टेन एक्स होगा कि नहीं होगा। अगर एक कैंडल पर प्रॉफिट है एक्स तो टेन कैंडल पर होगा टेन एक्स, तो it is equal to selling price of three bulbs. तो एक बल्ब का सेलिंग प्राइस कितना हो गया, टेन एक्स बाई थ्री। नहीं समझे बात को, फिर से समझो। देखो एक कैंडल पर प्रॉफिट है एक्स, सवाल कहता है कि profit on selling ten candles, so it will become ten x and that is equal to selling price of three bulbs. तो तीन बल्ब का सेलिंग प्राइस टेन एक्स है, तो एक बल्ब का कितना होगा, टेन एक्स बाई थ्री होगा, है ना। While the loss on selling ten bulbs, तो टेन बल्ब्स पर लॉस कितना होगा, टेन टाइम्स इसका, इसका टेन टाइम्स कितना होगा, twenty x. That is equal to selling price of four candle. तो फोर कैंडल का सेलिंग प्राइस इतना है, तो एक कैंडल का कितना होगा, ट्वेंटी एक्स बाई थ्री होगा। एक कैंडल्स का कितना होगा, twenty x by three. So it is what, five x. तो हमें क्या चाहिए यहां पर, what is the ratio of the selling price of candle to that of bulb. तो कैंडल का सेलिंग प्राइस है फाइव एक्स और बल्ब का क्या है, ten x by three, ten x by three. X से एक्स कट ही गया, फाइव से गया ये टू टाइम्स, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू टू मेरा आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा, three to two. Yes, clear है बात, three to two, that means option B is correct. Yes.
चलिए अब आते हैं हम अपने लास्ट कॉन्सेप्ट पर, है ना, और इस पर भी बहुत सारे सवाल हम करेंगे। And this is the concept of dishonest shopkeeper, ठीक है, Dishonest Shopkeeper का कॉन्सेप्ट। अब कोई पैसा बढ़ाकर प्रॉफिट कमा रहा है वो एक अलग चीज है, डिसऑनेस्ट का मतलब है बेईमानी, मतलब जितनी क्वांटिटी आपको देनी चाहिए आप उतनी नहीं दे रहे हो, आप प्रॉमिस्ड क्वांटिटी से कम दे रहे हो, तो that is called dishonest shopkeeper concept, है ना। यही तो है डिसऑनेस्टी कि आप जो प्रॉमिस कर रहे हो क्वांटिटी उससे कम दे रहे हो, उस ऐसे करके आप प्रॉफिट कमा रहे हो, है ना। आप मार्कअप परसेंट लगाकर कुछ प्रॉफिट कमा रहे हो, that is okay, है ना। लेकिन अगर आप झूठ बोलकर प्रॉफिट कमा रहे हो तो that is called, that type of shopkeeper is called dishonest shopkeeper. तो देखो दो तरीके से प्रॉफिट, अब देखो शॉपकीपर एक मिडिल मैन है एक तरीके से, वो कहीं से सामान खरीदता है और किसी कस्टमर को बेचता है, तो वो बेईमानी दोनों तरफ कर सकता है, है ना, खरीदते समय भी कर सकता है, बेचते समय भी कर सकता है। तो लेट सपोज कि while buying from the wholesaler, while buy, buy करते समय उसने सपोज 20% की चीटिंग की, 20% चीटिंग उसने की, तो उसे कितना परसेंट का प्रॉफिट हो गया ये बताओ। बाय करते समय उसने 20% की चीटिंग की तो उसने कितना परसेंट का प्रॉफिट हुआ। खरीदते समय जब वो होलसेलर से खरीद रहा था, ठीक है, तो उसने 20% की चीटिंग की, है ना, उसने कुछ अपना वेइंग बैलेंस इस तरीके से रखा कि 20% जितना उसको लेना चाहिए था उससे 20% एक्स्ट्रा ले लिया, है ना, तो उसे कितना परसेंट का प्रॉफिट हुआ। तो देखो profit percent depends on CPSP ratio, right. तो अगर मैं सीपीएसपी के रेशियो की बात करूंगा तो ध्यान से समझना मेरी बात, 20% की चीटिंग का मतलब है कि उसने 100 ग्राम क्वांटिटी की जगह 120 ग्राम क्वांटिटी ले ली, राइट। मतलब जो क्वांटिटी उसे 100 ग्राम लेनी चाहिए थी, 100 ग्राम, उसकी जगह उसके पास 120 ग्राम आ चुकी है। मतलब जो प्रॉफिट है वो 20% ही है। तो आप हमेशा याद रखें कि खरीदते समय जितने परसेंट की चीटिंग होती है उतने ही परसेंट का प्रॉफिट होता है। मैं फिर से अपनी बात बता रहा हूं, खरीदते समय अगर कोई चीटिंग कर रहा है तो जितने परसेंट की चीटिंग उतने ही परसेंट का प्रॉफिट। फिर से बोल रहा हूं, खरीदते समय अगर कोई चीटिंग कर रहा है तो जितने परसेंट की चीटिंग उतने ही परसेंट का प्रॉफिट। रट ली, रट लो इस बात को, समझ लो, है ना। खरीदते समय जितने परसेंट की चीटिंग उतने ही परसेंट का प्रॉफिट, राइट। अब बात, बात करते हैं बेचते समय, है ना, कस्टमर को बेचते समय भी वो चीटिंग कर सकता है। तो वाइल सेलिंग, मैं कह रहा हूं वाइल सेलिंग, अगर बेचते समय वो पर्सन ट्वेंटी परसेंट की चीटिंग कर रहा है तो क्या होगा? और वो कॉस्ट प्राइस पर ही बेच रहा है, मतलब कस्टमर से ये कह रहा है कि भैया जितने का मैंने सामान खरीदा है, जिस रेट पर खरीद रहा है उसी रेट पर मैं बेच रहा हूं, है ना। वो सही भी है उसकी बात, जिस रेट पर खरीदा है, लेट सपोज एक रुपए प्रति ग्राम में खरीदा है, एक रुपए प्रति ग्राम में बेच रहा है, लेकिन वो प्रॉफिट कैसे कमा रहा है? वेट्स में हेरा फेरी करके बीस परसेंट कम दे रहा है कस्टमर को, है ना। तो उसको कितना परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है इस वजह से बताइए, इस वजह से उसे कितना परसेंट का प्रॉफिट होगा? अगर वो बेचते समय बीस परसेंट की चीटिंग करता है तो उसे कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा इस वजह से? तो भाई ध्यान से समझो बात को। अब यहां पर थोड़ा सा ट्विस्ट है कहानी में। खरीदते समय तो बड़ा आसान है कि जितने परसेंट की चीटिंग उतने परसेंट का प्रॉफिट, बीस परसेंट चीटिंग है, फाइव इस टू सिक्स रेशियो आएगा, बीस ही परसेंट होगा। लेकिन बेचते समय आप ध्यान दीजिए कि सपोज कस्टमर को उसने प्रॉमिस किया कि मैं आपको सौ ग्राम दूंगा, है ना। इसने किया कि भाई प्रॉमिस, कस्टमर को प्रॉमिस कर रहा है कि मैं आपको सौ ग्राम सामान दे रहा हूं, ठीक है, हंड्रेड ग्राम, ठीक है। लेकिन एक्चुअल में देगा कितना, एक्चुअली कितना देगा? एक्चुअल में बीस परसेंट की चीटिंग करेगा, मतलब अस्सी ग्राम देगा ना, इसमें बीस परसेंट कम देगा, है ना। तो हम अब लेट सपोज कि एक ग्राम का प्राइस एक रुपए है, तो कस्टमर से कितने रुपए लेगा? कस्टमर को तो लगेगा कि भैया मुझे तो सौ ग्राम मिल गया, है ना, सौ रुपए मैं दे देता हूं इसको, ठीक है, सौ ग्राम मिल गया। लेकिन एक्चुअल में जो इसने सामान दिया है ना इसको, वो केवल अस्सी रुपए का सामान दिया है। तो जो सामान इसने दिया है उसके लिए, उस सामान की कीमत इस कस्टमर के लिए, सॉरी शॉपकीपर के लिए क्या थी? इसने अस्सी ग्राम सामान दिया है, और अगर मैं एक रुपए के रेट के हिसाब से लगाऊं तो अस्सी ग्राम सामान की कीमत अस्सी रुपए थी ना इसके लिए। बात आप समझ पा रहे हैं? मतलब कस्टमर से ले लिए सौ रुपए और दिया केवल अस्सी रुपए का सामान, तो कॉस्ट केवल उतने के लिए नहीं है जितने, जितना इसकी पॉकेट से गया है। इसकी पॉकेट से कितना गया है? अस्सी ग्राम। बाकी जो बीस ग्राम इसने बचा लिया वो तो बाद में बेचेगा ना उसको। तो फिलहाल इस ट्रांजैक्शन में उसको कितना प्रॉफिट हुआ है? अस्सी रुपए की चीज उसने सौ रुपए में कस्टमर को बेच दी। So we can say this ratio is what, four is to five, है ना। सो यहां पर प्रॉफिट परसेंट है वन बाई फोर, यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट का। तो बेचते समय हम उल्टा लिखते हैं, है ना, जितना प्रॉमिस किया सेलिंग प्राइस उसका लिया और जितना उसने एक्चुअल में दिया वो सीपी के नीचे लिखेंगे, राइट। तो यहां पर जितने परसेंट की चीटिंग उतने परसेंट का प्रॉफिट नहीं होता है, है ना। ये दोनों चीजें अलग अलग, ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब मुझे आप बताओ जरा कि एक महाबेईमान दुकानदार है जो खरीदते समय भी चीटिंग कर रहा है, बेचते समय भी चीटिंग कर रहा है, है ना। तो बाय करते समय, और वो सीपी पर ही बेच रहा है, बाय डिफॉल्ट आपने मान लिया कि वो सीपी पर ही बेच रहा है, अदर कोई और प्रॉफिट वो मार्कअप परसेंट वगैरह कुछ नहीं कर रहा, केवल वेट्स में हेरा फेरी करके प्रॉफिट कमा रहा है। तो बाय करते समय वाइल बाइंग इसने की टेन परसेंट की चीटिंग, And while selling, sell करते समय उसने क्या किया, टेन परसेंट की चीटिंग की, तो उसको इस वजह से नेट प्रॉफिट कितना हुआ बताइए। खरीदते समय भी चीटिंग की है, बेचते समय भी चीटिंग की है, तो इन ओवरऑल ट्रांजैक्शन में कितना परसेंट का प्रॉफिट हुआ, इस ओवरऑल ट्रांजैक्शन में कितना परसेंट का प्रॉफिट उसको हो रहा है बताइए। हाँ जी, तो देखो जरा, प्रॉफिट परसेंट में मैं ओवरऑल सीपी और एसपी का रेशियो लिखूंगा। क्या लिखूंगा, सीपी एसपी का रेशियो लिखूंगा, ठीक है। खरीद चीजें सक्सेसिव में चल रही हैं, कैसे चल रही हैं, सक्सेसिव में, मतलब पहले उसने खरीदा फिर बेचा, एक के बाद एक चल रही है, है ना। कैसे चल रही है, देखो बाय करते समय जितने परसेंट की चीटिंग उतने ही परसेंट का प्रॉफिट। आपको मैंने क्या बताया था अभी, जितने परसेंट की चीटिंग उतने ही परसेंट का प्रॉफिट, मतलब टेन परसेंट का ही प्रॉफिट होगा, यानी टेन इज टू इलेवन हो जाएगा ये रेशियो। क्या हो जाएगा, टेन इज टू इलेवन, ये रेशियो बनेगा टेन इज टू इलेवन, बनेगा कि नहीं। अच्छा, और जब सेल करते समय चीटिंग करेगा तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि टेन परसेंट की चीटिंग की मतलब उसने वन बाई टेन की चीटिंग की है, मतलब कस्टमर को दस ग्राम प्रॉमिस करके उसने एक ग्राम कम दिया है, यानी नौ ग्राम दिया है, तो कस्टमर से उसने दस रुपए ले लिए और सामान कितना दिया, केवल नौ रुपए का। तो जो कस्टमर से ले लिए वो सेलिंग प्राइस से के नीचे आएगा और जो उसकी पॉकेट से गया है वो कॉस्ट प्राइस के नीचे आएगा, राइट। उल्टा लिखते हैं यहाँ पर, सेल करते समय चीटिंग होती है तो। अब यहाँ पर आप सक्सेसिव लगा दो तो उसमें लगाने में होगा क्या कि ये चीजें कैंसिल हो जाएंगी, बचेगा क्या नाइन इज टू इलेवन। तो यहाँ पर प्रॉफिट कितने का है, टू बाई नाइन का, टू बाई नाइन इंटू हंड्रेड करूंगा, वन बाई नाइन होता है eleven point one one percent, two by nine होगा twenty two point two two percent. Yes agreed, तो answer is twenty two point two two percent, right, yes. चलिए तो अब इस पर कुछ Questions प्रैक्टिस करते हैं, है ना। पहला सवाल है हमारे पास ये, A dishonest milkman sells his milk at the cost price, but he mixes it with water and thereby gains 33.33%. ठीक है, so what is the percentage of water in the mixture? Yes, mixture में percentage of water क्या होगा?
जल्दी बताओ, ये तो बिल्कुल कॉमन सेंस वाला सवाल है, है ना। एक दूध वाला भी इसको फटाफट सॉल्व कर देगा, वो तो कर ही देगा क्योंकि उसका तो दिन भर का काम ही है दूध में पानी मिलाना, है ना। लेकिन इस पर वो बहुत आराम से प्रॉफिट कैलकुलेट कर लेगा। देखो भाई, आप सीपी पर ही चीजों को बेच रहे हो, मतलब आप कोई भी क्वांटिटी है उसको कॉस्ट प्राइस पर ही बेच रहे हो, तो आप प्रॉफिट कैसे कमा रहे हो? केवल पानी मिलाकर। यानी जितना पानी आप मिलाओगे उतना उतना आपको प्रॉफिट मिलेगा। और प्रॉफिट परसेंट किस पर निकालते हैं? सीपी पर। और सीपी किसका आपको लेना पड़ता है? केवल मिल्क का, क्योंकि पानी तो बाय डिफॉल्ट आप फ्री मानो। भाई कोई भी दूध वाला बिस्लरी का पानी थोड़ी मिलाएगा दूध में, है ना। इतना शरीफ होता तो पानी ही क्यों मिलाता, है ना। तो पानी जो उसने मिलाया वो फ्री वाला मिलाया, बाय डिफॉल्ट ये मेरा अजम्पशन है। तो मिल्क और वाटर, तो जो भी आपका प्रॉफिट है वो वाटर के ही बराबर है, है ना। तो 33.33% का मतलब क्या होता है? वन थर्ड का प्रॉफिट आप कमा रहे हो, यानी आप तीन लीटर दूध में एक लीटर पानी मिला रहे हो। भाई प्रॉफिट परसेंट का मतलब profit upon CP, and CP is equivalent to milk, क्योंकि मिल्क का ही केवल कॉस्ट आपको बियर करना पड़ेगा। और this profit is water, तो milk is three litre, water is one litre. तो हमने क्या किया, मिल्क तीन लीटर है और वाटर है एक लीटर। तो percentage of water in the mixture, तो पानी कितना है पूरे मिक्सचर में, तो पानी एक लीटर है और पूरा मिक्सचर कितना है, तीन प्लस एक चार, यानी 25%। तो पानी का जो परसेंटेज है वो है 25%, ऑप्शन डी। यस और नो? चलो बेटा निकलो तुम यहां से। हाँ ओके, हाँ जी क्लियर है। चलिए आगे अगला सवाल देखो। A dishonest shopkeeper makes a cheating of 20% at the time of buying the goods and 10% at the time of selling the goods. Find his profit percent. Profit percent उसको क्या होगा बताइए, कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा?
थर्टी थ्री ऑप्शन डी आ रहा है। चलो तो ऐसा क्वेश्चन तो अभी हम कर चुके हैं। सीपीएसपी का रेशियो आप देखो, जितने परसेंट का प्रॉफिट, जितने परसेंट की चीटिंग उतने परसेंट का प्रॉफिट। तो खरीदते समय उसने 20% की चीटिंग की तो 20% का ही प्रॉफिट होगा, मतलब वन बाई फाइव का प्रॉफिट होगा, मतलब पांच रुपए सीपी तो छह रुपए एसपी लिख दिया। और बेचते समय क्या होगा, 10% की उसने चीटिंग की है, मतलब 10 ग्राम का पैसा ले लिया और 1 ग्राम कम दिया है, तो पैसा जितने का लिया वो सेलिंग प्राइस और 1 ग्राम कम दिया मतलब 9 ग्राम दिया उसने, तो ये कितना हो गया, नौ इंटू पांच पैंतालीस और दस इंटू छह साठ। तो अब थ्री टू फोर का रेशियो बनेगा सीपीएसपी का, थ्री बाई फोर का रेशियो बनेगा, मतलब 1/3 का प्रॉफिट है। 1/3 का मतलब कितना हो गया, thirty three point three three percent, option D, ठीक है ना, यस। अगला देखो, a dishonest shopkeeper makes a cheating of 10% at the time of buying the goods and 10% at the time of selling the goods. Find his profit percentage. तो अभी हम ऑलरेडी कर चुके हैं, 22.22% आया था। आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the spring balance of a trader shows 1 kg for 900 gram. Find the profit और loss percent if the trader marks up the goods by 10%. 10% का मार्कअप भी है, मतलब वेट में हेरा फेरी भी कर रहा है, मार्कअप भी, मतलब 10% का प्रॉफिट मार्कअप परसेंट करके भी कमा रहा है वो, है ना। डिस्काउंट यहाँ पर दिया नहीं गया, मतलब डिस्काउंट कस्टमर ने मांगा नहीं, है ना। अगर कस्टमर डिस्काउंट माँगता तो डिस्काउंट होता है यहाँ पर। तो प्राइवेट बैंक ज्वाइन करके फंस गए, सेल करने को बोलते हैं। भाई सेल करना भी एक आर्ट है। सेल आप जब फंस गए तो फंस ही गए, फिर आप उसमें तरीके निकालो सेल करने के, स्मार्ट वेज निकालो, है ना, वो भी तो अपने आप में कला है। हाँ जी, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है। चलिए देखो, तो हम ये कह रहे हैं कि भाई वन के जी दिखाता है 900 ग्राम की जगह। तो आप देखो सीपीएमपी का, सीपी और एसपी का रेशियो देखो। सबसे पहले, सबसे पहले तो उसने क्या किया, मार्कअप किया। 10% मार्कअप का मतलब है कि वन बाई टेन उसने बढ़ाया, मतलब दस रुपए की चीज को वो ग्यारह के रेट पर बेचेगा, है ना। अगर कोई चीज की कीमत दस रुपए है तो उसको ग्यारह के रेट पर वो बेचेगा, ठीक है। अच्छा, जो उसका बैलेंस है वो 900 ग्राम की जगह 1 केजी शो कर रहा है, मतलब वो कस्टमर को 1 केजी का चार्ज करेगा, है ना, कस्टमर से 1000 ग्राम के पैसे ले लेगा 11 के अकॉर्डिंग इतने, ठीक है, और कस्टमर को देगा कितना, केवल 900 ग्राम, क्योंकि एक्चुअल में तो 900 ग्राम गया, बैलेंस ने 1 केजी शो किया, मतलब कस्टमर को लगा कि मुझे 1 केजी मिल रहा है तो वो 1 केजी का पैसा दे दिया उसने, और उसको मिला एक्चुअली कितना, 900 ग्राम, ठीक है। तो यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कर दें, इस 10 से 10 कट जाएगा तो अल्टीमेटली यहाँ बचेगा 9 और यहाँ बचेगा 11, नाइन इज टू इलेवन मतलब there is a profit of 2 over 9, 2 by 9 into 100, which is nothing but 22.22%, ठीक है, that means option 3, third option. चलिए अगला सवाल देखो, 5 गायब हो गया, चलो 6। Okay, A dishonest dealer mixes 1 kg of sand with 5 kg of rice and sells the entire mixture at a price 25% more than the cost price of rice. Okay, what is, uh, the net profit percent in this transaction? Okay, तो अगेन सीपी और एसपी का रेशियो मैटर कर रहा है ना, सीपी और एसपी का रेशियो निकालो। जब मैं क्वांटिटी की बात करूंगा तो एक्चुअल में उसने 5 केजी राइस उसको दिया और पैसा कितने का चार्ज करेगा, 6 केजी का, क्योंकि उसमें 1 किलो मिलावट भी उसने की है, है ना। तो 5 केजी वेट को 6 केजी शो करके वो बेच रहा है, मतलब कस्टमर बेचारा 6 केजी का पैसा देगा और उसको मिलेगा केवल 5 केजी, ठीक है। डेफिनेटली sbipo मेंस का जो आज का लेवल है, स्पेशली अरिथमेटिक का, वो तो भैया कैट से भी कई गुना टफ हो चुका है आज की डेट में, है ना। कैट में जो अरिथमेटिक तो एटलीस्ट जान बचाने वाला आता है, उतना मुश्किल नहीं आता। डीआई ऑब्वियसली, डीआई जो है कैट वाला थोड़ा ज्यादा टफ होता है, है ना, लेकिन अब जो पीओ मेंस है वो अच्छा खासा टफ आने लग गया है। तो 50% यहाँ पर आंसर है। ओके, एंड उसने कितने परसेंट ऊपर पर बेच रहा है, 25% ऊपर पर, मतलब 25% बढ़ाकर बेच रहा है प्राइस को, मतलब 4 रुपए की चीज को 5 के रेट पर वो बेच रहा है, है ना। तो ये 5 से 5 कट गया, अल्टीमेटली फोर इज टू सिक्स का रेशियो बना, that means it is two is to three, यानी कि there is a profit of 1 over 2, 1 by 2 का मतलब 50% का प्रॉफिट है, ठीक है, option 4, fourth option, right, yes. Next देखो, Ram buys 1 KG sugar at 12.5%, sorry rupees 12.5 and marks it at a price, marks its price 40% extra, but while selling he weighs only 800 gram instead of 1 kg, ठीक है। So what would be his profit percent, profit percent उसका क्या होगा, बताइए जल्दी से फटाफट।
हाँ जी बच्चों, 75% आ रहा है यहाँ पर शरद का आंसर। ओके, साहिल का आंसर है 50%। चलिए देखते हैं। देखो जितने में भी खरीदा उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, मार्कअप परसेंट देखो 40% है, और आप ये जानते हो कि 40% का मतलब होता है क्या, टू बाई फाइव होता है। यानी सीपी और एसपी का जब मैं रेशियो निकालूँगा तो सबसे पहले मार्कअप परसेंट अगर मैं देखता हूं तो टू बाई फाइव का मार्कअप है, मतलब पांच रुपए की चीज को दो रुपए उसने बढ़ा दिया, यानी पांच के रेट पर जो चीज खरीदी थी उसको सात के रेट पर वो बेच रहा है, ठीक है। अच्छा, और वेट्स में भी हेरा फेरी कर रहा है, 800 ग्राम देता है इंस्टेड ऑफ 1 केजी, मतलब कस्टमर से 1 केजी यानी 1000 ग्राम का पैसा चार्ज कर लेगा और देगा कितना, 800 ग्राम, तो 800 ग्राम का सीपी उसने बेयर किया उसके लिए। So this is what four is to five. तो ये 5 से 5 कैंसिल हो गया, तो overall profit four is to seven ratio आ गया। तो प्रॉफिट कितना है, 3 का प्रॉफिट है 4 पर, 3/4 का मतलब 75%, three by four into hundred कितना होता है, 75%, ऑप्शन ए। क्लियर है सभी को? यस। आगे बढ़ेंगे, question number 8। A person marks his article by 20% extra and gives a discount of 10%. In addition to this, he cheats the wholesaler as well as the customer by 100 gram each on 1 kg. तो 1 kg पर 100 ग्राम की चीटिंग भी कर रहा है, मतलब 10% की चीटिंग कर रहा है। एक किलो का 10% ही तो होता है 100 ग्राम, तो 10% की चीटिंग खरीदते समय और 10% की चीटिंग बेचते समय कर रहा है। So what would be his profit percent, है ना। अब तो आप 5-5 सेकंड में खत्म कर दोगे इन सवालों को, क्योंकि आपको मिल गया है एक रामबाण तरीका, रेशियो वाला मेथड। 20 आ रहा है, सत्यम, रितिका, साहिल का आंसर आ रहा है 20। देखो 20% एक्स्ट्रा मार्क किया, सबसे पहले सीपी इज टू एसपी में लिखता हूं यहाँ पर। 20% एक्स्ट्रा मार्क करने का मतलब है कि 5 रुपए की चीज को 6 रुपए पर उसने मार्क किया। उसके बाद 10% का डिस्काउंट भी दिया, मतलब 10% कम कर दिया, तो 10 रुपीज की चीज को 9 रुपीज पर वो बेच रहा है, है ना, टेन इज टू नाइन। तो ये मार्कअप परसेंट की वजह से रेशियो और ये डिस्काउंट परसेंट की वजह से रेशियो आया। अच्छा, होलसेलर को 10% की चीटिंग करता है वो, तो खरीदते समय जितने परसेंट चीटिंग उतना ही परसेंट प्रॉफिट, यानी कि टेन परसेंट की चीटिंग है मतलब टेन परसेंट का प्रॉफिट, यानी टेन इज टू इलेवन बन गया। और बेचते समय भी टेन परसेंट की चीटिंग करता है, मतलब लेट सपोज, अ, दस ग्राम का पैसा चार्ज कर लेता है कस्टमर से और देता केवल नौ ग्राम है, तो उल्टा लिखेंगे टेन इधर और नाइन इधर, ठीक है। तो अब यहाँ पर लगा देंगे सक्सेसिव, तो लगा दो जरा, कोई चीज कैंसिल हो रही है यहाँ पर, टेन से टेन कैंसिल हो रहा है, एक नाइन से नाइन कैंसिल हो रहा है, और कुछ कैंसिल हो रहा है नहीं, तो ये this is fifty and this is what eleven into six sixty six, which can be written as hundred is to one thirty two. तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर प्रॉफिट है थर्टी टू परसेंट का। कितना परसेंट प्रॉफिट है? Thirty two percent, option C. ठीक है, yes Sharad correct, thirty two. Next question, Ramu marks all his articles by eighty percent extra and allows a discount of twenty five percent. In addition to this, he gets twenty percent profit on selling and gives ten percent less on each kg to his customer. Find his total profit percent. अब भैया दो साल पुरानी वीडियो का क्या, वो तो, तो मेथड भी थोड़े थोड़े मॉडिफाई होते रहते हैं, हालांकि यही था लेकिन वो पढ़ाने का तरीका थोड़ा थोड़ा बदलता रहता है समय के साथ, है ना। हम बार बार मैं ये सोचता रहता हूँ कि और कुछ कुछ बेहतर तरीका हो सकता है जिससे और अच्छी तरीके से समझ में आ जाए, तो चीज़ों को मॉडिफाई करता हुआ चलता हूँ। तो रामू ने 80% एक्स्ट्रा पर मार्क किया, 80% you know is four by five, है ना, 80% का मतलब है फोर बाई फाइव। तो सीपी इज टू एसपी की हम बात करेंगे, सीपी और एसपी का रेशियो देखो जरा। तो फोर बाई फाइव मतलब पांच रुपए की चीज अगर है तो उसको चार रुपए उसने बढ़ा दिया, यानी पांच प्लस चार कितना कर दिया, नौ कर दिया। पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट दिया, मतलब वन बाई फोर का डिस्काउंट दिया, मतलब चार रुपए की चीज को एक रुपए कम करके बेच रहा है, तीन पर बेच रहा है। Twenty percent profit on selling ठीक है। In addition to this he gives twenty पर, he gets 20% profit on selling. 20% profit का मतलब फाइव, फाइव प्लस वन सिक्स हो गया। एंड 10% चीटिंग भी करता है कस्टमर के साथ, यानी बेचते समय 10% की चीटिंग कर रहा है, मतलब 10 ग्राम आर्टिकल है उसकी जगह कितना दे रहा है, 9 ग्राम। तो ऐसे लिखेंगे हम, 10 ग्राम का पैसा ले लिया, दिया केवल 9 ग्राम। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, कॉमन चीजों को काट देते हैं पहले, लेफ्ट राइट में 9 से 9 कट गया, ठीक है, 5 से गया 2 टाइम्स, 2 से चला गया 2 टाइम्स, तो 5 इंटू टू ये कितना आ गया 10, और ये 6 इंटू 3 आ गया 80। तो this is as good as hundred is to one eighty, यानी there is a profit of 80%। That means option C is correct, है ना, 80%। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें जरा, अगला सवाल। Rajat, who is a trader, marks up his goods by 80%, then he allows a discount of 20%. He cheats 16.66% while buying from the wholesaler and he cheats 25% while selling to the customer. And finally he gives one article free with purchase of every 20 articles. ठीक है, तो उसमें सब कुछ है, खरीदते समय भी चीटिंग, बेचते समय भी चीटिंग, मार्कअप भी है, डिस्काउंट परसेंट भी है, और 20 के साथ एक आर्टिकल फ्री भी है, सब कुछ यूज हो गया profit and loss का, है ना। तो इसमें बताना है मुझे प्रॉफिट परसेंट उसका क्या होगा, ठीक है। तो देखो 80% ऊपर मार्क किया, सबसे पहले मैं लिखता हूं यहां पर CP is to SP। 80% ऊपर मार्क करने का मतलब है कि फोर बाई फाइव बढ़ाया, भाई 80% का मतलब क्या होगा, फोर बाई फाइव होगा ना, यानी 5 रुपए की चीज पर वो 4 रुपए बढ़ा रहा है, यानी 5 रुपए की चीज पर 4 बढ़ा दिया तो 9 हो गया। 20% का डिस्काउंट दिया, यानी 5 रुपए की चीज पर 1 रुपए का डिस्काउंट दिया, यानी फाइव इज टू फोर हो गया ये रेशियो, ठीक है। ही चीट 16.66% वाइल बाइंग, तो मैंने आपको क्या बताया, बाय करते समय जितना परसेंट का चीटिंग उतना ही परसेंट का प्रॉफिट। तो वन बाई सिक्स की चीटिंग हो रही है तो वन बाई सिक्स का ही प्रॉफिट होगा, मतलब रेशियो क्या आएगा, सिक्स इज टू सेवन आएगा, है ना। एंड सेल करते समय क्या हो रहा है, सेल करते समय 25% की चीटिंग कर रहा है। 25% की चीटिंग मतलब चार, एक बटा चार, है ना। 25% का मतलब क्या होता है, एक बटा चार। इसका मतलब कि 4 ग्राम कस्टमर को प्रॉमिस कर रहा है और 1 ग्राम कम दे रहा है, यानी कस्टमर से 4 ग्राम का पैसा ले लिया और आर्टिकल दिया केवल 3 ग्राम, ठीक है। And he gives one article free with the purchase of every 20 articles. तो यहां पर क्या होगा, तो एक आर्टिकल फ्री है मतलब 21 आर्टिकल के इक्कीस आर्टिकल उसको मिल रहे हैं केवल बीस आर्टिकल के प्राइस पर। भाई वन आर्टिकल फ्री का मतलब क्या है कि डिस्काउंट जो है वो कितना है, वन है ना, और टोटल एमपी कितने का लेते हैं, अभी बताया था ना कुछ देर पहले डिस्कस किया था कॉन्सेप्ट, बीस प्लस एक इक्कीस का। तो मार्क प्राइस मैंने लिया इक्कीस का, इक्कीस पर एक कम कर दो डिस्काउंट तो बीस रुपए आ जाएगा सेलिंग प्राइस के इक्विवेलेंट। तो twenty one is to twenty का रेशियो यहाँ बनेगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पर जो चीजें कट रही हैं उनको काट दो, जो बच जाए उसको देख लो। सात से गया ये तीन, तीन बार, तीन इंटू तीन नौ, नौ से नौ कट गया, ठीक है। पांच से गया ये चार बार, ठीक है। अब कुछ बचेगा, पांच इंटू छह तीस हो गया यहाँ पर थर्टी, और ये कितना हो गया चार इंटू चार इंटू चार चौसठ, सिक्सटी फोर। तो ठीक है, which can be written as three hundred is to six forty. अगर इसको सौ बनाऊं तो तीन से काट देता हूं सौ बार, और तीन से इसको काट दूंगा, तीन इंटू दो छह, ठीक है, तीन इंटू एक तीन, तो कितने परसेंट का प्रॉफिट है, one one three point three three percent का, एक सौ तेरह पॉइंट तीन तीन परसेंट का। That means option D is correct, right, yes. चलिए अगला सवाल देखो, क्वेश्चन नंबर इलेवन आपके सामने, देखो जरा इसको, पढ़िए और ट्राई कीजिए। A dishonest dealer purchases goods at 20% discount on the cost price of rupees X and also cheats his wholesaler by 20% extra through false weighing per kg. Then he marks up the goods by 80% of X. Okay, but he gives the discount of 25%. Besides, he cheats the customer by weighing 10% less than required. ठीक है, तो देखो x का मुझे क्या करना है, सबसे पहले x पर 20% डिस्काउंट देना है, और सेकंड केस में बेचते समय, खरीदते समय तो उसने 20% डिस्काउंट पर खरीदा और बेचते समय x को 80% बढ़ा दिया। Now 20% in 80% means 1 by 5 and 4 by 5. तो let the x be 5. मैंने बोल दिया कि x जो प्राइस है वो 5 रुपीज पर केजी है, है ना। तो जब उसने खरीदा तो किस प्राइस में खरीदा, 20% डिस्काउंट में, मतलब खरीदता है वो उस चीज को कितने प्राइस में, इसमें 20% कम करोगे 4 बचेगा, और बेचता है इसको 80% बढ़ाकर, इसका 80% इसका 4 बाई फाइव होगा, तो इसका 4 बाई फाइव चार रुपए हो गया, मतलब 9 के प्राइस पर बेचता है। तो उसका खरीदने का प्राइस है 4 रुपए और बेचता है 9 के रेट पर। ये चीज क्लियर है।
खरीदने का जो प्राइस है वो चार रुपए और बेचने वाला जो प्राइस है वो नौ रुपए। तो मैं यहाँ पर सीपी और एसपी का रेशियो निकालता हूं। देखो सीपी इज टू एसपी क्या बनेगा, देखो सबसे पहले है खरीदा चार के रेट में और बेचा नौ के रेट में, ठीक है, ये रेट लिख दिया मैंने। उसके बाद खरीदते समय वो चीटिंग कर रहा है बीस परसेंट की, बीस परसेंट की चीटिंग मतलब बीस परसेंट का प्रॉफिट, फाइव इज टू सिक्स। खरीदते समय जितने परसेंट चीटिंग उतने परसेंट प्रॉफिट, है ना। अच्छा, पच्चीस परसेंट का वो डिस्काउंट भी दे रहा है, यानी कि फोर इज टू थ्री का रेशियो आ गया डिस्काउंट की वजह से। उसके बाद बेचते समय वो टेन परसेंट की चीटिंग करता है, टेन परसेंट की चीटिंग करता है बेचते समय, मतलब दस दस ग्राम आर्टिकल की जगह वो केवल नौ ही ग्राम देगा, तो सेलिंग प्राइस दस का ले लेगा और नौ नौ ही उसकी पॉकेट से जाएगा, तो नौ ग्राम का कॉस्ट प्राइस हमने यहाँ पर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर लगा दो सक्सेस से, क्या बचेगा देखो, आ, कुछ कैंसिल हो रहा है फाइव से, यस, फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, टेन से गया ये टू टाइम्स ट्वेंटी, थ्री से गया ये थ्री टाइम्स, या रुको नाइन से नाइन काट दो, ठीक है, दो से चला जाएगा ये तीन बार, तो यहाँ बचेगा चार और यहाँ बचेगा तीन इंटू तीन नौ। तो कितने परसेंट का प्रॉफिट है, पांच का प्रॉफिट है चार पर, तो five by four into hundred यानी कि five hundred by four which is one twenty five percent, ठीक है, one twenty five percent, yes option D clear है, one twenty five percent is correct answer, clear है। चलिए आगे बढ़िए, अगला सवाल है ये, A dishonest shopkeeper used a faulty balance that balances when 9 kg is on one pen and 8 kg is on the other. ठीक है, तो बैलेंस में आइडली होता क्या है, तराजू देखा आपने सभी ने, तो उसमें होता क्या है कि दोनों तरफ बराबर बराबर वेट होने चाहिए तभी वो बैलेंस होता है। लेकिन होता क्या है यहाँ पर, एक तरफ नाइन केजी रखा, एक तरफ आठ केजी रखा, तब वो बैलेंस हो जाता है, है ना, तो गड़बड़ है ये तो। He sells after hiking the cost price of the product by 33.33%. ठीक है, if he cheats the farmer while buying and the buyer while selling through his faulty balance, है ना, तो find his actual gain percent in the whole transaction. ठीक है, तो देखो जरा सीपीएसपी का रेशियो मैं यहां पर लिखूंगा, होगा क्या कि सबसे पहले वो मार्कअप परसेंट भी यहाँ पर कर रहा है 33.33% का। तो पहले इसको लिख लो, 33.33% मतलब वन थर्ड, यानी तीन रुपए की चीज को एक रुपए बढ़ाकर बेच रहा है, चार के रेट पर बेच रहा है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद जब वो खरीदते समय चीटिंग कर रहा है, मतलब आठ ग्राम का आठ केजी का पैसा देगा और नौ केजी सामान ले लेगा, और बेचते समय क्या क्या करेगा, उल्टा करेगा। बेचते समय इधर वाली चीज को इधर रख देगा, इधर वाली चीज को इधर रख देगा, ताकि उसके पास से कम जाए। मतलब नौ का पैसा ले लेगा और आठ क्वांटिटी देगा, मतलब नाइन केजी का पैसा कस्टमर से चार्ज कर सकता है वो, और एट केजी क्वांटिटी देगा, है ना। तो बेचते समय भी उसने चीटिंग की। तो ओवरऑल क्या बना रेशियो, आप देखो भाई, अल्टीमेटली वो करना क्या है, उसको तराजू के जो पेन में सामान रखा है वो इंटरचेंज ही तो करना है बेचते समय, तो इंटरचेंज कर दिया, यानी नाइन केजी वाला इधर रख दिया, एट केजी वाला इधर रख दिया। तो कस्टमर से नाइन केजी का पैसा ले ली, मतलब पैसा चार्ज कर लिया, और कस्टमर को दिया कितना, एट केजी, सेम थिंग। ओके, तो यहाँ देखो इससे टू टाइम्स कैंसिल होगा, थ्री से थ्री टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आठ इंटू दो सोलह और नौ इंटू तीन सत्ताईस। तो कितना प्रॉफिट है आप देखो, ग्यारह का प्रॉफिट है सोलह पर, ग्यारह बटा सोलह इंटू सौ कर दो, तो ये हो गया इलेवन हंड्रेड बाई सिक्सटीन, सोलह इंटू छः छियानवे बचेगा चौदह, सोलह इंटू आठ एक सौ अट्ठाईस बचेगा बारह, ठीक है, सोलह इंटू सात एक सौ बारह बचेगा आठ, सोलह इंटू पाँच अस्सी, तो सिक्सटी एट पॉइंट फाइव परसेंट मेरा आंसर आ रहा है, option C, sixty eight point five percent, sorry seven five percent. Yes Satyam, correct. अगला सवाल देखो, a dishonest milkman mixes milk to mineral water. देखो कितना बेईमानी है, लेकिन कुछ कुछ ईमानदारी उसके अंदर बची हुई है कि मिल्कमैन जो है मिल्क को मिनरल वाटर के साथ मिला रहा है। He sells the mixture at the cost price of the milk and earns a profit of 20%. If the price of mineral water is 20 rupees per liter, जो कि होता है usually, then the price of 1 liter milk is how much percent is more than that of 1 liter mineral water. Okay.
हाँ जी, A dishonest milkman mixes milk to mineral water in the ratio five is to three, ठीक है। एंड लेट सपोज पांच लीटर मिल्क है और तीन लीटर मिनरल वाटर है, ठीक है। मिनरल वाटर का जो प्राइस है वो बीस रुपए पर लीटर है, है ना। मिनरल वाटर का जो प्राइस है वो बीस रुपए पर लीटर है और मिल्क का प्राइस मैं मान लिया एक्स रुपीज पर लीटर, तो टोटल कॉस्ट प्राइस कितना आ गया? लेट सपोज पांच लीटर मिल्क है तो पांच इंटू एक्स हो गया और मिनरल वाटर कितना है तीन लीटर, तो तीन इंटू बीस हो गया, ठीक है। ऑल्दो बीस नहीं भी दिया जाता तो, तो भी इस सवाल का आंसर निकाला जा सकता है, वो परसेंटेज मोर पूछा है तो चलो कोई नहीं, बीस दे दिया गया, बीस लेकर कर लो, फाइव एक्स प्लस सिक्सटी हो गया। सेलिंग प्राइस कितना होगा? आप पूरे मिक्सचर को मिलाकर किस रेट पर बेचोगे? कॉस्ट प्राइस ऑफ मिल्क पर, यानी पूरा मिक्सचर कितना हो गया आपके पास आठ लीटर, उसको आप एक्स के रेट पर बेचोगे and you are earning a profit of twenty percent. Twenty percent profit का मतलब सीपीएसपी का रेशियो क्या बनेगा? Five x plus sixty CP हो गया और एसपी हो गया एट एक्स, तो इनका रेशियो क्या बना? ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट का मतलब है कि अगर सीपी पांच रुपए है तो एसपी छह रुपए हो गया, ठीक है। तो छह इंटू पांच तीस एक्स बराबर तीन सौ साठ प्लस चालीस एक्स, तो चालीस माइनस तीस यानी टेन एक्स की वैल्यू कितनी हो गई थ्री सिक्सटी। तो यहां से मिल्क का प्राइस कितना आ गया मेरे पास? मिल्क का प्राइस कितना आ गया? छत्तीस रुपए प्रति लीटर। तो वाटर से कितना ज्यादा है? वाटर का प्राइस था बीस और मिल्क का आ गया छत्तीस, तो we can write this as hundred is to पांच से मल्टीप्लाई कर दो इसको एक सौ अस्सी, वन एट्टी। तो कितने परसेंट का प्रॉफिट है, सॉरी कितना परसेंट ज्यादा है इसका प्राइस, मिल्क का प्राइस वाटर से कितना परसेंट ज्यादा है? अस्सी परसेंट ज्यादा है, एट्टी परसेंट मोर, ठीक है, यस। चलिए next, A shopkeeper marks up his article by twenty-eight four by seven percent. He allows a discount of twenty-seven point two seven percent. He cheats sixteen point six seven percent while buying and cheats forty-four point four four percent while selling. अच्छा, तो सब कुछ है यहाँ पर, और gives one article free for every eleven article purchased. तो अगेन अभी एक ऐसा क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, है ना। सीपी और एसपी का रेशियो आप देखो, क्या बनेगा देखो, सबसे पहले 28 4/7% की वैल्यू क्या होती है आपको पता है? ये 28 4/7% का मतलब क्या होता है? 14 2/7% होता है 1/7, so this is what 2/7, यानी इतने परसेंट से ऊपर मार्कअप किया, मतलब सात वाली सात रुपए की वैल्यू दो रुपए बढ़ाया, यानी नौ रुपए हो गया। फिर उसने 27.27% का क्या दिया, डिस्काउंट दिया, 27.27% का डिस्काउंट दिया। आप ये जानते हो कि 27.27% is nothing but 3 times 9.09% और 9.09% होता है 1/11, तो इसकी वैल्यू हो गई 3/11। इतना आप डिस्काउंट दे रहे हो, मतलब ग्यारह रुपए की चीज को तीन कम कर दो, यानी आठ पर बेच रहे हो। 16.66% की चीटिंग की उसने खरीदते समय, यानी 1/6 की चीटिंग की, और खरीदते समय जितनी चीटिंग उतना ही प्रॉफिट। तो 1/6 की चीटिंग मतलब छह रुपए पर एक का प्रॉफिट, तो सिक्स इज टू सेवन हो गया। और बेचते समय वो चीटिंग कर रहा है 44.44% की, जिसका मतलब होता है 4/9, because 11.11% होता है 1/9, तो 44.44% होता है 4/9। तो बेचते समय मतलब 9 ग्राम का पैसा ले लिया कस्टमर से और 4 ग्राम उसमें कम दिया, यानी 5 ग्राम दिया केवल। And he gives one article free for the purchase of every 11 article, मतलब 12 आर्टिकल जो मिल रहे हैं उसको 12 वो दे रहा है और चार्ज कर रहा है केवल 11 का पैसा, एक फ्री दे रहा है, ट्वेल्व इज टू इलेवन। तो आप देखो यहाँ पर अल्टीमेटली बचेगा क्या, यहाँ पर कैंसिल वैंसिल हो रहे हैं टर्म्स, 7 से 7 कैंसिल हो गया, 11 से 11 कैंसिल हो गया, है ना, 3 से गया ये 2 बार, 3 से गया ये 3 बार, और 8 इंटू तीन चौबीस, बारह से कट जाएगा 2 बार, 2 से 2 कट गया, खत्म हो गया सब, 5 बचा यहाँ पर, 9 बचा, तो यानी कि चेंज कितने का है 4/5, यानी कि 80% का, 4/5 इंटू हंड्रेड, 80% का प्रॉफिट है, ऑप्शन बी, राइट, यस। अगला सवाल देखो, A merchant uses a weight of 0.85 kg in place of 1 kg to sell potatoes. Let his actual percentage profit or loss be M when he pretends to sell the article at 5% loss. तो सबसे पहले M परसेंट का उसे प्रॉफिट या लॉस कब होता है, जब वो ये प्रिटेंड कर रहा है कि मैं 20% के लॉस पर बेच रहा हूं। तो 20% के लॉस पर बेच रहा हूं मतलब सॉरी 5% के लॉस पर बेच रहा हूं, 5% का मतलब क्या होता है 1/20, ये आप जानते हो 1/20 इसका मतलब है। तो इसका मतलब ये कि 20 रुपए की चीज को 19 में ये बेच रहा है, प्रिटेंड कर रहा है कि भाई 20 रुपए में मैंने खरीदा, 19 का प्राइस में मैं आपको दे दूंगा ये सामान, है ना। लेकिन कर क्या रहा है वो, वेट में हेराफेरी कर रहा है। क्या कर रहा है, वन केजी की जगह पॉइंट एट फाइव केजी दे रहा है, मतलब पंद्रह परसेंट की चीटिंग है। एक हजार ग्राम की जगह आठ सौ पचास ग्राम है ना, एक हजार ग्राम की जगह आठ सौ पचास ग्राम, तो एक हजार का पैसा कस्टमर से ले लेगा और देगा कितना, आठ सौ पचास, ठीक है। तो that means we can say पांच से गया है सत्रह बार, पांच से गया है बीस बार, सेवनटीन इज टू ट्वेंटी का रेशियो बनेगा सीपीएसपी का। इस चीटिंग की वजह से सेवनटीन इज टू ट्वेंटी का रेशियो और बना, तो ये हो गया सेवनटीन इज टू ट्वेंटी चीटिंग की वजह से। तो ओवरऑल रेशियो क्या बनेगा, देखो बीस से बीस कट जाएगा, सेवनटीन इज टू नाइनटीन। तो डेफिनेटली यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है इसको, बिकॉज एसपी ज्यादा है सीपी कम है। और प्रॉफिट परसेंट कितना है, एम परसेंट, तो एम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यहाँ पर प्रॉफिट है टू बाई टू का प्रॉफिट हो रहा है सेवनटीन पर, two by seventeen into hundred, so it is what two hundred by seventeen percent, ठीक है। अच्छा दूसरा आप देखो सेकंड, यहां पर आप देखो सीपीएसपी का रेशियो। सेकंड केस में ही pretends to sell it at five percent gain, तो पांच परसेंट गेन का मतलब बीस रुपए की चीज को इक्कीस में बेच रहा है। अच्छा वेट में हेरा फेरी यहां पर भी ये कर रहा है, यानी चीटिंग कर रहा है। चीटिंग की वजह से रेशियो क्या बन रहा है, सेवनटीन इज टू ट्वेंटी, है ना। ये तो यहां पर भी होगा, तो अल्टीमेटली होगा क्या, यहाँ पर ट्वेंटी से ट्वेंटी कट गया, सेवनटीन इज टू ट्वेंटी बना गया। तो यहाँ पर भी इसको प्रॉफिट हो रहा है, कितना प्रॉफिट हो रहा है भाई, फोर का प्रॉफिट हो रहा है सेवनटीन पर, तो four by seventeen into hundred, this is the value of N, so it is four hundred by seventeen percent. N की वैल्यू हो गई फोर हंड्रेड बाई सेवनटीन परसेंट। हमें क्या चाहिए, एम प्लस एन, तो एम प्लस एन कितना हो जाएगा, दो सौ प्लस चार सौ यानी छह सौ अपॉन सत्रह परसेंट, यानी कि ऑप्शन थ्री। क्लियर है सभी को? यस यस। अगला सवाल, A shopkeeper goes to a wholesale market to buy his merchandise. The wholesaler has a weighing balance that reads eleven hundred gram for a kg. ठीक है। The shopkeeper sells the entire purchase to a customer after marking up his price by ten percent. ठीक है, तो आप बात को ध्यान से समझना, किसके साथ चीटिंग हुई है, शॉपकीपर के साथ हुई है या होलसेलर के साथ चीटिंग हुई है? मतलब शॉपकीपर ने होलसेलर का बेवकूफ बना दिया या होलसेलर ने शॉपकीपर को बेवकूफ बना दिया? आप समझिएगा ध्यान से। होलसेलर के पास वेइंग बैलेंस था that reads 1100 gram for a KG, मतलब जब उस पर वन केजी वेट रखा है ना तो वेइंग बैलेंस दिखा रहा है 1100, राइट। तो शॉपकीपर को लगेगा कि मुझे 1100 का सामान मिल रहा है, लेकिन मिला केवल एक केजी, यानी शॉपकीपर को यहां पर नुकसान हो गया। बात को आप समझना, शॉपकीपर चीटिंग कर नहीं पाया, उल्टा वो चीट हो गया, है ना, उसके साथ चीटिंग हो गई, राइट। ये चीटिंग किसके साथ हो गई, शॉपकीपर के साथ चीटिंग हो गई, होलसेलर ने शॉपकीपर को बेवकूफ बना दिया, है ना। कैसे कि इससे इसके साथ चीटिंग हो गई, मतलब इसने ग्यारह सौ रुपए पे किए उस सामान के, और जो सामान केवल एक हजार रुपए का था, है ना, ग्यारह सौ ग्राम सामान था और एक हजार ग्राम इसको मिला। तो उल्टा लिखेंगे यहाँ पर, अगर इसे प्रॉफिट होता तो एक हजार यहाँ लिखते, ग्यारह सौ यहाँ लिखते, लेकिन हुआ क्या यहाँ पर उल्टा हुआ है कि उसने पे कितना किया है, उसको कॉस्ट पड़ी है ग्यारह सौ ग्राम की और उसको मिला कितना, केवल एक हजार ग्राम, है ना। अब उसके बाद उसने टेन परसेंट का मार्कअप भी किया, तो हम कह सकते हैं टेन परसेंट मार्कअप मतलब टेन इज टू इलेवन हो गया, टेन परसेंट मार्कअप की वजह से। तो हुआ क्या यहाँ पर वन इज टू वन का रेशियो आएगा, ये भी एक सौ दस हो जाएगा, ये भी एक सौ दस, सब कट जाएगा। तो वन इज टू वन का रेशियो हो गया, मतलब अल्टीमेटली शॉपकीपर को क्या होगा, no profit no loss, fourth option है ना, no profit no loss, right. ये सवाल क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके लिए होमवर्क है, ठीक है, एटीन भी आपके लिए होमवर्क है, है ना। जो कॉन्सेप्ट आपको सिखा दिए गए हैं उनके थ्रू आप इन सवालों को आराम से कर सकते हो। ये तो हम कर चुके हैं ऑलरेडी, नाइनटीन हो चुका है और ट्वेंटी, तो सेवनटीन, एटीन, ट्वेंटी ये तीन क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। और यहाँ पर हमारे अस्सी की अस्सी स्लाइड हमारी कंप्लीट हो गई है ना, जो टारगेट मैंने बनाया था उसको पूरा किया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, वो पहले भी आ चुका है, रिपीट हो गया गलती से। सेवनटीन, एटीन एंड क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इनके आप आंसर करके मुझे कमेंट करके जरूर बताएंगे, ठीक है, इनके आंसर आप कमेंट्स जरूर करेंगे, ठीक है, और साथ में ये भी बताएंगे कि आपको सेशन कैसा लगा, ये भी आप कमेंट करके बताएंगे। और कोई भी आपको मैथ्स में डाउट आता है, कभी भी आपको कोई भी डाउट डिस्कस करना है बैंकिंग के रिलेटेड या कोई भी, मतलब मैथ्स में, रीजनिंग में या किसी में भी, तो एक टेलीग्राम ग्रुप मैंने बना रखा है डिस्कशन के लिए, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, उसमें आप डिस्कस कर सकते हो, कोई भी डाउट पूछ सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है Sumit sir doubt cracker, Sumit sir doubt cracker, ठीक है। टेलीग्राम पर जाकर आप इसको सर्च कर लीजिए, आपको मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। यस, चलिए सिमरन जी, क्वांट के topic wise, chapter wise, mains level questions कहाँ मिल सकते हैं? आप किसी अच्छे इंस्टीट्यूट का जो है पीडीएफ कोर्स ले सकते हो, है ना, प्रैक्टिस के लिए। तो पीडीएफ कोर्सेज में होता क्या है कि अपडेटेड क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। ऐसे ही सेशन मैं लेकर आता रहूंगा। कल सुबह दस बजे एक बढ़िया सा अनाउंसमेंट जिससे आपकी प्रिपरेशन में चार चांद लगेंगे, काफी फायदा आपको होने वाला है बैंकिंग की जो तैयारी कर रहे हैं उन बच्चों को, ठीक है, वो मैं कल अनाउंस करूंगा, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच।